Hello friends, welcome to new diamond. हमारा फर्स्ट क्वेश्चन है, मानव अधिकार दिवस किस दिन मनाया जाता है? ठीक है, तो ऑप्शन है 1 सितंबर, 10 नवंबर, 10 दिसंबर और 15 जुलाई। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है 10 दिसंबर। ठीक है, मानव अधिकार दिवस ह्यूमन राइट्स डे कब मनाया जाता है? 10 दिसंबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विदिशा किस नदी के तट पर स्थित है? ठीक है, तो ऑप्शन है रवि, सोन, कैन, बेतवा। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है बेतवा। ठीक है, विदिशा बेतवा नदी के तट पर स्थित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इतिहास के अनुसार किसने ग्वालियर की स्थापना की? तो फ्रेंड्स ऑप्शन है राणा सिंह, सम्राट अशोक, राजा विक्रमादित्य, सूरज सिंह। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है सूरज सिंह। ठीक है, इतिहास के अनुसार ग्वालियर की स्थापना किसने की है? सूरज सिंह ने की है। अगला क्वेश्चन, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी की जीवनी मोदी एक तारे का अतुल उदय के लेखक हैं। ये मतलब प्रधानमंत्री जी के ऊपर लिखी हुई, उनकी जीवनी के ऊपर लिखी हुई किताब है मोदी एक तारे का अतुल उदय। तो वो किसने लिखी है? तो ऑप्शन है राजदीप सरदेसाई, तरुण विजय, राजेश श्रीवास्तव, रजत शर्मा। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है तरुण विजय। ठीक है, तरुण विजय ने ये किताब लिखी है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड का मुख्यालय कहाँ स्थित है? ठीक है, तो ऑप्शन है चेन्नई, बेंगलुरु, देवास, कोरापुट। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर क्या है? बेंगलुरु। ठीक है, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड का मुख्यालय बेंगलुरु में स्थित है। अगला क्वेश्चन, भारत में कुल डैश केंद्र शासित प्रदेश है। तो ये तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है, हम सभी को पता है कि 7 यूनियन टेरिटरीज हमारे इंडिया में है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन है 1949, 1947, 1927, 1935। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है 1935। तो ये बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है, ये जो क्वेश्चन है ये मोस्ट एग्जाम में रिपीट होते जाते हैं, ऐसा नहीं कि सारे के सारे उठ के आ जाते हैं, पर आपको कुछ क्वेश्चंस previous year के पेपर में से ज़रूर देखने को मिलेंगे। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि ये तो पूछते ही पूछते हैं, है ना, मतलब कहीं ना कहीं किसी ना किसी एग्जाम में आ ही जाते हैं। तो आपको ये सारे क्वेश्चन ढंग से पता होने चाहिए।
अगला क्वेश्चन, केंद्र सरकार के वित्त मंत्रालय में मुख्य आर्थिक सलाहकार कौन है? ऑप्शन है अरविंद सुब्रमण्यम, संजीव सन्याल, सुब्रमण्यम स्वामी, रघुराम राजन। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है संजीव सन्याल। ठीक है, केंद्र सरकार के वित्त मंत्रालय में मुख्य आर्थिक सलाहकार कौन है? संजीव सन्याल। अगला क्वेश्चन देखते हैं। संस्कृत के लिए 2014 के साहित्य अकेडमी पुरस्कार के विजेता के रूप में किसे नामित किया गया है? ठीक है, तो ऑप्शन है रामजी ठाकुर, मिथिला प्रसाद त्रिपाठी, प्रभुनाथ द्विवेदी और रामशंकर अवस्थी। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है प्रभुनाथ द्विवेदी। ठीक है, प्रभुनाथ द्विवेदी को संस्कृत के लिए 2014 के साहित्य अकेडमी पुरस्कार के विजेता के रूप में नामित किया गया है। अगला क्वेश्चन, किसने ओरछा के चतुर्भुज मंदिर का निर्माण करवाया है? ऑप्शन है सतपुड़ा राजा, बुंदेला राजपूत, राजा विक्रमादित्य और राजा भोज। तो फ्रेंड्स हमारा राइट आंसर है बुंदेला राजपूत। बुंदेला राजपूत ने ओरछा के चतुर्भुज मंदिर का निर्माण करवाया है। अगला क्वेश्चन, विंध्याचल श्रेणी में ऊंची चोटी है। ऑप्शन है बेल चोटी, मिकाई श्रेणी, केस्केड श्रेणी और गुडविल पीक, गुडविल चोटी। ठीक है फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर है गुडविल चोटी। ठीक है, विंध्याचल श्रेणी में सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? गुडविल चोटी। तो फ्रेंड्स ये सारे क्वेश्चंस हैं जो mp gk के हैं। ठीक है, अब तो आप ये सारे क्वेश्चंस कब कर सकते हैं? जब आपने mp gk पढ़ा हो। तो इसीलिए मैं आपसे कह रही हूँ कि आप कोई भी क्वेश्चन कुछ भी करने से पहले, मतलब आप तैयारी करने जा रहे हैं किसी भी एग्जाम के लिए व्यापम के, तो आपको सबसे पहले mp gk खत्म करना है। ठीक है, उसके बाद दूसरी चीज़ें पढ़नी है। आपको सबसे पहले mp gk पढ़ना है, तभी आप ये सारे क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर पाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय सेना के प्रमुख कौन हैं? ऑप्शन है general Vikram Singh, general Dalveer Singh, general Bipin Rawat, general Deepak Kumar Kapoor, sorry हाँ कपूर। तो फ्रेंड्स हमारा राइट आंसर है जनरल बिपिन रावत। ठीक है, भारतीय सेना के प्रमुख कौन है? जनरल बिपिन रावत। अगला क्वेश्चन देखते हैं। केंद्रीय पर्यावरण, वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के क्लाइमेट स्मार्ट विलेज प्रोजेक्ट में मध्य प्रदेश के कितने गांव शामिल किए गए हैं? ठीक है, किसमें? क्लाइमेट स्मार्ट विलेज प्रोजेक्ट में। तो मध्य प्रदेश के कितने विलेज शामिल किए गए हैं? तो हमारा राइट आंसर है सिक्सटी, साठ। ठीक है, मध्य प्रदेश के सिक्सटी विलेज शामिल किए गए हैं किसमें? क्लाइमेट स्मार्ट विलेज प्रोजेक्ट में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
भारत के परमाणु सक्षम मिसाइल अग्नि फिफ्थ का 2016 से परीक्षण किया गया था। ठीक है, तो क्या ऑप्शन है हमारे? मुनरो द्वीप, श्रीरंगम द्वीप, अब्दुल कलाम द्वीप, हैवलॉक द्वीप। तो फ्रेंड्स हमारा राइट आंसर है अब्दुल कलाम द्वीप। ठीक है, अब्दुल कलाम आइलैंड से किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। राष्ट्रीय प्रतीक पर निम्न में से कौन से शब्द अंकित है? तो ये भी बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है। ऑप्शन है सत्यमेव जयते, वंदे मातरम, जनगणमन और भारत माता की जय। तो फ्रेंड्स इसका आंसर आप सभी को पता होगा, सत्यमेव जयते। ठीक है, राष्ट्रीय प्रतीक पर सत्यमेव जयते शब्द अंकित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विभाजन परिषद के अध्यक्ष कौन थे? तो ऑप्शन है Lord Mountbatten, Jawaharlal Nehru, M A Jinnah और वीपी मेनन। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है लॉर्ड माउंटबेटन। ठीक है, लॉर्ड माउंटबेटन विभाजन परिषद के अध्यक्ष थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुशासन दिवस भारत के पूर्व प्रधानमंत्री देश के जन्मदिन पर आयोजित किया जाता है। तो ऑप्शन है लाल बहादुर शास्त्री, इंदिरा गांधी, अटल बिहारी वाजपेयी और राजीव गांधी। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है अटल बिहारी वाजपेयी। ठीक है, अटल बिहारी वाजपेयी के बर्थ डेट पर क्या बनाया जाता है? सुशासन दिवस, गुड गवर्नेंस डे। तो फ्रेंड्स ये क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा जाता है और आपको और भी चीज़ें हैं जो अटल बिहारी वाजपेयी जी के बारे में पता होनी चाहिए, जैसे ये कब बने, ठीक है, कब बने थे प्राइम मिनिस्टर, इनका डेट ऑफ बर्थ और क्या कहते हैं इनका, इनकी जो अभी डेथ हुई है तो उस बारे उसकी डेट वगैरह भी आपको पता होनी चाहिए। ठीक है, इनसे रिलेटेड क्वेश्चन भी आपसे पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दिबांग वन्य जीव अभ्यारण्य भारत भारतीय राज्य देश में स्थित है। तो ऑप्शन है जम्मू और कश्मीर, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, उड़ीसा। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है अरुणाचल प्रदेश। ठीक है, दिबांग वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पर स्थित है? अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। अगला क्वेश्चन, 1983 में जिस राष्ट्रीय पार्क को टाइगर रिजर्व घोषित किया गया था वह डैश राष्ट्रीय पार्क है। ठीक है, तो ऑप्शन है पनपाथा, संजय डुबरी, पेंच, कान्हा। तो फ्रेंड्स देखिए ये एमपीजी के हैं जिसमें नेशनल पार्क वगैरह के बारे में, तो आपको सारे नेशनल पार्क याद होने चाहिए। वो नेशनल पार्क कब बने आपको वो भी याद होना चाहिए, ठीक है। वो नेशनल पार्क कहाँ है आपको ये भी याद होना चाहिए। और एक और इम्पोर्टेंट चीज़ कि कुछ नेशनल पार्क को टाइगर रिजर्व बनाया गया है, तो किन किन नेशनल पार्क को टाइगर रिजर्व बनाया गया आपको ये पता होना चाहिए। साथ में उन किस सन में बनाया गया है, ठीक है। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है 1983 में किसको बनाया गया है, तो आपको उनके सन भी याद हो जाने होने चाहिए, ठीक है। तो आपको ये ऐसे छोटी छोटी एक ही टॉपिक के अंदर जो भी छोटी छोटी चीज़ें वो सारी उस टॉपिक से रिलेटेड आपको पता होनी चाहिए, तब जाके आपका वो टॉपिक कंप्लीट होता है। ऐसा नहीं है कि हम नेशनल पार्क पढ़ रहे तो हमने सिर्फ नौ नेशनल पार्क की नौ होते हैं और हमने उन नौ के नाम याद कर लिए, नहीं, वो कब बने, ठीक है, किस जगह पर है वो, किस शहर में, और क्या उन्हें अगर कोई टाइगर रिजर्व बनाया गया है तो उन्हें किसे टाइगर रिजर्व बनाया गया है और कौन से सन में बनाया गया है, ये सारी चीज़ें भी आपको उसके बारे में पता होनी चाहिए, ठीक है फ्रेंड्स। तो 1983 में किसे बनाया गया था? 1983 में पेंच को बनाया गया था, ठीक है। 1983 में टाइगर रिजर्व बनाया गया था नेशनल पार्क पेंच को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत का राष्ट्रपति बनने योग्य व्यक्ति को इस उम्र से कम नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो मिनिमम एज क्या होती है? तो 40 इयर्स, 35 इयर्स, 60 इयर्स और 50 इयर्स। तो इसका राइट आंसर है 35 इयर्स, ठीक है। आ, कम मतलब 35 इयर्स की एज के बाद ही आप प्रेसिडेंट के लिए एलिजिबल होंगे, ठीक है। तो ये हमारा फर्स्ट शिफ्ट ख़त्म हो गया है जो 19 की डेट को फर्स्ट शिफ्ट हुआ था। अब हम जो 19 अगस्त 2017 को दूसरा शिफ्ट हुआ था 3 बजे का, उसके जीके के क्वेश्चंस देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। किस वर्ष में भारत ने पाकिस्तान के साथ युद्ध नहीं लड़ा? ठीक है, तो नहीं लड़ा ये पूछा गया है, ठीक है। तो ऑप्शन है 1950, 1965, 1947, 1971। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है 1950, ठीक है। 1950 में भारत ने पाकिस्तान के साथ युद्ध नहीं लड़ा था, जबकि 1965, 1947 और 1970, 1971 इन तीनों सनों में भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध हुआ था। तो आपको ये तीन सन भी याद रखने हैं, ठीक है। इसमें नहीं हुआ, आपको बेसिकली यही याद रखना है कि किन किन सन में हुआ था, ठीक है। 1965, 1947, 1971। अगला क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय संघ में कितने राज्य हैं? बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है, सबको पता होगा कि 29 स्टेट्स हैं हमारे इंडिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
किस अधिनियम ने भारत के राज्यों और क्षेत्रों की सीमाओं को व्यापक रूप से बदलकर भाषाई रेखाओं के साथ उन्हें संगठित किया? तो ऑप्शन क्या है हमारे? राज्य कर्मांतरण अधिनियम 1959, राज्य कर्मांतरण अधिनियम 1963, राज्य पुनः आरेखण अधिनियम 1957, राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 2016-17 में विजय हजारे ट्रॉफी किसने जीती? ऑप्शन है मुंबई, तमिलनाडु, बंगाल, बड़ौदा। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है तमिलनाडु। 2016-17 में विजय हजारे ट्रॉफी तमिलनाडु ने जीती थी और किसको हरा के जीती थी? तो बंगाल को हरा के जीती थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 1873 में निम्नलिखित में से कौन से संगठन का आरंभ ज्योतिराव फुले ने किया था? ठीक है, ज्योतिराव फुले ने। ऑप्शन है सत्य शोधक समाज, बहुजन समाज, जस्टिस पार्टी, प्रार्थना समाज। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर क्या है? सत्य शोधक समाज। ठीक है, अब देखिए इसी से आपको कितने क्वेश्चन मिलेंगे कि ज्योतिराव फुले ने किस का, किस समाज का संगठन किया था? तो वो था सत्य शोधक समाज का। ये भी हो सकता है कि सत्य शोधक समाज का संगठन किसने किया? तो ज्योतिराव फुले ने। अब ये भी पूछ सकता है कि किस सन में किया, ठीक है, तो आपको आप ईयर भी याद रखना है कि 1873 में ज्योतिराव फुले ने सत्य शोधक समाज का संगठन आरंभ किया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से किस सुपर कंप्यूटर को भारत में प्रथम विकसित हुआ माना गया है? तो ऑप्शन है सहसरा टी, सागा 220, परम युवा सेकंड और परम 8000। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है परम 8000। ठीक है, तो सुपर कंप्यूटर परम 8000 सुपर कंप्यूटर को भारत में प्रथम विकसित हुआ माना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित जिलों में कौन सा अफीम उत्पादन के लिए जाना जाता है? तो ऑप्शन है श्योपुर, मंदसौर, शिवपुरी, सीधी। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है मंदसौर। ठीक है, मंदसौर अफीम उत्पादन के लिए जाना जाता है। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इनमें से गोवा पर शासन करने वाला अंतिम यूरोपीय देश कौन सा है? ऑप्शन है नीदरलैंड, इंग्लैंड, पुर्तगाल, फ्रांस। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है पुर्तगाल। ठीक है, पुर्तगाल गोवा पर शासन करने वाला अंतिम यूरोपीय देश था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
प्राचीन समय में इनमें से कौन सा शहर प्रयाग के नाम से जाना जाता है? तो ऑप्शन है कन्नौज, जबलपुर, वाराणसी, इलाहाबाद। तो फ्रेंड्स ये सब आपको सबको पता ही होगा क्योंकि अभी रिसेंट में करंट में ये न्यूज़ काफ़ी है, क्योंकि इलाहाबाद, ठीक है, इलाहाबाद को प्रयाग के नाम से जाना जाता है क्योंकि इलाहाबाद का नाम बदल के फिर से क्या कर दिया गया है, प्रयागराज कर दिया गया है। तो अब इससे रिलेटेड क्वेश्चन भी एज अ करंट अफेयर आपसे पूछा जा सकता है, ठीक है। तो यही चीज़ याद रखिएगा आपकी, प्रयाग के नाम से किसे जाना जाता था, तो इलाहाबाद को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बाण सागर बांध नाम इसके ऊपर से रखा गया है। जो बाण सागर बांध है उसका नाम किसके ऊपर रखा गया है? तो भानुसागर, सागर सम्राट, बाणभट्ट और वाणा राय। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है बाणभट्ट, ठीक है। बाण सागर बांध का नाम बाणभट्ट के नाम पे रखा गया है। अगला क्वेश्चन, मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय का पहला मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो ऑप्शन है न्यायमूर्ति ए एम खानविलकर, न्यायमूर्ति पी वी दीक्षित, न्यायमूर्ति एम हिदायतुल्ला, न्यायमूर्ति जी पी भट्ट। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है न्यायमूर्ति एम हिदायतुल्ला, ठीक है। एम हिदायतुल्ला हमारे चीफ जस्टिस थे, पहले चीफ जस्टिस थे मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के। तो फ्रेंड्स ये सारी चीज़ें आपको याद होनी चाहिए। क्या याद होना चाहिए? कि जो भी चीज़ पहली है, ठीक है, जो भी पहला बने हैं या फर्स्ट फीमेल है कोई, ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। फर्स्ट पोजीशन में कह रहे हैं, फर्स्ट सीएम कौन बने हैं, या कोई भी चीज़ फर्स्ट फाइनेंस मिनिस्टर से लेकर हर एक चीज़ आपको फर्स्ट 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 याद होनी चाहिए, ठीक है। फर्स्ट याद होने के साथ फर्स्ट फीमेल कौन सी रही है आपको वो भी याद होना चाहिए, ठीक है। ये मैंने अपने जेल पहरी के जब सीरीज़ बनाई थी तो उस बात में मैंने आपको ये सारी चीज़ें बताई है कि आपको क्या-क्या चीज़ें पढ़नी है, तो आप उसके पेपर्स ज़रूर देखिएगा, ठीक है। डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक है, उसको देखना ना भूलिएगा, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं और साथ ही साथ क्या स्टेट मिनिस्टर वगैरह, ठीक है, सेंट्रल मिनिस्टर, स्टेट मिनिस्टर, ये सारी चीज़ें भी इंपॉर्टेंट है। जैसे कि अभी नई गवर्नमेंट बनी है तो स्टेट मिनिस्टर ये सारी लिस्टें बदल जाएंगी, तो आपको ये सारी चीज़ें याद करनी है क्योंकि अब रिसेंट में हुई है ये चीज़ें, तो ये रिसेंटली पूछा जा सकती हैं, पूछे ही जाते हैं, मोस्टली पूछे जाते हैं स्टेट मिनिस्टर और सेंट्रल मिनिस्टर्स, ये सारी चीज़ें आपसे पूछी जाती है, तो ये सारी चीज़ें भी आपको अच्छे से पढ़नी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 1991 के आर्थिक सुधारों के दौरान वित्त मंत्री कौन थे? ठीक है, तो ऑप्शन है मनमोहन सिंह, पीवी नरसिंह राव, आर के शनमुखम चेट्टी और आर वेंकटरमन। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है मनमोहन सिंह, ठीक है। 1991 में इकोनॉम आर्थिक सुधारों के समय में कौन थे हमारे finance minister? Manmohan Singh. Next question देखते हैं।
राजतरंगिणी के लेखक कौन थे? ठीक है, तो ऑप्शन है सूरदास, शूद्रक, कलहण, कल्पक। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है कलहण। ठीक है, तो ये, ये सारे जो क्वेश्चंस हैं, ये जो क्वेश्चन ये हमें previous_year_paper हम पढ़ते हैं तब हमें देखने को मिल जाते हैं। तब कब इनमें से कुछ उठ के आ जाए तो हमें एक तरीके की खुशी मिलती है, यार ये चीज़ मैंने पढ़ी थी और देखो ये आ गई। और मोस्टली जो लोग नहीं पढ़ के जाते हैं उनसे नहीं बनती है। ठीक है, तो इसीलिए आपको है, और previous_year_paper मैं आपको फिर बोल रही हूँ कि आपको जितने भी पेपर हुए हैं एक दो साल में आपको सारे previous_year_paper कर लीजिए। देखिए आज की डेट में सिलेक्शन लेना बहुत ही मुश्किल है क्योंकि कट ऑफ इतना हाई जाता है, तो आपको अपनी तैयारी एकदम कंप्लीट की कुछ चीज़ छूटे ना। ठीक है, आपको इतना पढ़ना ही पड़ेगा। आप ये सोचो मैं ये चीज़ छोड़ दूँ वो चीज़ छोड़ दूँ तो नहीं, अगर आपको सिलेक्शन चाहिए तो आपको ये सारी चीज़ें कंप्लीट करनी पड़ेगी। ठीक है, तो MPGK ख़त्म करिए, स्टेट मिनिस्टर ये सारी चीज़ें ख़त्म करिए, previous_year_paper ख़त्म करिए और करंट में जो चल रहा है उस चीज़ का ध्यान रखिए। तो ये सारी चीज़ें आपको सिलेक्शन की और ले जाएंगी। ठीक है, आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। लोकसभा का पूरा कार्यकाल डैश का होता है। तो ऑप्शन है 6 years, 5 years, 7 years and 8 years. तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है 5 इयर्स। ठीक है, लोक full term of Lok Sabha is 5 years. Lok Sabha का पूरा कार्यकाल 5 साल का होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। फोर्ट विलियम कोलकाता में डैश नदी के किनारे स्थित है। तो ऑप्शन है हुगली, यमुना, ब्रह्मपुत्र, गंगा। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है हुगली। ठीक है, तो क्या हुगली रिवर कहाँ है? कोलकाता में। आपको ये चीज़ भी पता होनी चाहिए। फोर्ट विलियम कहाँ है? कोलकाता में। ये चीज़ भी पता होनी चाहिए। और फोर्ट विलियम जो कलकत्ता में है वो किस रिवर के किनारे हैं? तो वो हुगली रिवर के किनारे हैं। ठीक है, तो आप इन क्वेश्चन से ऐसे छोटे जो क्वेश्चन आया है उनको भी अच्छे से ध्यान से पढ़ा करें कि ऐसा ना हो कि आने वाले पेपरों में वो ही वो क्वेश्चन बना के दे दे। ठीक है, उससे रिलेटेड ही। तो ऐसे पूरा कंप्लीटली आपको पढ़ना है कि बस ऐसे नहीं पढ़ लेना है फोर्ट विलियम हुगली किनारे पे, नहीं, कोलकाता में है, आपको ये सारी चीज़ें भी पता होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिविल अवज्ञा आंदोलन, सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट कब शुरू किया गया था? तो ऑप्शन है 1942, 1914, 1928, 1930। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है 1930। तो देखिए ये हिस्ट्री वगैरह के बहुत बेसिक से क्वेश्चन हैं जो वो पूछते हैं, जो हर बार वो रिपीट करते रहते हैं। आपसे ऐसा कुछ नहीं पूछेंगे कि यार ये चीज़ कब हुई थी, क्या हुई थी। आपने कहीं ना कहीं उसका नाम सुना होगा, कहीं ना कहीं उस चीज़ को पढ़ा होगा, वो वही रिलेटेड क्वेश्चन आपको देते हैं। ठीक है, बहुत बेसिक से क्वेश्चन देते हैं जीएस से वो। तो कब हुआ था स्टार्ट? 1930 में स्टार्ट हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
सिखों के नवे गुरु थे, कौन थे? गुरु अर्जुन देव, गुरु गोविंद सिंह, गुरु अमरदास, गुरु तेग बहादुर। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है गुरु तेग बहादुर। तो देखिए अभी नवे गुरु पूछा है, क्या पता वो पांचवें गुरु पूछ लेते हैं आपसे। तो क्या याद करना है आपको, पूरे दसों गुरु की लिस्ट याद करनी है कि पहले कौन थे, दूसरे कौन थे, ऐसे दस नंबर तक जो गुरु थे आपको वो सब याद होना चाहिए। ये नवे पूछे, क्या पता आपके पेपर में पूछ ले कि सातवें गुरु कौन थे, ठीक है, दूसरे गुरु कौन थे, तो ये चीज़ आपको याद करनी है। previous_year_paper हम इसीलिए पढ़ते हैं कि हम उसके टॉपिक देखें कि किन किन चीज़ों से क्वेश्चन आते हैं, उस पर पूरा पढ़े। कि ऐसे ही नहीं कि हम previous_year_paper पढ़ रहे हैं तो हमने इसमें नवे गुरु का क्वेश्चन देखा तो हमने याद कर लिया भाई नवे गुरु तो तेग बहादुर थे, नहीं, इसे हमने देखा कि हाँ पेपर में हमने देखा भाई सिखों के गुरुओं के बारे में पूछा था तो हमने वो दस की दस, दस के दस गुरुओं के नाम याद कर लिए, ठीक है। इस तरीके से हमें आज स्टडी करनी है, इस तरीके से हमें हमारी प्रिपरेशन करनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंचान एशियन खेल 2014 में भारत द्वारा जीते गए स्वर्ण पदकों की संख्या है, ठीक है, तो ऑप्शन है 12, 10, 11, 9। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है 11, ठीक है। कितने गोल्ड मेडल्स जीते थे? 11 गोल्ड मेडल्स इंडिया ने जीते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, उमा भारती के बाद कौन मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री बने? ठीक है, तो देखिए आपको मुख्यमंत्री की लिस्ट याद होनी चाहिए, ठीक है, थोड़ा मुश्किल है लेकिन आप दो तीन बार पढ़ेंगे तो आपको याद हो जाएगी कि कौन से मुख्यमंत्री कब बने हैं और किसके बाद कौन बना है। कब बने हैं तो मोस्टली जो रिसेंट में होते हैं उन्हीं के, जैसे अभी जो पेपर हुए थे ग्रुप फोर वगैरह के, उसमें शिवराज सिंह चौहान जी के लिए पूछा गया था कि वो कब पहली बार मुख्यमंत्री बने थे, ठीक है, मध्य प्रदेश के। तो आपको एटलीस्ट लिस्ट तो याद होना चाहिए कि किसके बाद कौन मुख्यमंत्री बना है। तो जैसे अभी यहाँ क्वेश्चन पूछ लिया है कि उमा भारती के बाद कौन मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री बने थे, तो वो बने थे बाबूलाल गौर। तो हो सकता है ऐसा आपसे बाद में पूछ और किसी के लिए भी पूछ लिया जाए कि इनके बाद कौन मुख्यमंत्री बने थे, तो आपको मुख्यमंत्री की लिस्ट भी याद होनी चाहिए, आपको prime minister, president, vice president, इन सब की लिस्ट याद होनी चाहिए, ठीक है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भौगोलिक रूप से भारत का सबसे छोटा राज्य है, तो फ्रेंड्स ऑप्शन है सिक्किम, गोवा, असम, केरल। तो इसका राइट आंसर है गोवा, ठीक है। भौगोलिक रूप से भारत का सबसे छोटा राज्य कौन सा है? गोवा। राष्ट्रीय सुरक्षा परिषद भारत एनएससी का मुख्यालय कहाँ स्थित है? तो फ्रेंड्स इसके ऑप्शन है गांधीनगर, इलाहाबाद, मोढेरा, मुंबई। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है मुंबई। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय हिंदी दिवस कब मनाया जाता है? ऑप्शन है 4 सितंबर, 24 सितंबर, 14 सितंबर, 16 सितंबर। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है 14 सितंबर। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2017 के विधानसभा चुनावों में मनोहर पर्रिकर का गोवा के मुख्यमंत्री के रूप में चुना जाने के लिए किस क्षेत्रीय पार्टी ने भाजपा को समर्थन दिया था? ऑप्शन है Goa Democratic Front, Goa Suraksha Manch, United Goans Democratic Party, Maharashtra Gomantak Party. तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है Maharashtra Gomantak Party. Next question, निम्न में से किस नदी का उद्गम स्थल भारतीय भूभाग में नहीं है? ऑप्शन है चिनाब, रावी, महानदी, ब्रह्मपुत्र। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है ब्रह्मपुत्र। ठीक है, ब्रह्मपुत्र नदी का उद्गम स्थल भारतीय भूभाग में नहीं है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश स्थित निम्नांकित में से किस भवन ने वास्तुकला के लिए पद्धत आगा खां पुरस्कार जीता है? ऑप्शन है शौर्य स्मारक, वल्लभ भवन, ताज उल मस्जिद, विधान भवन। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है विधान भवन। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्व में बैंकों की शाखाओं की सर्वाधिक संख्या किस देश में है? ऑप्शन है कनाडा, चीन, भारत, यूएसए। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है भारत। ठीक है, भारत में विश्व बैंक विश्व में बैंक शाखाओं की सर्वाधिक संख्या कहाँ किस देश में है? भारत में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में सबसे लंबा समुद्र तट कौन सा है? ऑप्शन है जूही समुद्र तट, दांडी समुद्र तट, पुरी समुद्र तट और मेरीना समुद्र तट। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है मेरीना समुद्र तट। भारत में सबसे लंबा समुद्र तट कौन सा है? मेरीना समुद्र तट। और विश्व में ये दूसरे नंबर पर आता है। ठीक है, भारत में पहले नंबर पे और विश्व में दूसरे नंबर पे मेरीना समुद्र तट। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2017 में किस भारतीय क्रिकेटर को पद्मश्री पुरस्कार मिला था? ऑप्शन है रविंद्र जडेजा, एम एस धोनी, विराट कोहली, हार्दिक पांड्या। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है विराट कोहली। 2017 में विराट कोहली को पद्मश्री पुरस्कार मिला था। नेक्स्ट क्वेश्चन, जो इंदौर के पास एक औद्योगिक शहर है, मोटर वाहन उद्योग के भारी संकेंद्रक के कारण भारत का डेट्रॉइट के उपनाम से जाना जाता है। ऑप्शन है धमोद, पीतमपुर, लिम्बोड़ी, अहिरखेड़ी। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है पीतमपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन, Wings of fire किनकी आत्मकथा है? ऑप्शन है K Natwar Singh, L K Advani, Sachin Tendulkar, APJ Abdul Kalam. तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है APJ Abdul Kalam. Wings of fire APJ Abdul Kalam की आत्मकथा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सतना में पैदा हुए उस लेखक का नाम बताएं जिन्होंने मिस्टर इंडिया जैसी फिल्में लिखी है। ऑप्शन है खान अब्दुल, सलीम खान, शरद सक्सेना, जावेद अख्तर। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है शरद सक्सेना। सतना में पैदा हुए शरद सक्सेना ने मिस्टर इंडिया जैसी फिल्में लिखी है। ठीक है, तो शरद सक्सेना का जन्म कहाँ हुआ था? सतना में। नेक्स्ट क्वेश्चन, बैजनाथ मिश्रा बैजू बावरा एक डैश संगीतकार थे। ऑप्शन है टप्पा, ख्याल, ध्रुपद, गजल। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है ध्रुपद। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के किस प्रदेश में केन वन्यजीव अभ्यारण्य स्थित है? ऑप्शन है हिमाचल प्रदेश, गोवा, अरुणाचल प्रदेश, राजस्थान। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है अरुणाचल प्रदेश। भारत के अरुणाचल प्रदेश में केन वन्यजीव अभ्यारण्य स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के सुप्रीम कोर्ट ने निम्न उत्सर्जन मानक श्रेणियों में से किसके अंतर्गत आने वाले वाहनों के उपयोग पर प्रतिबंध लगा दिया है? ऑप्शन है B S fourth, B S second, B S first, B S third. तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है B S third. Next question, किसने लंदन में इंडियन होम रूल सोसाइटी की स्थापना की थी? ऑप्शन है श्यामजी कृष्ण वर्मा, गोपाल कृष्ण गोखले, लाला लाजपत राय, एनी बेसेंट। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है श्यामजी कृष्ण वर्मा। श्यामजी कृष्ण वर्मा ने लंदन में इंडियन होम रूल सोसाइटी की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश जीवाश्म पार्क डैश में स्थित है। ऑप्शन है कटनी, सिवनी, रतलाम, सतना। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है कटनी। मध्य प्रदेश जीवाश्म पार्क कटनी में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पुस्तक गुलामगिरी के लेखक कौन है? ऑप्शन है B R Ambedkar, Mahasweta Devi, Jyotiba Phule, Kanshiram. तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है ज्योतिबा फुले। पुस्तक गुलामगिरी के लेखक कौन है? ज्योतिबा फुले। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस जिले के गांवों को क्लाइमेट स्मार्ट विलेज प्रोजेक्ट में शामिल किया गया है? ऑप्शन है झाबुआ, पन्ना, शाजापुर, राजगढ़। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है राजगढ़। राजगढ़ जिले के गांवों को क्लाइमेट स्मार्ट विलेज प्रोजेक्ट में शामिल किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय सेवक समाज की स्थापना किस इनके द्वारा की गई थी? ऑप्शन है रामकृष्ण परमहंस, गोपाल कृष्ण गोखले, बाल गंगाधर तिलक, स्वामी विवेकानंद। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है गोपाल कृष्ण गोखले। भारतीय सेवक समाज की स्थापना गोपाल कृष्ण गोखले के द्वारा की गई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन। तो फ्रेंड्स 22 अगस्त की फर्स्ट शिफ्ट खत्म हो गई है, ठीक है। अब हम 22 अगस्त की सेकंड शिफ्ट देखेंगे जो दिन के तीन बजे हुई थी। आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है फ्रेंड्स तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबा दीजिएगा। तो चलिए देखते हैं सेकंड शिफ्ट का पहला क्वेश्चन। निम्न में से कौन सा राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश से संबंधित नहीं है? ऑप्शन है कान्हा राष्ट्रीय उद्यान, माधव राष्ट्रीय उद्यान, बांधवगढ़, जिम कॉर्बेट उद्यान। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है जिम कॉर्बेट उद्यान। जिम कॉर्बेट उद्यान मध्य प्रदेश से संबंधित नहीं है और जिम कॉर्बेट उद्यान फ्रेंड्स सबसे पुराना नेशनल पार्क है, ठीक है, ये भी याद रखिएगा, पूछा जाता है सबसे पुराना नेशनल पार्क, तो सबसे पुराना नेशनल पार्क यही है और ये कहाँ पर है? उत्तराखंड में, ठीक है। इसके प्लेस भी पूछी जाती है। तो जिम कॉर्बेट नेशनल पार्क कहाँ पर है? उत्तराखंड में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मध्य प्रदेश में लेदर कॉम्प्लेक्स डैश यहाँ स्थापित किया गया है। ऑप्शन है देवास, उज्जैन, छिंदवाड़ा, शाजापुर। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है देवास, ठीक है। मध्य प्रदेश में लेदर कॉम्प्लेक्स देवास में स्थापित किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत में पहला अंग्रेजी समाचार पत्र कौन सा था? ऑप्शन है Bengal Gazette, Deccan Chronicle, the Hindu और टाइम्स ऑफ इंडिया। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है बंगाल गैजेट। भारत में पहला अंग्रेजी समाचार पत्र कौन सा था? Bengal Gazette. Next question, Bharat का कौन सा राज्य उत्तर में कर्नाटक, पूर्व में तमिलनाडु और पश्चिम में अरब समुद्र से घिरा हुआ है? ऑप्शन है गुजरात, आंध्र प्रदेश, केरल, महाराष्ट्र। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है केरल, ठीक है। केरल उत्तर में कर्नाटक, पूर्व में तमिलनाडु और पश्चिम में अरब समुद्र से घिरा हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, 1947 में भारत स्वतंत्र होने से पहले कौन सा शहर उड़ीसा की राजधानी था? ऑप्शन है संबलपुर, कटक, पुरी, भुवनेश्वर। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है कटक। 1947 में भारत स्वतंत्र होने से पहले कौन सा शहर उड़ीसा की राजधानी थी? तो थी कटक।
संविधान के अनुच्छेद 80 में निर्धारित अनुसार राज्यसभा में सदस्यों की अधिकतम संख्या कितनी हो सकती है? ऑप्शन है 250, 565, 525, 545। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है 250। ठीक है, कितनी संख्या हो सकती है राज्यसभा में सदस्यों की? तो वो 250 हो सकती है मैक्सिमम। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश के डैश जिले में तानसेन समारोह आयोजित किया जाता है। ऑप्शन है रीवा, भिंड, भोपाल, ग्वालियर। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है ग्वालियर। ठीक है, मध्य प्रदेश के ग्वालियर जिले में तानसेन समारोह आयोजित किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, महानदी नदी का प्रमुख भाग किस राज्य में है? ऑप्शन है छत्तीसगढ़, झारखंड, उड़ीसा, मध्य प्रदेश। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है छत्तीसगढ़। महानदी नदी का प्रमुख भाग छत्तीसगढ़ में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, क्षेत्रफल के दृष्टिकोण से मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा जिला है। ऑप्शन है सागर, सीधी, छिंदवाड़ा, बैतूल। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है छिंदवाड़ा। क्षेत्रफल की दृष्टिकोण से मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा जिला छिंदवाड़ा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, पेशावर से कोलकाता तक की प्रसिद्ध ग्रैंड ट्रंक रोड का निर्माण इन्होंने करवाया। ऑप्शन है अलाउद्दीन खिलजी, मोहम्मद बिन तुगलक, बलबन, शेरशाह सूरी। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है Sher Shah Suri. Next question, hepatitis B के अभियान में भारत सरकार का ब्रांड एम्बेसडर कौन है? ऑप्शन है आमिर खान, अमिताभ बच्चन, विद्या बालन, सलमान खान। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है अमिताभ बच्चन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत सरकार द्वारा प्रारंभ किया गया आधार आधारित मोबाइल भुगतान एप्लीकेशन का नाम है। ऑप्शन है समय, अर्जुन, साक्षात, भीम। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है भीम। ठीक है, और भीम का फुल फॉर्म क्या होता है? Bharat interface for money. Bharat interface for money. ठीक है फ्रेंड्स, इसका फुल फॉर्म भी पूछा जा सकता है। और ये कब लॉन्च हुआ था? तो थर्टी दिसंबर 2016 में। ठीक है, ये भी बातें इसके बारे में याद रखिए। तो इसका फुल फॉर्म और कब आया था? थर्टी दिसंबर 2016 में, भीम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लोकसभा का अध्यक्ष कौन है? ऑप्शन है सुमित्रा महाजन, पीजे कुरियन, अरुण जेटली, सुषमा स्वराज। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है सुमित्रा महाजन। लोकसभा के अध्यक्ष कौन है? सुमित्रा महाजन। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा के पहले वक्ता कौन थे? ऑप्शन है नीलम संजीवा रेड्डी, गणेश वासुदेव मावलंकर, के एस हेगड़े, हुकुम सिंह। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है गणेश वासुदेव मावलंकर। लोकसभा के पहले वक्ता कौन थे? Ganesh Vasudev Mavalankar, G V Mavalankar. Next question, Nobel पुरस् नोबेल पुरस्कार पाने वाले भारतीय पहले भारतीय कौन थे? ऑप्शन है Rabindranath Tagore, S S Bhatnagar, J C Bose, C V Raman. तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है रविन्द्रनाथ टैगोर। ठीक है, नोबेल पुरस्कार पाने वाले पहले भारतीय रविन्द्रनाथ टैगोर थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, माधव अभ्यारण्य देश में स्थित है। ऑप्शन है सागर, होशंगाबाद, सीधी और शिवपुरी। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है शिवपुरी। माधव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? शिवपुरी में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की पहली महिला राष्ट्रपति कौन है? ऑप्शन है सरोजनी नायडू, शारदा मुखर्जी, सरला ग्रेवाल और प्रतिभा पाटिल। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है प्रतिभा पाटिल। भारत की पहली महिला राष्ट्रपति कौन है? प्रतिभा पाटिल। और ये इकलौती है, मतलब अभी एक ही महिला बनी है प्रेसिडेंट। ठीक है फ्रेंड्स, नेक्स्ट क्वेश्चन, विधानसभा में जीएसटी कानून पारित करने वाला भारत का प्रथम राज्य कौन सा था? ऑप्शन है तमिलनाडु, गुजरात, मध्य प्रदेश, असम। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है असम। ठीक है, विधानसभा में जीएसटी कानून पारित करने वाला भारत का प्रथम राज्य कौन सा था? असम। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसरो का विक्रम साराभाई अंतरिक्ष केंद्र कहाँ स्थित है? ऑप्शन है महेंद्रगिरी, तिरुवनंतपुरम, बेंगलोर, श्रीहरिकोटा। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है तिरुवनंतपुरम। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश राज्य के प्रथम मुख्यमंत्री थे? ऑप्शन है रविशंकर शुक्ला, शिवाजी राव, कैलाश नाथ। किस वर्ष में बाघ परियोजना का लोकार्पण हुआ था? ठीक है, प्रोजेक्ट टाइगर कब लॉन्च हुआ था? हमारे ऑप्शन है 2004 5, 1983 84, 2013 14, 1973 74। तो फ्रेंड्स हमारा राइट आंसर है 1973 74। 1973 74 में प्रोजेक्ट टाइगर लॉन्च हुआ था। अगला क्वेश्चन, किस वर्ष में भारत एक गणराज्य बना? ठीक है, India become a republic. Option है 1956, 1950, 1952, 1947। तो फ्रेंड्स 1947 में इंडिया इंडिपेंडेंट बना था। ठीक है, इंडिया इंडिपेंडेंट बना था, लेकिन 1950 में इंडिया रिपब्लिक बना। तो हमारा राइट आंसर क्या हो गया? 1950। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय तटरक्षक बल के महानिदेशक बनने वाले प्रथम प्रत्यक्ष प्रविष्टि तटरक्षक अधिकारी कौन है? ऑप्शन है राजेंद्र सिंह, कृष्ण चौधरी, प्रभाकरण पालेरी और एच सी एस बिष्ट। तो फ्रेंड्स हमारा राइट आंसर है राजेंद्र सिंह। ठीक है, अगला क्वेश्चन, मेघालय का वर्तमान राज्यपाल कौन है? ऑप्शन है तथागत रॉय, पद्मनाभ आचार्य, बनवारी लाल पुरोहित, वी वी शणमुगनाथन। ठीक है, हमारा राइट आंसर है बनवारी लाल पुरोहित। मेघालय का वर्तमान राज्यपाल बनवारी लाल पुरोहित। अगला क्वेश्चन, भारतीय नौसेना के प्रमुख कौन है? ऑप्शन है admiral Robin Dhowan, admiral S M Prakash Nanda, admiral Sunil Lanba, admiral Arun. तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है एडमिरल सुनील लांबा। एक और इम्पोर्टेंट चीज, ये जो पेपर है ये 2017 का है और इसमें जो भी प्रेजेंट की पूछी गई है तो ये उस टाइम के हो सकता है अभी चेंज हो गए हो, तो आप वो भी चेकआउट कर लीजिएगा। जो भी ऐसे पूछा गया है, प्रेजेंट की चीज़ें पूछी गई है कि अभी कौन है, तो आप वो एक बार सर्च ज़रूर कर लीजिएगा कि कहीं कोई चेंज तो नहीं हो गया है, तो आप प्रेजेंट के हिसाब से याद कीजिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पृथ्वी की सतह का तीन चौथाई भाग डैश द्वारा अधिकृत है। ठीक है, तो ऑप्शन है वायु, रेत, जल, बर्फ। तो फ्रेंड्स हमारा राइट आंसर है जल। ठीक है, three fourth of the earth surface is occupied by water. Next question, Dada Saheb Phalke पुरस्कार निम्न के लिए प्रदान किया जाता है। ऑप्शन है लिटरेचर, सोशल वेलफेयर, ड्रामा और फिल्म्स। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है फिल्म्स। ठीक है, दादा साहब फाल्के अवार्ड फिल्म्स के लिए दिया जाता है और ये फिल्म के क्षेत्र में देने दिए जाने वाला सबसे बड़ा पुरस्कार है। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान का कौन सा अनुच्छेद बोलने की स्वतंत्रता तथा अभिव्यक्ति के अधिकार की प्रत्याभूति करता है? ठीक है, right to freedom of speech and expression. तो ऑप्शन है आर्टिकल 22, आर्टिकल 20, आर्टिकल 19, आर्टिकल 21। तो फ्रेंड्स हमारा राइट आंसर है आर्टिकल 19। ठीक है, आर्टिकल 19 में right to freedom of speech and expression है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश के उच्च न्यायालय का प्रधान आसन कहाँ है? तो ऑप्शन है इंदौर, ग्वालियर, जबलपुर, भोपाल। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है जबलपुर। ठीक है, प्रिंसिपल सीट, हाई कोर्ट की प्रिंसिपल सीट कहाँ है मध्य प्रदेश में? जबलपुर में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
पगारा बांध इस जगह में स्थित है। तो ऑप्शन है मुरैना, शोलापुर, उज्जैन, बालाघाट। तो फ्रेंड्स हमारा राइट आंसर है मुरैना। ठीक है, पगारा बांध मुरैना में स्थित है। अगला क्वेश्चन, केंद्र सरकार के सभी मंत्रियों की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? ऑप्शन है chief justice of supreme court, the president, the vice president, prime minister. तो फ्रेंड्स हमारा राइट आंसर है द प्रेसिडेंट, राष्ट्रपति द्वारा। केंद्र सरकार के सभी मंत्रियों की नियुक्ति राष्ट्रपति द्वारा की जाती है। अगला क्वेश्चन, भारतीय रिजर्व बैंक का मुख्यालय कहाँ स्थित है? ऑप्शन है कोलकाता, मुंबई, इंदौर, नई दिल्ली। तो फ्रेंड्स हमारा राइट आंसर है मुंबई। ठीक है, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का हेडक्वार्टर कहाँ स्थित है? मुंबई में। अगला question, N H forty seven A जो कुंडनूर से प्रारंभ होता है भारत में सबसे छोटा राजमार्ग है, इसकी लंबाई क्या है? तो आपको ये चीज़ तो पता है होनी चाहिए कि सबसे छोटा राजमार्ग कौन सा है, एन एच फोर्टी सेवन है। और सबसे लॉन्गेस्ट, अब आपने ये क्वेश्चन पढ़ा है, आपने सबसे छोटा पढ़ा, तो आपके दिमाग में क्या, आपको ये भी सोचना चाहिए कि लॉन्गेस्ट कौन है, तो आपको लॉन्गेस्ट भी पता होना चाहिए। और इसमें स्मॉलेस्ट की है लंबाई पूछी तो आपसे हो सकता है लॉन्गेस्ट की पूछ ले, तो आपको लॉन्गेस्ट की भी लंबाई के बारे में पता होना चाहिए। और क्या पता होना चाहिए कि वो कहाँ से लेकर कहाँ तक है। ठीक है, तो अभी हमारा क्वेश्चन है कि N H forty seven A इसके लंबाई कितनी है, तो ऑप्शन है eight kilometre, five kilometre, ten kilometre, six kilometre. तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है six kilometre. N H forty seven A की लंबाई कितनी है? Six kilometre. अगला क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से कौन वर्ष 2015 के लिए ज्ञानपीठ पुरस्कार के विजेता हैं? ऑप्शन है भालचंद्र नेमाडे, रघुवीर चौधरी, गिरीश कार्नाड और शंख घोष। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है रघुवीर चौधरी। ठीक है, 2015 ज्ञानपीठ अवार्ड किसको मिला है? रघुवीर चौधरी को। अगला क्वेश्चन, सिखों के तीसरे गुरु थे। तो मैंने जब आपको फर्स्ट पेपर पढ़ाया था उसमें नवे गुरु के बारे में पूछा गया था, तभी मैंने आपसे कहा था कि आपको 10 के 10 गुरु के नाम याद करने हैं। ठीक है, उसकी लिस्ट याद करनी है। तो देखिए अब उसके तीसरे दिन के पेपर में तीसरे गुरु के बारे में पूछ लिया गया। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है गुरु अमरदास। ठीक है, तो आपको क्या याद करना है, जो सिख के 10 गुरु थे, 10 गुरु के बारे को याद करना है कि कौन से गुरु कौन से नंबर पे है। ठीक है, अगला क्वेश्चन, उदयगिरी गुफाएं स्थित है, कहाँ स्थित है? ऑप्शन है विदिशा, उज्जैन, मांडू, खजुराहो। तो फ्रेंड्स हमारा राइट आंसर है विदिशा। ठीक है, उदयगिरी की गुफाएं कहाँ है? विदिशा में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में पहले एशियाई खेलों का आयोजन किया गया था। ठीक है, सबसे पहले एशियन गेम्स कब हुए थे? तो ऑप्शन है 1950, 1952, 1951, 1953। तो भारत में कब हुए थे पहले एशियाई खेलों का आयोजन कब हुआ था? तो हमारा राइट आंसर है 1951। ठीक है फ्रेंड्स, 1951 में first Asian Games were held in India in 1951। Next question, अंतर्राष्ट्रीय श्रम दिवस किस दिन मनाया जाता है? तो फ्रेंड्स डेट्स, हर एग्जाम में डेट्स पूछी जाती हैं, तो आपको सारी डेट्स याद करनी है कि किस दिन क्या मनाया जाता है। ठीक है, ये बहुत पूछे जाते हैं डेट्स वाले क्वेश्चन, एक क्वेश्चन तो आपको देखने को मिल ही जाता है, तो आपको डेट्स भी याद करनी है कि किस डेट को क्या मनाया जाता है। तो इंटरनेशनल लेबर डे मनाया जाता है 1 मई को। ठीक है, 1 मई को अंतर्राष्ट्रीय श्रम दिवस मनाया जाता है। अगला क्वेश्चन, भारत के उपराष्ट्रपति को, ठीक है, तो हम चार ऑप्शन है, राज्यसभा और लोकसभा दोनों के सदस्यों द्वारा चुना जाता है, मात्र राज्यसभा के सदस्यों द्वारा चुना जाता है, मात्र लोकसभा के सदस्यों द्वारा चुना जाता है, और आखिरी ऑप्शन राष्ट्रपति द्वारा नियुक्त किया जाता है। तो फ्रेंड्स इसके राइट आंसर है राज्यसभा और लोकसभा दोनों के सदस्यों द्वारा चुना जाता है। ठीक है, भा-, भा-, भारत के वाइस प्रेसिडेंट को लोकसभा और राज्यसभा दोनों के सदस्यों के द्वारा चुना जाता है। अगला क्वेश्चन, जिन जिलों से कर्क रेखा नहीं गुजरती है, ऑप्शन है शाहपुर और राजगढ़, इंदौर और बालाघाट, भोपाल और जबलपुर, रतलाम और उज्जैन। तो फ्रेंड्स मध्य प्रदेश के 14 जिलों से कर्क रेखा गुजरती है, तो ये 14 के 14 जिलों आपको याद होने चाहिए, तभी आप इस तरीके के क्वेश्चन कर पाएंगे। ठीक है, अभी तो मैं आपको आंसर बता दूंगी, तो आपको ये नहीं याद कर लेना कि इंदौर और बालाघाट से नहीं गुजरती, आपको ये 14 याद करने हैं। ठीक है, ये 14 जिले आपको याद करने हैं कि किन किन जिलों से गुजरती हैं, तो आप इस ऐसे इससे रिलेटेड क्वेश्चन कर ही लेंगे। तो इसका राइट आंसर है इंदौर और बालाघाट। ठीक है, इंदौर और बालाघाट से कर्क रेखा नहीं गुजरती है। अगला क्वेश्चन, तो यहीं पे हमारा फर्स्ट शिफ्ट खत्म हो गया है 21 अगस्त का। अब हम 21 अगस्त का 3 बजे का पेपर देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं। शुरू करने से पहले एक और बार अगर आपको बात याद दिला दूं, अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है फ्रेंड्स, तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबा दीजिए, ताकि जो ये पेपर की सीरीज़ चल रही है और भी बहुत सारी mp gk से और एम, जनरल स्टडीज़ से रिलेटेड हमारे चैनल पे सीरीज चल रही है, तो उन सब के नोटिफिकेशन आपको मिल जाए। तो चलिए शुरू करते हैं, देखते हैं पहला क्वेश्चन।
आरटीआई अधिनियम को डैश के दिन राष्ट्रपति स्वीकृति मिली थी। तो ऑप्शन है 15 अगस्त 2005, 15 मार्च 2005, 15 जून 2005, 15 जुलाई 2005। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है 15 जून 2005। 15 जून 2005 में आपको आरटीआई अधिनियम को राष्ट्रपति के द्वारा स्वीकृति मिली थी। ठीक है, अगला क्वेश्चन, कृषि अवशेषों से सीएनजी बनाने वाला भारत का प्रथम जैव सीएनजी प्लांट डैश में स्थित है। कहाँ स्थित है? तो ऑप्शन है झारखंड, तेलंगाना, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है महाराष्ट्र। ठीक है, अवशेषों से सीएनजी बनाने वाला भारत का प्रथम जैव सीएनजी प्लांट, ठीक है, प्रथम सेव जैव सीएनजी प्लांट महाराष्ट्र में स्थित है। अगला क्वेश्चन, भारत के गृह मंत्री कौन है? ऑप्शन है अरुण जेटली, पीयूष गोयल, राजनाथ सिंह और नितिन गडकरी। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है राजनाथ सिंह। ठीक है, home minister of India Rajnath Singh. अगला क्वेश्चन देखते हैं, वह प्रधानमंत्री कौन है जिनका सबसे लंबी अवधि का कार्यकाल रहा है? ऑप्शन है जवाहरलाल नेहरू, मनमोहन सिंह, इंदिरा गांधी, लाल बहादुर शास्त्री। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है जवाहरलाल नेहरू। सबसे ज़्यादा अवधि किसकी रही है प्रधानमंत्री के रूप में? जवाहरलाल नेहरू की। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत में कितने राजनीतिक दलों के पास राष्ट्रीय दल का दर्जा है? ठीक है, नेशनल पार्टी स्टेटस कितनी कितनी पार्टियां ऐसी? तो ऐसी ऑप्शन है हमारे सेवन, ट्वेल्व, फाइव, थ्री। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है सेवन। ठीक है, ऐसी सेवन पार्टियां हैं जिन्हें नेशनल पार्टी का दर्जा मिला हुआ है। अगला क्वेश्चन, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को किसके द्वारा हटाया जा सकता है? ठीक है, सुप्रीम कोर्ट के जज को किसके द्वारा रिमूव किया जा सकता है? ऑप्शन है parliament, law minister, the president और प्राइम मिनिस्टर। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है पार्लियामेंट। ठीक है, संसद के द्वारा सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को संसद के द्वारा हटाया जा सकता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र डैश में स्थित है। तो ऑप्शन है तिरुवनंतपुरम, श्रीहरिकोटा, नरेंद्रपुरी और महेंद्रगिरी। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है श्रीहरिकोटा। ठीक है, सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा में स्थित है। और हरिकोटा कहाँ है? श्रीहरिकोटा ये है आंध्र प्रदेश में। ठीक है, ऐसा हो सकता है कि वो आ, ये सारे नाम लिख के स्टेट्स के नाम लिख के दे दें। तो आंध्र प्रदेश के श्रीहरिकोटा में सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र स्थित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारत में किस राज्य में अधिकतम वन आच्छादन मतलब फॉरेस्ट कवर है? तो ऑप्शन है झारखंड, उत्तर प्रदेश, हरियाणा, मध्य प्रदेश। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है मध्य प्रदेश। ठीक है, मैक्सिमम फॉरेस्ट कवर इंडिया में कहाँ है? मध्य प्रदेश। अगला क्वेश्चन, भारत के संविधान का कौन सा अनुच्छेद जम्मू और कश्मीर को विशेष स्थिति प्रदान करता है? ऑप्शन है thirteen, three hundred seventy one, three hundred seventy, three hundred sixty eight, three hundred seventy two. तो फ्रेंड इसका राइट आंसर है थ्री सेवेंटी। ठीक है, आर्टिकल थ्री सेवेंटी भारत के संविधान का आर्टिकल थ्री सेवेंटी जम्मू एवं कश्मीर को विशेष स्थिति प्रदान करता है। अगला क्वेश्चन, भारत में सौ प्रतिशत विद्युतीकरण प्राप्त करने वाला राज्य कौन सा है? ऑप्शन है गुजरात, आंध्र प्रदेश, मेघालय, मध्य प्रदेश। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है गुजरात। जो पहला स्टेट है जिसमें जहाँ पे हंड्रेड परसेंट इलेक्ट्रिफिकेशन है घरों में, वो है गुजरात। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 2016 में ब्रिक्स स्मार्ट शहर कॉन्फ्रेंस देश में आयोजित की गई थी। ऑप्शन है शिलोंग, जयपुर, इंदौर, रायपुर। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है जयपुर। ठीक है, 2016 में ब्रिक्स स्मार्ट शहर कॉन्फ्रेंस जयपुर में आयोजित गई, की गई थी। अगला क्वेश्चन, निम्नांकित में से सबसे कम उम्र का शतरंज का भारतीय ग्रैंड मास्टर कौन है? ऑप्शन है पद्मिनी राउत, पेंगाला हरिकृष्णा, परिमार्जन नेगी और प्रवीण तिपसे। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है परिमार्जन नेगी। ठीक है, सबसे कम उम्र का शतरंज का भारतीय ग्रैंड मास्टर परिमार्जन नेगी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, टीपू सुल्तान इस क्षेत्र के शासक थे। आप सभी को पता होगा टीपू सुल्तान मैसूर के शासक थे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत में बारह ज्योतिर्लिंग है, उनमें से दो मध्य प्रदेश में कहाँ स्थित है? ऑप्शन है उज्जैन और ओमकारेश्वर, उज्जैन और होशंगाबाद, ओमकारेश्वर और इंदौर, भोपाल और इंदौर। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है उज्जैन और ओमकारेश्वर। ठीक है, भारत में बारह ज्योतिर्लिंग में से दो मध्य प्रदेश में है और वो कहाँ है? उज्जैन और ओमकारेश्वर में। अगला क्वेश्चन, 1965 में हुए भारत पाकिस्तान युद्ध के समय भारत के प्रधानमंत्री कौन थे? ऑप्शन है जवाहरलाल नेहरू, इंदिरा गांधी, लाल बहादुर शास्त्री, राजीव गांधी। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है लाल बहादुर शास्त्री। ठीक है, 1965 में जो भारत और पाकिस्तान का युद्ध हुआ था उस समय लाल बहादुर शास्त्री प्राइम मिनिस्टर थे। अगला क्वेश्चन, अंतिम मुगल सम्राट कौन था? ऑप्शन है बाबर, नहीं बाबर कौन थे? फर्स्ट मुगल सम्राट थे। ठीक है, ये भी याद रखिएगा, बाबर कौन थे? फर्स्ट मुगल सम्राट थे। ठीक है, अगला ऑप्शन है टीपू सुल्तान, औरंगजेब और बहादुर शाह सेकंड। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है बहादुर शाह सेकंड। ठीक है, लास्ट मुगल एम्परर कौन है? बहादुर शाह सेकंड। और फर्स्ट कौन है? बाबर। नेक्स्ट क्वेश्चन, काहिरा बांध यहाँ पर स्थित है। ऑप्शन है धार, कैमूर डिस्ट्रिक्ट, शिवपुरी, रीवा। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है कैमूर डिस्ट्रिक्ट, कैमूर जिले में काहिरा बांध स्थित है। अगला क्वेश्चन, भारत के किस पड़ोसी देश में सुंदरबन फैला हुआ है? ऑप्शन है बांग्लादेश, पाकिस्तान, नेपाल, भूटान। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है बांग्लादेश। ठीक है, भारत के बांग्लादेश पड़ोसी देश में सुंदरबन फैला हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रसिद्ध गायक तानसेन कहाँ से थे? ऑप्शन है उज्जैन, इंदौर, ग्वालियर, भोपाल। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है ग्वालियर। ठीक है, प्रसिद्ध सिंगर जो तानसेन थे वो ग्वालियर के रहने वाले थे। अगला क्वेश्चन, सोन नदी का उद्गम स्थान डैश के समीप है। ऑप्शन है डिंडोरी, अमरकंटक, उमरिया और खजुराहो। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है अमरकंटक। ठीक है, सोन नदी का उद्गम कहाँ से है? अमरकंटक से है। फ्रेंड्स दिन मनाया जाता है। ठीक है, तो ऑप्शन से एक सितंबर, दस नवंबर, दस दिसंबर और पंद्रह जुलाई। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है दस दिसंबर। ठीक है, मानव अधिकार दिवस, ह्यूमन राइट्स डे कब मनाया जाता है? दस दिसंबर को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, विदिशा किस नदी के तट पर स्थित है? ठीक है, तो ऑप्शन है रवि, सोन, कैन, बेतवा। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है बेतवा। ठीक है, विदिशा बेतवा नदी के तट पर स्थित है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, इतिहास के अनुसार किसने ग्वालियर की स्थापना की? तो फ्रेंड्स ऑप्शन है राणा सिंह, सम्राट अशोक, राजा विक्रमादित्य, सूरज सिंह। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है सूरज सिंह। ठीक है, इतिहास के अनुसार ग्वालियर की स्थापना किसने की है? सूरज सिंह ने की है। अगला क्वेश्चन, प्रधानमंत्री श्री नरेंद्र मोदी की जीवनी मोदी एक तारे का अतुल्य उदय के लेखक हैं। ये मतलब प्रधानमंत्री जी के ऊपर लिखी हुई, उनकी जीवनी के ऊपर लिखी हुई किताब है मोदी एक तारे का अतुल उदय। तो वो किसने लिखी है? तो ऑप्शन है राजदीप सरदेसाई, तरुण विजय, राजेश श्रीवास्तव, रजत शर्मा। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है तरुण विजय। ठीक है, तरुण विजय ने ये किताब लिखी है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड का मुख्यालय कहाँ स्थित है? ठीक है, तो ऑप्शन है चेन्नई, बेंगलुरु, देवास, कोरापुट। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर क्या है? बेंगलुरु। ठीक है, हिंदुस्तान एरोनॉटिक्स लिमिटेड का मुख्यालय बेंगलुरु में स्थित है। अगला क्वेश्चन, भारत में कुल डैश केंद्र शासित प्रदेश है। तो ये तो बहुत ही इजी क्वेश्चन है, हम सभी को पता है कि सेवन यूनियन टेरिटरीज हमारे इंडिया में है। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन है 1949, 1947, 1927, 1935। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है 1935। तो ये बहुत ही बेसिक क्वेश्चन है, ये जो क्वेश्चन है ये मोस्ट एग्जाम में रिपीट होते जाते हैं, ऐसा नहीं कि सारे के सारे उठ के आ जाते हैं, पर आपको कुछ क्वेश्चंस previous year के पेपर में से ज़रूर देखने को मिलेंगे। और ये बहुत ही इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है कि ये तो पूछते ही पूछते हैं, है ना, मतलब कहीं ना कहीं किसी ना किसी एग्जाम में आ ही जाते हैं, तो आपको ये सारे क्वेश्चन ढंग से पता होने चाहिए। अगला क्वेश्चन, केंद्र सरकार के वित्त मंत्रालय में मुख्य आर्थिक सलाहकार कौन है? ऑप्शन है अरविंद सुब्रमण्यम, संजीव सन्याल, सुब्रमण्यम स्वामी, रघुराम राजन। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है संजीव सन्याल। ठीक है, केंद्र सरकार के वित्त मंत्रालय में मुख्य आर्थिक सलाहकार कौन है? संजीव सन्याल। अगला क्वेश्चन देखते हैं, संस्कृत के लिए 2014 के साहित्य अकादमी पुरस्कार के विजेता के रूप में किसे नामित किया गया है? ठीक है, तो ऑप्शन है रामजी ठाकुर, मिथिला प्रसाद त्रिपाठी, प्रभुनाथ द्विवेदी और रामशंकर अवस्थी। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है प्रभुनाथ द्विवेदी। ठीक है, प्रभुनाथ द्विवेदी को संस्कृत के लिए 2014 के साहित्य अकादमी पुरस्कार के विजेता के रूप में नामित किया गया है। अगला क्वेश्चन, किसने ओरछा के चतुर्भुज मंदिर का निर्माण करवाया है? ऑप्शन है सतपुड़ा राजा, बुंदेला राजपूत, राजा विक्रमादित्य और राजा भोज। तो फ्रेंड्स हमारा राइट आंसर है बुंदेला राजपूत। बुंदेला राजपूत ने ओरछा के चतुर्भुज मंदिर का निर्माण करवाया है। अगला क्वेश्चन, विंध्याचल श्रेणी में ऊंची चोटी है। ऑप्शन है बेल चोटी, मिकाई श्रेणी, केस्केड श्रेणी और गुडविल पीक, गुडविल चोटी। ठीक है फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर है गुडविल चोटी। ठीक है, विंध्याचल श्रेणी में सबसे ऊंची चोटी कौन सी है? गुडविल चोटी। तो फ्रेंड्स ये सारे क्वेश्चंस हैं जो mp gk के हैं।
ठीक है, अब तो आप ये सारे क्वेश्चंस कब कर सकते हैं? जब आपने MPGK पढ़ा हो। तो इसीलिए मैं आपसे कह रही हूँ कि आप कोई भी क्वेश्चन कुछ भी करने से पहले, मतलब आप तैयारी करने जा रहे हैं किसी भी एग्जाम के लिए व्यापम के, तो आपको सबसे पहले MPGK ख़त्म करना है। ठीक है, उसके बाद दूसरी चीज़ें पढ़नी है, आपको सबसे पहले MPGK पढ़ना है, तभी आप ये सारे क्वेश्चंस अटेम्प्ट कर पाएंगे। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय सेना के प्रमुख कौन हैं? ऑप्शन है general Vikram Singh, general Dalveer Singh, general Bipin Rawat, general Deepak Kumar Kapoor, sorry हाँ कपूर। तो फ्रेंड्स हमारा राइट आंसर है जनरल बिपिन रावत। ठीक है, भारतीय सेना के प्रमुख कौन है? जनरल बिपिन रावत। अगला क्वेश्चन देखते हैं। केंद्रीय पर्यावरण वन एवं जलवायु परिवर्तन मंत्रालय के क्लाइमेट स्मार्ट विलेज प्रोजेक्ट में मध्य प्रदेश के कितने गांव शामिल किए गए हैं? ठीक है, किसमें? क्लाइमेट स्मार्ट विलेज प्रोजेक्ट में। तो मध्य प्रदेश के कितने विलेज शामिल किए गए हैं? तो हमारा राइट आंसर है सिक्सटी, साठ। ठीक है, मध्य प्रदेश के सिक्सटी विलेज शामिल किए गए हैं किसमें? क्लाइमेट स्मार्ट विलेज प्रोजेक्ट में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत के परमाणु सक्षम मिसाइल अग्नि फिफ्थ का 2016 से परीक्षण किया गया था। ठीक है, तो क्या ऑप्शन है हमारे? मुनरो द्वीप, श्रीरंगम द्वीप, अब्दुल कलाम द्वीप, हैवलॉक द्वीप। तो फ्रेंड्स हमारा राइट आंसर है अब्दुल कलाम द्वीप। ठीक है, अब्दुल कलाम आइलैंड से किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। राष्ट्रीय प्रतीक पर निम्न में से कौन से शब्द अंकित है? तो ये भी बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है। ऑप्शन है सत्यमेव जयते, वंदे मातरम, जनगणमन और भारत माता की जय। तो फ्रेंड्स इसका आंसर आप सभी को पता होगा, सत्यमेव जयते। ठीक है, राष्ट्रीय प्रतीक पर सत्यमेव जयते शब्द अंकित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, विभाजन परिषद के अध्यक्ष कौन थे? तो ऑप्शन है Lord Mountbatten, Jawaharlal Nehru, M A Jinnah और वीपी मेनन। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है लॉर्ड माउंटबेटन। ठीक है, लॉर्ड माउंटबेटन विभाजन परिषद के अध्यक्ष थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुशासन दिवस भारत के पूर्व प्रधानमंत्री देश के जन्मदिन पर आयोजित किया जाता है। तो ऑप्शन है लाल बहादुर शास्त्री, इंदिरा गांधी, अटल बिहारी वाजपेयी और राजीव गांधी। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है अटल बिहारी वाजपेयी। ठीक है, अटल बिहारी वाजपेयी के बर्थ डेट पर क्या बनाया जाता है? सुशासन दिवस, गुड गवर्नेंस डे। तो फ्रेंड्स ये क्वेश्चन भी बहुत बार पूछा जाता है और आपको और भी चीज़ें हैं जो अटल बिहारी वाजपेयी जी के बारे में पता होनी चाहिए, जैसे ये कब बने, ठीक है, कब बने थे प्राइम मिनिस्टर, इनका डेट ऑफ बर्थ और क्या कहते हैं इनका, इनकी जो अभी डेथ हुई है तो उस बारे उसके डेट वगैरह भी आपको पता होनी चाहिए, ठीक है। इनसे रिलेटेड क्वेश्चन भी आपसे पूछे जा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। दिबांग वन्य जीव अभ्यारण्य भारत भारतीय राज्य देश में स्थित है। तो ऑप्शन है जम्मू और कश्मीर, सिक्किम, अरुणाचल प्रदेश, उड़ीसा। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है अरुणाचल प्रदेश, ठीक है। दिबांग वन्यजीव अभ्यारण्य कहाँ पर स्थित है? अरुणाचल प्रदेश में स्थित है। अगला क्वेश्चन, 1983 में जिस राष्ट्रीय पार्क को टाइगर रिजर्व घोषित किया गया था वह डैश राष्ट्रीय पार्क है, ठीक है। तो ऑप्शन है पनपाथा, संजय डुबरी, पेंच, कान्हा। तो फ्रेंड्स देखिए ये एमपीजी के हैं जिसमें नेशनल पार्क वगैरह के बारे में, तो आपको सारे नेशनल पार्क याद होने चाहिए। वो नेशनल पार्क कब बने आपको वो भी याद होना चाहिए, ठीक है। वो नेशनल पार्क कहाँ है आपको ये भी याद होना चाहिए। और एक और इम्पोर्टेंट चीज़ कि कुछ नेशनल पार्क को टाइगर रिजर्व बनाया गया है, तो किन किन नेशनल पार्क को टाइगर रिजर्व बनाया गया आपको ये पता होना चाहिए। साथ में उन किस सन में बनाया गया है, ठीक है। जैसे यहाँ पे लिखा हुआ है 1983 में किसको बनाया गया है, तो आपको उनके सन भी याद हो जाने होने चाहिए, ठीक है। तो आपको ये ऐसे छोटी-छोटी एक ही टॉपिक के अंदर जो भी छोटी-छोटी चीज़ें हैं वो सारी उस टॉपिक से रिलेटेड आपको पता होनी चाहिए, तब जाके आपका वो टॉपिक कंप्लीट होता है। ऐसा नहीं है कि हम नेशनल पार्क पढ़ रहे तो हमने सिर्फ नौ नेशनल पार्क की नौ होते हैं और हमने उन नौ के नाम याद कर लिए, नहीं, वो कब बने, ठीक है, किस जगह पर है वो, किस शहर में, और क्या उन्हें अगर कोई टाइगर रिजर्व बनाया गया है तो उन्हें किसे टाइगर रिजर्व बनाया गया है और कौन से सन में बनाया गया है, ये सारी चीज़ें भी आपको उसके बारे में पता होनी चाहिए, ठीक है फ्रेंड्स। तो 1983 में किसे बनाया गया था? 1983 में पेंच को बनाया गया था, ठीक है। 1983 में टाइगर रिजर्व बनाया गया था नेशनल पार्क पेंच को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत का राष्ट्रपति बनने योग्य व्यक्ति को इस उम्र से कम नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो मिनिमम एज क्या होती है? तो 40 इयर्स, 35 इयर्स, 60 इयर्स और 50 इयर्स। तो इसका राइट आंसर है 35 इयर्स, ठीक है। आ, कम मतलब 35 इयर्स की एज के बाद ही आप प्रेसिडेंट के लिए एलिजिबल होंगे, ठीक है। तो ये हमारा फर्स्ट शिफ्ट ख़त्म हो गया है जो 19 की डेट को फर्स्ट शिफ्ट हुआ था। अब हम जो 19 अगस्त 2017 को दूसरा शिफ्ट हुआ था 3 बजे का, उसके जीके के क्वेश्चंस देखेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं।
किस वर्ष में भारत ने पाकिस्तान के साथ युद्ध नहीं लड़ा? ठीक है, तो नहीं लड़ा ये पूछा गया है। ठीक है, तो ऑप्शन है 1950, 1965, 1947, 1971। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है 1950। ठीक है, 1950 में भारत ने पाकिस्तान के साथ युद्ध नहीं लड़ा था, जबकि 1965, 1947 और 1970, 1971 इन तीनों सनों में भारत और पाकिस्तान के बीच युद्ध हुआ था। तो आपको ये तीन सन भी याद रखने हैं। ठीक है, इसमें नहीं हुआ, आपको बेसिकली यही याद रखना है कि किन किन सन में हुआ था। ठीक है, 1965, 1947, 1971। अगला क्वेश्चन देखते हैं, भारतीय संघ में कितने राज्य हैं? बहुत बेसिक सा क्वेश्चन है, सबको पता होगा कि 29 स्टेट्स हैं हमारे इंडिया में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, किस अधिनियम ने भारत के राज्यों और क्षेत्रों की सीमाओं को व्यापक रूप से बदलकर भाषाई रेखाओं के साथ उन्हें संगठित किया? तो ऑप्शन क्या है हमारे? राज्य कर्मांतरण अधिनियम 1959, राज्य कर्मांतरण अधिनियम 1963, राज्य पुनः आरेखण अधिनियम 1957, राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है राज्य पुनर्गठन अधिनियम 1956। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 2016-17 में विजय हजारे ट्रॉफी किसने जीती? ऑप्शन है मुंबई, तमिलनाडु, बंगाल, बड़ौदा। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है तमिलनाडु। 2016-17 में विजय हजारे ट्रॉफी तमिलनाडु ने जीती थी और किसको हरा के जीती थी? तो बंगाल को हरा के जीती थी। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, 1873 में निम्नलिखित में से कौन से संगठन का आरंभ ज्योतिराव फुले ने किया था? ठीक है, ज्योतिराव फुले ने। ऑप्शन है सत्य शोधक समाज, बहुजन समाज, जस्टिस पार्टी, प्रार्थना समाज। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर क्या है? सत्य शोधक समाज। ठीक है, अब देखिए इसी से आपको कितने क्वेश्चन मिलेंगे कि ज्योतिराव फुले ने किस का, किस समाज का संगठन किया था? तो वो था सत्य शोधक समाज का। ये भी हो सकता है कि सत्य शोधक समाज का संगठन किसने किया? तो ज्योतिराव फुले ने। अब ये भी पूछ सकता है कि किस सन में किया। ठीक है, तो आपको आप ईयर भी याद रखना है कि 1873 में ज्योतिराव फुले ने सत्य शोधक समाज का संगठन आरंभ किया था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, निम्नलिखित में से किस सुपर कंप्यूटर को भारत में प्रथम विकसित हुआ माना गया है? तो ऑप्शन है सहसरा टी, सागा 220, परम युवा सेकंड और परम 8000। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है परम 8000। ठीक है, तो सुपर कंप्यूटर परम 8000 सुपर कंप्यूटर को भारत में प्रथम विकसित हुआ माना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित जिलों में कौन सा अफीम उत्पादन के लिए जाना जाता है? तो ऑप्शन है श्योपुर, मंदसौर, शिवपुरी, सीधी। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है मंदसौर। ठीक है, मंदसौर अफीम उत्पादन के लिए जाना जाता है। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। इनमें से गोवा पर शासन करने वाला अंतिम यूरोपीय देश कौन सा है? ऑप्शन है नीदरलैंड, इंग्लैंड, पुर्तगाल, फ्रांस। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है पुर्तगाल। ठीक है, पुर्तगाल गोवा पर शासन करने वाला अंतिम यूरोपीय देश था। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्राचीन समय में इनमें से कौन सा शहर प्रयाग के नाम से जाना जाता है? तो ऑप्शन है कन्नौज, जबलपुर, वाराणसी, इलाहाबाद। तो फ्रेंड्स ये सब आपको सबको पता ही होगा क्योंकि अभी रिसेंट में करंट में ये न्यूज़ काफ़ी है, क्योंकि इलाहाबाद, ठीक है, इलाहाबाद को प्रयाग के नाम से जाना जाता है क्योंकि इलाहाबाद का नाम बदल के फिर से क्या कर दिया गया है, प्रयागराज कर दिया गया है। तो अब इससे रिलेटेड क्वेश्चन भी एज अ करंट अफेयर आपसे पूछा जा सकता है। ठीक है, तो यही चीज़ याद रखिएगा आपकी, प्रयाग के नाम से किसे जाना जाता था, तो इलाहाबाद को। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बाण सागर बांध नाम इसके ऊपर से रखा गया है। जो बाण सागर बांध है उसका नाम किसके ऊपर रखा गया है? तो भानुसागर, सागर सम्राट, बाणभट्ट और वाणा राय। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है बाणभट्ट। ठीक है, बाण सागर बांध का नाम बाणभट्ट के नाम पे रखा गया है। अगला क्वेश्चन, मध्य प्रदेश उच्च न्यायालय का पहला मुख्य न्यायाधीश कौन थे? तो ऑप्शन है न्यायमूर्ति ए एम खानविलकर, न्यायमूर्ति पी वी दीक्षित, न्यायमूर्ति एम हिदायतुल्ला, न्यायमूर्ति जी पी भट्ट। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है न्यायमूर्ति एम हिदायतुल्ला। ठीक है, एम हिदायतुल्ला हमारे चीफ जस्टिस थे, पहले चीफ जस्टिस थे मध्य प्रदेश हाई कोर्ट के। तो फ्रेंड्स ये सारी चीज़ें आपको याद होनी चाहिए। क्या याद होना चाहिए? कि जो भी चीज़ पहली है, ठीक है, जो भी पहला बने हैं या फर्स्ट फीमेल है कोई, ये सारी चीज़ें आपको पता होनी चाहिए। फर्स्ट पोजीशन में कह रहे हैं, फर्स्ट सीएम कौन बने हैं, या कोई भी चीज़ फर्स्ट फाइनेंस मिनिस्टर से लेकर हर एक चीज़ आपको फर्स्ट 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 याद होनी चाहिए। ठीक है, फर्स्ट याद होने के साथ फर्स्ट फीमेल कौन सी रही है आपको वो भी याद होना चाहिए। ठीक है, ये मैंने अपने जेल पहरी के जब सीरीज़ बनाई थी तो उस बात में मैंने आपको ये सारी चीज़ें बताई है कि आपको क्या-क्या चीज़ें पढ़नी है, तो आप उसके पेपर्स ज़रूर देखिएगा। ठीक है, डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक है, उसको देखना ना भूलिएगा। ठीक है, अब आगे बढ़ते हैं और साथ ही साथ क्या स्टेट मिनिस्टर वगैरह, ठीक है, सेंट्रल मिनिस्टर, स्टेट मिनिस्टर, ये सारी चीज़ें भी इंपॉर्टेंट है। जैसे कि अभी नई गवर्नमेंट बनी है तो स्टेट मिनिस्टर ये सारी लिस्टें बदल जाएंगी, तो आपको ये सारी चीज़ें याद करनी है क्योंकि अब रिसेंट में हुई है ये चीज़ें, तो ये रिसेंटली पूछा जा सकती हैं, पूछे ही जाते हैं, मोस्टली पूछे जाते हैं स्टेट मिनिस्टर और सेंट्रल मिनिस्टर्स, ये सारी चीज़ें आपसे पूछी जाती है, तो ये सारी चीज़ें भी आपको अच्छे से पढ़नी है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 1991 के आर्थिक सुधारों के दौरान वित्त मंत्री कौन थे? ठीक है, तो ऑप्शन है मनमोहन सिंह, पीवी नरसिंह राव, आर के शनमुखम चेट्टी और आर वेंकटरमन। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है मनमोहन सिंह, ठीक है। 1991 में इकोनॉ आर्थिक सुधारों के समय में कौन थे हमारे finance minister? Manmohan Singh. Next question देखते हैं। राजतरंगिणी के लेखक कौन थे? ठीक है, तो ऑप्शन है सूरदास, शूद्रक, कलहण, कल्पक। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है कलहण, ठीक है। तो ये ये सारे जो क्वेश्चंस हैं, ये जो क्वेश्चन ये हमें previous year paper हम पढ़ते हैं तब हमें देखने को मिल जाते हैं, तब कब इनमें से कुछ उठ के आ जाए तो हमें एक तरीके की खुशी मिलती है, यार ये चीज़ मैंने पढ़ी थी और देखो ये आ गई। और मोस्टली जो लोग नहीं पढ़ के जाते हैं उनसे नहीं बनती है, ठीक है। तो इसीलिए आपको है, और previous year paper मैं आपको फिर बोल रही हूँ कि आपको जितने भी पेपर हुए हैं एक दो साल में आपको सारे previous year paper कर लीजिए। देखिए आज की डेट में सिलेक्शन लेना बहुत ही मुश्किल है क्योंकि कट ऑफ इतना हाई जाता है, तो आपको अपनी तैयारी एकदम कंप्लीट की कुछ चीज़ छूटे ना, ठीक है। आपको इतना पढ़ना ही पड़ेगा। आप ये सोचो मैं ये चीज़ छोड़ दूँ वो चीज़ छोड़ दूँ तो नहीं, अगर आपको सिलेक्शन चाहिए तो आपको ये सारी चीज़ें कंप्लीट करनी पड़ेगी, ठीक है। तो mp gk ख़त्म करिए, स्टेट मिनिस्टर ये सारी चीज़ें ख़त्म करिए, previous year paper ख़त्म करिए और करंट में जो चल रहा है उस चीज़ का ध्यान रखिए। तो ये सारी चीज़ें आपको सिलेक्शन की और ले जाएंगी, ठीक है। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। लोकसभा का पूरा कार्यकाल डैश का होता है। तो ऑप्शन है six years, five years, seven years and eight years. तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है फाइव इयर्स, ठीक है। लोक full term of Lok Sabha is five years. Lok Sabha का पूरा कार्यकाल पाँच साल का होता है। अगला क्वेश्चन देखते हैं। फोर्ट विलियम कोलकाता में डैश नदी के किनारे स्थित है। तो ऑप्शन है हुगली, यमुना, ब्रह्मपुत्र, गंगा। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है हुगली, ठीक है। तो क्या हुगली रिवर कहाँ है? कोलकाता में। आपको ये चीज़ भी पता होनी चाहिए। फोर्ट विलियम कहाँ है? कोलकाता में, ये चीज़ भी पता होनी चाहिए। और फोर्ट विलियम जो कलकत्ता में है वो किस रिवर के किनारे है? तो वो हुगली रिवर के किनारे है, ठीक है। तो आप इन क्वेश्चन से ऐसे छोटे जो क्वेश्चन आया है उनको भी अच्छे से ध्यान से पढ़ा करें कि ऐसा ना हो कि आने वाले पेपरों में वो ही वो क्वेश्चन बना के दे दे, ठीक है, उससे रिलेटेड ही। तो ऐसे पूरा कंप्लीटली आपको पढ़ना है कि बस ऐसे नहीं पढ़ लेना है फोर्ट विलियम हुगली किनारे पे, नहीं, कोलकाता में है, आपको ये सारी चीज़ें भी पता होनी चाहिए। नेक्स्ट क्वेश्चन, सिविल अवज्ञा आंदोलन, सिविल डिसओबीडियंस मूवमेंट कब शुरू किया गया था? तो ऑप्शन है 1942, 1914, 1928, 1930। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है 1930। तो देखिए ये हिस्ट्री वगैरह के बहुत बेसिक से क्वेश्चन हैं जो वो पूछते हैं, जो हर बार वो रिपीट करते रहते हैं। आपसे ऐसा कुछ नहीं पूछेंगे कि यार ये चीज़ कब हुई थी, क्या हुई थी। आपने कहीं ना कहीं उसका नाम सुना होगा, कहीं ना कहीं उस चीज़ को पढ़ा होगा, वो वही रिलेटेड क्वेश्चन आपको देते हैं, ठीक है। बहुत बेसिक से क्वेश्चन देते हैं जीएस से वो। तो कब हुआ था स्टार्ट? 1930 में स्टार्ट हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सिखों के नवे गुरु थे, कौन थे? गुरु अर्जुन देव, गुरु गोविंद सिंह, गुरु अमरदास, गुरु तेग बहादुर। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है गुरु तेग बहादुर। तो देखिए अभी नवे गुरु पूछा है, क्या पता वो पांचवें गुरु पूछ लेते हैं आपसे। तो क्या याद करना है आपको, पूरे दसों गुरु की लिस्ट याद करनी है कि पहले कौन थे, दूसरे कौन थे, ऐसे दस नंबर तक जो गुरु थे आपको वो सब याद होना चाहिए। ये नवे पूछे, क्या पता आपके पेपर में पूछ ले कि सातवें गुरु कौन थे, ठीक है, दूसरे गुरु कौन थे, तो ये चीज़ आपको याद करनी है। previous year paper हम इसीलिए पढ़ते हैं कि हम उसके टॉपिक देखें कि किन किन चीज़ों से क्वेश्चन आते हैं, उस पर पूरा पढ़े। कि ऐसे ही नहीं कि हम previous year paper पढ़ रहे हैं तो हमने इसमें नवे गुरु का क्वेश्चन देखा तो हमने याद कर लिया भाई नवे गुरु तो तेग बहादुर थे, नहीं, इसे हमने देखा कि हाँ पेपर में हमने देखा भाई सिखों के गुरुओं के बारे में पूछा था तो हमने वो दस की दस, दस के दस गुरुओं के नाम याद कर लिए, ठीक है। इस तरीके से हमें स्टडी करनी है, इस तरीके से हमें हमारी प्रिपरेशन करनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंचान एशियन खेल 2014 में भारत द्वारा जीते गए स्वर्ण पदकों की संख्या है, ठीक है, तो ऑप्शन है 12, 10, 11, 9। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है 11, ठीक है। कितने गोल्ड मेडल्स जीते थे? 11 गोल्ड मेडल्स इंडिया ने जीते थे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, उमा भारती के बाद कौन मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री बने? ठीक है, तो देखिए आपको मुख्यमंत्री की लिस्ट याद होनी चाहिए, ठीक है, थोड़ा मुश्किल है लेकिन आप दो तीन बार पढ़ेंगे तो आपको याद हो जाएगी कि कौन से मुख्यमंत्री कब बने हैं और किसके बाद कौन बना है। कब बने हैं तो मोस्टली जो रिसेंट में होते हैं उन्हीं के, जैसे अभी जो पेपर हुए थे ग्रुप फोर वगैरह के, उसमें शिवराज सिंह चौहान जी के लिए पूछा गया था कि वो कब पहली बार मुख्यमंत्री बने थे, ठीक है, मध्य प्रदेश के। तो आपको एटलीस्ट लिस्ट तो याद होना चाहिए कि किसके बाद कौन मुख्यमंत्री बना है। तो जैसे अभी यहाँ क्वेश्चन पूछ लिया है कि उमा भारती के बाद कौन मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री बने थे, तो वो बने थे बाबूलाल गौर।
तो हो सकता है ऐसा आपसे बाद में पूछ और किसी के लिए भी पूछ लिया जाए कि इनके बाद कौन मुख्यमंत्री बने थे, तो आपको मुख्यमंत्री की लिस्ट भी याद होनी चाहिए। आपको prime minister, president, vice president, इन सब की लिस्ट याद होनी चाहिए। ठीक है, अगला क्वेश्चन देखते हैं। भौगोलिक रूप से भारत का सबसे छोटा राज्य है। तो फ्रेंड्स ऑप्शन है सिक्किम, गोवा, असम, केरल। तो इसका राइट आंसर है गोवा। ठीक है, भौगोलिक रूप से भारत का सबसे छोटा राज्य कौन सा है? गोवा। भारत का दसवां प्रधानमंत्री जो मध्य प्रदेश में पैदा हुआ, जिसका जन्मदिन अब गुड गवर्नेंस डे के रूप में मनाया जाता है। ऑप्शन है अर्जुन सिंह, चंद्रशेखर, अटल बिहारी वाजपेयी, शंकर दयाल शर्मा। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है अटल बिहारी वाजपेयी। ठीक है फ्रेंड्स, भारत का दसवां प्रधानमंत्री जो मध्य प्रदेश में पैदा हुआ था तो कौन है? अटल बिहारी वाजपेयी। और इन्हीं के उसमें गुड गवर्नेंस डे बनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, ऊटी और कोडाई कनाल जैसी पहाड़ी स्थानों पर आप भारत के किस राज्य में आएंगे? ऑप्शन है तमिलनाडु, कर्नाटक, केरल, महाराष्ट्र। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है तमिलनाडु। नेक्स्ट क्वेश्चन, गुजरात के मुख्यमंत्री कौन है? ऑप्शन है नितिन पटेल, अमित शाह, आनंदीबेन पटेल और विजय रूपानी। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है विजय रूपानी। गुजरात के मुख्यमंत्री कौन है? विजय रूपानी। नेक्स्ट क्वेश्चन, गौतम बुद्ध का जन्म यहाँ हुआ था। तो ऑप्शन है गया, लुम्बिनी, कपिलवस्तु, सारनाथ। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है लुम्बिनी। ठीक है, गौतम बुद्ध का जन्म कहाँ हुआ था? लुम्बिनी में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2016 में निम्नलिखित में से कौन सी अंतर महाद्वीपीय बैलिस्टिक मिसाइल का 5000 किलोमीटर से अधिक की परास पर सफलतापूर्वक परीक्षण किया गया था? ऑप्शन है पृथ्वी सेवन, पृथ्वी फिफ्थ, अग्नि सेवेंथ और अग्नि फिफ्थ। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है अग्नि फिफ्थ। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, किस उच्च न्यायालय ने हाल ही में सप्ताह में एक बार शैक्षणिक स्थानों में वंदे मातरम को गाना अनिवार्य करने का आदेश जारी किया था? तो ऑप्शन है पंजाब और हरियाणा उच्च न्यायालय, मद्रास उच्च न्यायालय, दिल्ली उच्च न्यायालय, इलाहाबाद उच्च न्यायालय। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है मद्रास उच्च न्यायालय। ठीक है, मद्रास उच्च न्यायालय में हाल ही में सप्ताह में एक बार शैक्षणिक संस्थानों में वंदे मातरम को गाना अनिवार्य करने का आदेश जारी किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय नौसेना का सेवा में एकमात्र सक्रिय विमान वाहक कौन सा है? ऑप्शन है INS Kolkata, INS Vikrant, INS Vikramaditya, INS Virat. तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है आईएनएस विक्रमादित्य। ठीक है, भारतीय नौसेना का सेवा में एकमात्र सक्रिय विमान वाहक कौन सा है? INS Vikramaditya. Next question, Narmada नदी का उद्गम स्थान कहाँ है? ऑप्शन है अमरकंटक, शहडोल, भेदाघाट और खजुराहो। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है अमरकंटक। नर्मदा नदी का उद्गम स्थान कहाँ है? अमरकंटक में। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत ने अपना पहला क्रिकेट विश्व कप कब जीता? ऑप्शन है 1983, 1984, 1982, 1981। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है 1983। ठीक है, भारत ने अपना पहला क्रिकेट विश्व कप कब जीता था? 1983 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, जाकिर हुसैन किस प्रसिद्ध तबला वादक के पुत्र है? ऑप्शन है अमजद अली खान, अमजद जमाल, अल्लाह राखा, अली शा, शाहिद मोहम्मद। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है अल्लाह राखा। ठीक है, जाकिर हुसैन अल्लाह राखा प्रसिद्ध तबला वादक के पुत्र है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उदयगिरी और खंडागिरी गुफाएं कहाँ स्थित है? ऑप्शन है कर्नाटक, उड़ीसा, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है उड़ीसा। उदयगिरी और खंडागिरी गुफाएं उड़ीसा में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, जबलपुर जो कि एक महत्वपूर्ण शहर है देश के क्षेत्र के अंतर्गत आता है। ऑप्शन है बुंदेलखंड, महाकौशल, मालवा, छोटा नागपुर। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है महाकौशल। ठीक है, जबलपुर जो कि एक महत्वपूर्ण शहर है वो किस क्षेत्र के अंतर्गत आता है? महाकौशल। नेक्स्ट क्वेश्चन, अंतरिक्ष में जाने वाला पहला भारतीय कौन था? ऑप्शन है सुनीता विलियम्स, राकेश शर्मा, रवीश मल्होत्रा, कल्पना चावला। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है राकेश शर्मा। ठीक है, अंतरिक्ष में जाने वाला पहला भारतीय कौन था? राकेश शर्मा। और पहली फीमेल कौन थी? तो वो थी कल्पना चावला। ठीक है, फर्स्ट फीमेल पूछे अगर अंतरिक्ष में पहले जाने, पहली महिला जो अंतरिक्ष में गई थी भारतीय महिला, तो वो है कल्पना चावला। नेक्स्ट क्वेश्चन, भूदान आंदोलन के प्रवर्तक कौन थे? ऑप्शन है इंदिरा गांधी, महात्मा गांधी, जयप्रकाश नारायण, विनोबा भावे। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है विनोबा भावे। भूदान आंदोलन के प्रवर्तक कौन थे? विनोबा भावे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के द्वितीय राष्ट्रपति कौन थे? ऑप्शन है Zakir Hussain, S Radhakrishnan, R Venkataraman, S D Sharma. तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है एस राधाकृष्णन। भारत के द्वितीय राष्ट्रपति कौन थे? S Radhakrishnan. Next question, discovery of India किसने लिखी थी? तो ऑप्शन है बाल गंगाधर तिलक, जवाहरलाल नेहरू, महात्मा गांधी, एपीजे अब्दुल कलाम। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है जवाहरलाल नेहरू। डिस्कवरी ऑफ इंडिया किसने लिखी थी? जवाहरलाल नेहरू ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस प्रसिद्ध संस्थान के कुलपति ने हाल ही में राष्ट्रवाद को बढ़ावा देने के लिए परिसर में एक टैंक को प्रस्तुत करने का प्रस्ताव दिया था? ऑप्शन है सेंट स्टीफन, जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय, दिल्ली प्रौद्योगिकी विश्वविद्यालय और मिरांडा हाउस। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय। ठीक है फ्रेंड्स, जवाहरलाल नेहरू विश्वविद्यालय ने प्रस्ताव दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, गुलाब सागर बांध किस जिला में है? ऑप्शन है बंजार जिला, शाहपुरा, चंबल घाटी, सीधी जिला। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है सीधी जिला। ठीक है, गुलाब सागर बांध सीधी जिला में है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंदौर स्थित हवाई अड्डे का नाम डैश है। ऑप्शन है देवी अहिल्याबाई होलकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, राजा सिंधिया अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, राजा भोज अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा, धना अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है देवी अहिल्याबाई होलकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। ठीक है, इंदौर स्थित हवाई अड्डे का क्या नाम है? देवी अहिल्याबाई होलकर अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डा। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो फ्रेंड्स यहीं पे हमारी फर्स्ट शिफ्ट खत्म होती है। अब हम सेकंड शिफ्ट देखेंगे जो दोपहर तीन बजे हुई थी। ठीक है, आ, आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने फ्रेंड्स हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। साथ ही में हमारा फेसबुक पेज भी है फ्रेंड्स, उसकी लिंक डिस्क्रिप्शन में दी गई है, तो वहाँ से जाके आप फेसबुक पेज को भी ज़रूर लाइक कीजिएगा। तो चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन। नसीर अमीनुद्दीन डागर एक विख्यात डैश थे। ऑप्शन है उर्दू शायर, पेंटर, कव्वाली गायक और ध्रुपद गायक। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है ध्रुपद गायक। ठीक है, नसीर अमीनुद्दीन डागर एक विख्यात ध्रुपद गायक थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से भारत के किस शहर में प्रथम मेट्रो रेल का परिचालन किया गया था? ऑप्शन है चेन्नई, कोलकाता, नागपुर, दिल्ली। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है कोलकाता। ठीक है, निम्नलिखित में से भारत के मतलब कोलकाता में प्रथम मेट्रो रेल का परिचालन किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश भर में परिवार न्यायालय की स्थापना के लिए किस वर्ष में परिवार न्यायालय अधिनियम बनाया गया था? ऑप्शन है 1992, 1989, 1984, 1990। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है 1984। 1984 में देश भर में परिवार न्यायालय की स्थापना आ, मतलब अधिनियम लाया गया था, ठीक है, 1984 में। नेक्स्ट क्वेश्चन, सामान्यतः किन्हें आधुनिक हिंदी साहित्य के पिता कहा जाता है? Father of modern Hindi literature. Option है आर के नारायण, हरिवंश राय बच्चन, भारतेंदु हरिश्चंद्र और प्रेमचंद। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है भारतेंदु हरिश्चंद्र, ठीक है। भारतेंदु हरिश्चंद्र को father of modern Hindi literature, आधुनिक हिंदी साहित्य के पिता कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान के जनक के रूप में किसे जाना जाता है? ऑप्शन है राजेंद्र प्रसाद, बी आर अंबेडकर, महादेव गोविंद रानाडे, गोपाल कृष्ण गोखले। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है B R Ambedkar. Father of Indian constitution किसे कहा जाता है? बी आर अंबेडकर जी को। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का प्रथम परमाणु ऊर्जा केंद्र कौन सा है? ऑप्शन है काकरापार परमाणु ऊर्जा केंद्र, मद्रास परमाणु ऊर्जा स्टेशन, राजस्थान परमाणु ऊर्जा स्टेशन, तारापुर शक्ति केंद्र। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है तारापुर शक्ति केंद्र। भारत का प्रथम परमाणु ऊर्जा केंद्र कौन सा है? तारापुर शक्ति केंद्र। नेक्स्ट क्वेश्चन, कुष्ठ रोगियों के मध्य कौन सा भारतीय सामाजिक कार्यकर्ता अपने कार्य के लिए प्रसिद्ध है? ऑप्शन है धोंडो केशव कर्वे, बाबा आमटे, राम मनोहर लोहिया और विनोबा भावे। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है बाबा आमटे, ठीक है फ्रेंड्स। कुष्ठ रोगियों के मध्य बाबा आमटे सामाजिक कार्यकर्ता अपने कार्य के लिए प्रसिद्ध है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के किस संघ राज्य क्षेत्र में लिंग अनुपात सबसे कम है? ऑप्शन है लक्षद्वीप, दादर एवं नागर हवेली, अंडमान एंड निकोबार द्वीप समूह, दमन एंड दीप। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है दमन एंड दीव, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा आंध्र प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है? ऑप्शन है कथकली, भरतनाट्यम, ओडिसी, कुचिपुड़ी। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है कुचिपुड़ी, ठीक है। कुचिपुड़ी आंध्र प्रदेश का शास्त्रीय नृत्य है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मलखम के विकास एवं संवर्धन में योगदान देने के लिए निम्नलिखित में से कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? ऑप्शन है विश्वामित्र पुरस्कार, विक्रम पुरस्कार, प्रभात जोशी पुरस्कार, एकलव्य पुरस्कार। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है प्रभाष जोशी पुरस्कार। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक प्रदेश के राज्यपाल का कार्यकाल कितने वर्ष का होता है? ऑप्शन है 65 वर्ष की आयु तक, 60 वर्ष की आयु आयु तक और पाँच वर्ष, चार वर्ष। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है पाँच वर्ष। ठीक है, कितने वर्षों का होता है एक प्रदेश के राज्यपाल का कार्यकाल? पाँच वर्ष तक का होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शांति निकेतन की स्थापना किन्होंने की? ऑप्शन है मानवेंद्र नाथ रॉय, रविन्द्रनाथ टैगोर, राजा राम मोहन रॉय, देवेंद्र नाथ टैगोर। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है रविन्द्रनाथ टैगोर। शांति निकेतन की स्थापना किसने की थी? रविन्द्रनाथ टैगोर ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा चुनाव में उम्मीदवार बनने के लिए अनिवार्य आयु कम से कम डैश है। तो ऑप्शन है तीस वर्ष, पैंतीस वर्ष, पच्चीस वर्ष, इक्कीस वर्ष। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है पच्चीस वर्ष। ठीक है, मिनिमम एज कितनी है लोकसभा चुनाव के लिए? पच्चीस वर्ष। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश के सबसे छोटे जिले में से एक है। ऑप्शन है राजगढ़, धार, रीवा, रतलाम। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है राजगढ़। ठीक है, मध्य प्रदेश के सबसे छोटे जिलों में से एक कौन सा है? Rajgarh. Next question, bauxite aluminium का एक अयस्क है, यह इनमें प्रचुर मात्रा में पाया जाता है। ऑप्शन है कटनी खदान में, पन्ना खदान में, बस्तर खदान में, दुर्ग खदान में। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है कटनी खदान में। बॉक्साइट कहाँ, बॉक्साइट कहाँ पाया जाता था? कटनी खदान में। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किन्होंने भारत के उपराष्ट्रपति का पद नहीं संभाला है? तो इनमें से कौन नहीं रहे हैं उपराष्ट्रपति? तो ऑप्शन है doctor Zakir Hussain, doctor S Radhakrishnan, doctor Rajendra Prasad, Bhairon Singh Shekhawat. तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। ये कभी भी वाइस प्रेसिडेंट नहीं रहे क्योंकि ये अपने फर्स्ट प्रेसिडेंट थे। ठीक है, तो ये वाइस प्रेसिडेंट नहीं रहे हैं कभी। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किसने बंगाल की रॉयल एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना की थी? ऑप्शन है William Jones, Lord Cornwallis, John Shore और वॉरेन हेस्टिंग्स। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है विलियम्स जॉन्स। ठीक है, विलियम जॉन्स ने बंगाल की रॉयल एशियाटिक सोसाइटी की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय वायुसेना में एयर मार्शल के पद तक पहुंचने वाली प्रथम भारतीय महिला डैश है। ऑप्शन है पुनीता अरोड़ा, अंजलि भागवत, बुला चौधरी और पद्मा बंदोपाध्याय। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है पद्मा बंदोपाध्याय। ठीक है, भारतीय वायुसेना में एयर मार्शल के पद तक पहुंचने वाली प्रथम महिला कौन थी? भारतीय महिला पद्मा बंदोपाध्याय। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के किस प्रदेश में संत कबीर नगर एवं संत रविदास नगर जिले हैं? ऑप्शन है अरुणाचल प्रदेश, उत्तर प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है उत्तर प्रदेश। ठीक है, भारत में उत्तर प्रदेश में संत कबीर नगर एवं संत रविदास नगर जिले हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस प्रदेश में केवल चार जिले उत्तर, दक्षिण, पूर्व, पश्चिम है? ऑप्शन है मणिपुर, सिक्किम, झारखंड, उड़ीसा। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है सिक्किम। सिक्किम में केवल चार जिले हैं, कौन कौन से? South, north, south, east, west. ठीक है फ्रेंड्स, अगला क्वेश्चन। तो फ्रेंड्स शोधक कारखाना स्थित है। ऑप्शन है सिक्किम, उत्तर प्रदेश, बिहार, असम। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है असम। ठीक है, असम में दिग्बोई तेल शोधक कारखाना स्थित है और ये कब स्थापित किया गया था? तो 1901 में स्थापित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, लोकसभा का उपाध्यक्ष कौन है? ऑप्शन है सुमित्रा महाजन, तंबी दुर्रई, मुख्तार अब्बास नकवी, पीजे कुरियन। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है थम्बी दुर्रई। ठीक है, लोकसभा का उपाध्यक्ष कौन है? थम्बी दुर्रई। नेक्स्ट क्वेश्चन, कृषि और किसान कल्याण के केंद्रीय मंत्री कौन है? ऑप्शन है चौधरी बीरेंद्र सिंह, थावर चंद्र गहलोत, राधा मोहन सिंह, हरसिमरत कौर बादल। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है राधा मोहन सिंह। कृषि और किसान कल्याण के केंद्रीय मंत्री राधा मोहन सिंह है। नेक्स्ट क्वेश्चन, फरवरी 2016 में आयोजित बारहवें दक्षिण एशियाई खेलों में भारत ने कितने स्वर्ण पदक जीते हैं? तो ऑप्शन है 200, 156, 188, 96। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है 188। तो ठीक है फ्रेंड्स, अभी ये एक करंट अफेयर के तौर पे क्वेश्चन था। तो अब आप जो पेपर देंगे तो 2018 और 2017 इसके पास पास जितने भी गेम्स हुए हैं वो गेम्स आपके इंफॉर्मेशन आप सारी रखिएगा। ठीक है कि कितने गोल्ड मेडल जीते, कितने सिल्वर जीते, क्या क्या हुआ, ये सारी इन्फॉर्मेशन आप रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, खेल में उत्कृष्टता के लिए कौन सा पुरस्कार दिया जाता है? ऑप्शन है अर्जुन, इनमें से कोई नहीं, ज्ञानपीठ और जमुनालाल बजाज। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है अर्जुन अवार्ड। ठीक है, खेल में उत्कृष्टता के लिए अर्जुन पुरस्कार दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस क्रिकेट खिलाड़ी ने C E A T cricket rating पुरस्कार 2017 में अंतर्राष्ट्रीय क्रिकेट ऑफ द ईयर जीता? ऑप्शन है विराट कोहली, आर अश्विन, शिखर धवन और एम एस धोनी। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है शिखर धवन। ठीक है, शिखर धवन ने जीता था। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस परियोजना ने वास्तुकला के लिए प्रदत्त आगा खान पुरस्कार जीता है? ऑप्शन है अपनी जमीन अपनी छत, Aranya community housing Indore, MP housing guarantee योजना, अटल आश्रय योजना। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है अरण्य कम्युनिटी हाउसिंग इंदौर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, किस राज्य को सार्वजनिक मामलों के सूचकांक 2017 में प्रथम स्थान दिया गया है? ऑप्शन है तमिलनाडु, कर्नाटक, केरल, महाराष्ट्र। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है केरल। ठीक है, केरल को दिया गया है प्रथम स्थान। नेक्स्ट क्वेश्चन, बंजार नदी परियोजना देश घाटी में है। ऑप्शन है नर्मदा, यमुना, चंबल, गंगा। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है नर्मदा। बंजार नदी परियोजना नर्मदा घाटी में है। Next question, Nek Chand rock garden कहाँ स्थित है? ऑप्शन है चंडीगढ़, जमशेदपुर, रांची, दार्जिलिंग। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है चंडीगढ़। ठीक है, नेकचंद रॉक गार्डन कहाँ स्थित है? चंडीगढ़ में। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश सरकार का नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा विभाग डैश वर्ष में स्थापित किया गया था। ऑप्शन है 2015, 2016, 2010, 2014। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है 2010। ठीक है, मध्य प्रदेश सरकार का नवीन एवं नवीकरणीय ऊर्जा विभाग 2010 में स्थापित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, विश्वामित्र पुरस्कार किसे दिया जाता है? ऑप्शन है शारीरिक प्रशिक्षक, खिलाड़ी, क्रीड़ा प्रशासक और कोच। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है कोच को। ठीक है, विश्वामित्र पुरस्कार कोच को दिया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शब्द एशेज इससे संबंधित है। ऑप्शन है क्रिकेट, हॉकी, फुटबॉल, तैराकी। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है क्रिकेट। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत की पहली पानी के नीचे की रेल सुरंग डैश को डैश से जोड़ती है। तो ऑप्शन है चेन्नई को विशाखापट्टनम से, नवी मुंबई को मुंबई से, हावड़ा को कोलकाता से, इलाहाबाद को लखनऊ से। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है हावड़ा को कोलकाता से। ठीक है, भारत की पहली पानी के नीचे की रेल सुरंग हावड़ा को कोलकाता से जोड़ती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नोबेल पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय कौन थे? ऑप्शन है रविन्द्रनाथ टैगोर, सीवी रमन, अमर्त्य सेन, कैलाश सत्यार्थी। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है रविन्द्रनाथ टैगोर। नोबेल पुरस्कार जीतने वाले पहले भारतीय रविन्द्रनाथ टैगोर थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के फोर्टीन राष्ट्रपति किसे चुना गया था? तो ऑप्शन है प्रणब मुखर्जी, वेंकैया नायडू, रामनाथ कोविंद, मीरा कुमार। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है रामनाथ कोविंद। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2017 में भारत की 68वीं गणतंत्र दिवस परेड के मुख्य अतिथि कौन थे? ऑप्शन है Barack Obama, Shinzo Abe, Sheikh Mohammed bin Salman, Sheikh Mohammed bin Zayed Al Nahyan. तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है Sheikh Mohammed bin Salman. Next question, Ustad Bismillah Khan इससे संबंधित है। ऑप्शन है सितार, शहनाई, तबला, सरोद। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है शहनाई। उस्ताद बिस्मिल्लाह खान शहनाई से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, देश भारत में बनाया गया सबसे बड़ा कोलकाता क्लास विनाशकारी जहाज है। तो ऑप्शन है INS Kolkata, INS Vikrant, INS Vikramaditya, INS Chennai. तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है आईएनएस चेन्नई। ठीक है, आईएनएस चेन्नई भारत में बनाया गया सबसे बड़ा कोलकाता क्लास विनाशकारी जहाज है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यूनेस्को के अनुसार विरासत स्थलों में से एक देश है। तो कौन सा है? उज्जैन में केदारनाथ मंदिर, भोजपुर, मांडू में जहाज महल और खजुराहो स्मारक। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है खजुराहो स्मारक। ठीक है, यूनेस्को के अनुसार विरासत स्थलों में से एक कौन सा है? खजुराहो स्मारक। नेक्स्ट क्वेश्चन, तो फ्रेंड्स हमारी 24 अगस्त की फर्स्ट शिफ्ट यहीं ख़त्म होती है। अब हम देखेंगे 24 अगस्त की सेकंड शिफ्ट। आगे बढ़ने से पहले अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है फ्रेंड्स तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। तो चलिए देखते हैं 24 अगस्त की सेकंड शिफ्ट का पहला क्वेश्चन।
सुशासन दिवस देश के जन्मदिन पर मनाया जाता है। ऑप्शन है नरेंद्र मोदी, अटल बिहारी वाजपेयी, जवाहरलाल नेहरू, सर्वपल्ली राधाकृष्णन। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है अटल बिहारी वाजपेयी। सुशासन दिवस अटल बिहारी वाजपेयी जी के जन्मदिन पर मनाया जाता है। कब मनाया जाता है? 25 दिसंबर। ठीक है फ्रेंड्स, 25 दिसंबर को सुशासन दिवस मनाया जाता है। किसके जन्मदिन पर? अटल बिहारी वाजपेयी जी के जन्मदिन पर। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय हथकरघा दिवस कब मनाया जाता है? Handloom day, national handloom day. Option है 4 अगस्त, 7 अगस्त, 1 अगस्त, 6 अगस्त। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है 7 अगस्त। ठीक है, राष्ट्रीय हथकरघा दिवस 7 अगस्त को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, गोवा के वर्तमान मुख्यमंत्री डैश हैं। ऑप्शन है लक्ष्मीकांत पारसेकर, दिगंबर कामात, मनोहर पर्रिकर, देवेंद्र फडणवीस। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है मनोहर पर्रिकर। ठीक है, गोवा के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है? मनोहर पर्रिकर। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से मध्य प्रदेश सरकार द्वारा दिया जाने वाला पुरस्कार कौन सा है? ऑप्शन है विक्रम पुरस्कार, लक्ष्मण पुरस्कार, द्रोणाचार्य पुरस्कार, अर्जुन पुरस्कार। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है विक्रम पुरस्कार। ठीक है, विक्रम पुरस्कार मध्य प्रदेश सरकार द्वारा दिए जाने वाला पुरस्कार है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न में से किस संघ शासित प्रदेश में एक मुख्यमंत्री है? ऑप्शन है दादरा एवं नागर हवेली, अंडमान एंड निकोबार आइलैंड, पुडुचेरी और चंडीगढ़। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है पुडुचेरी। ठीक है, पुडुचेरी संघ शासित प्रदेश में एक मुख्यमंत्री है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में सबसे लंबी उपनदी कौन सी है? ऑप्शन है ब्यास, गंगा, रवि, यमुना। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है यमुना। भारत में सबसे लंबी उपनदी कौन सी है? यमुना। नेक्स्ट क्वेश्चन, सुप्रीम कोर्ट द्वारा अदालत की अवमानना के लिए दोषी ठहराया जाने वाला उच्च न्यायालय का पहला न्यायाधीश डैश बन गया। ऑप्शन है justice C S Karnan, justice Gautam Patel, न्यायमूर्ति पी दिनाकरन और जस्टिस कानेडे। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है जस्टिस सी एस कर्णन। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, डैश मध्य प्रदेश का राजकीय पशु है। ऑप्शन है सांभर, भारतीय गौर, बारहसिंगा, काकड़। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है बारहसिंगा। ठीक है, बारहसिंगा मध्य प्रदेश का राजकीय पशु है। नेक्स्ट क्वेश्चन, असहयोग आंदोलन को देश के कारण रोक दिया गया था। ऑप्शन है गांधी इरविन संधि, जलियांवाला बाग त्रासदी, पूना संधि और चौरी चौरा घटना। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है चौरी चौरा घटना। ठीक है, असहयोग आंदोलन नॉन कॉपरेशन मूवमेंट को किसके द्वारा रोक दिया गया था, तो किसके कारण रोक दिया गया था? तो चौरी चौरा इंसिडेंट के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, हमारे राष्ट्रीय झंडे के रंग किस क्रम में है? तो ऑप्शन है भारतीय हरा, सफ़ेद और भारतीय केसर, भारतीय केसर, भारतीय हरा और सफ़ेद, भारतीय केसर, सफ़ेद और भारतीय हरा, सफ़ेद, भारतीय हरा और भारतीय केसर। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है, आप सभी को पता होगा, भारतीय केसर, सफ़ेद और भारतीय हरा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत का पहला पैरा एथलीट कौन है जिसे खेल रत्न से सम्मानित किया जाएगा? ऑप्शन है मारीपन्ना थांगवेलु, दीपा मलिक, अमित कुमार सरोहा, देवेंद्र झा झाझरिया। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है देवेंद्र झाझरिया। ठीक है, भारत का पहला पैरा एथलीट जिसे भारत जिसे खेल रत्न से सम्मानित किया जाएगा उस कौन है? देवेंद्र झाझरिया। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के 45 मुख्य न्यायाधीश के रूप में जीतने के लिए किसकी सिफारिश जस्टिस जे एस खेहार द्वारा की गई है? ऑप्शन है justice Deepak Mishra, justice Ranjan Gogoi, justice D Y Chandrachud और जस्टिस यू यू ललित। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है जस्टिस दीपक मिश्रा। ठीक है फ्रेंड, जस्टिस दीपक मिश्रा के लिए सिफारिश करी थी किसने? जे एस खेहार ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, टाटा सन्स के अध्यक्ष कौन है? ऑप्शन है विशाल सिक्का, रतन टाटा, साइरस मिस्त्री और एन चंद्रशेखरन। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है एन चंद्रशेखरन। ठीक है, टाटा सन्स के अध्यक्ष कौन है? N Chandrasekaran. नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से किस राज्य ने ज्ञानदूत एक ई शासन परियोजना का प्रारंभ किया था? ऑप्शन है असम, महाराष्ट्र, मध्य प्रदेश, बिहार। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है मध्य प्रदेश। ठीक है, मध्य प्रदेश ने ज्ञानदूत एक ई शासन परियोजना का प्रारंभ किया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, कानून और न्याय के केंद्रीय मंत्री कौन है? ऑप्शन है निर्मला सीतारमण, जितेंद्र सिंह, चौधरी बीरेन्द्र सिंह, रविशंकर प्रसाद। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है रविशंकर प्रसाद। कानून और न्याय के केंद्रीय मंत्री कौन है? रविशंकर प्रसाद। नेक्स्ट क्वेश्चन, कोलकाता में ईडन गार्डन एक डैश स्टेडियम है। ऑप्शन है गोल्फ, पोलो, क्रिकेट, हॉकी। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है क्रिकेट। ठीक है, कोलकाता में ईडन गार्डन एक क्रिकेट स्टेडियम है। ठीक है, तो ईडन गार्डन कहाँ पे है? कोलकाता में। ठीक है, ये क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है, तो आप याद रखिएगा कि ईडन गार्डन क्या कहाँ है? कोलकाता में है और वो काय का स्टेडियम है? क्रिकेट का स्टेडियम है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राजवाड़ा महल डैश में स्थित है। ऑप्शन है ग्वालियर, उज्जैन, रतलाम, इंदौर। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है इंदौर। नेक्स्ट क्वेश्चन, एक सरकारी बैंक नोट मुद्रणालय मध्य प्रदेश के किस स्थान पर स्थित है? ऑप्शन है झाबुआ, जबलपुर, देवास, रेवा। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है देवास। ठीक है, बैंक नोट प्रेस कहाँ है? देवास में है, मध्य प्रदेश में। नेक्स्ट क्वेश्चन, अभिनव भारत की स्थापना किसने की थी? ऑप्शन है तारकनाथ बोस, रास बिहारी बोस, चंद्रशेखर आजाद, वी डी सावरकर। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है वी डी सावरकर। वी डी सावरकर ने अभिनव भारत की स्थापना की थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, अर्थशास्त्र के लेखक थे? ऑप्शन है कालिदास, भवभूति, कौटिल्य, उपरोक्त में से कोई नहीं। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है कौटिल्य। अर्थशास्त्र के लेखक कौन थे? कौटिल्य। नेक्स्ट क्वेश्चन, हीराकुंड बांध किस नदी पर निर्मित है? ऑप्शन है कृष्णा, महानदी, कावेरी, नर्मदा। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है महानदी। हीराकुंड डैम महानदी पर स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कितने आईएनसी के ऐतिहासिक लाहौर सत्र की अध्यक्षता की? ऑप्शन है जवाहरलाल नेहरू, मोतीलाल नेहरू, गांधी जी, मोहम्मद अली जिन्ना। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है जवाहरलाल नेहरू। ठीक है, आईएनसी के लाहौर सेशन की ऐतिहासिक लाहौर सत्र की अध्यक्षता किसने की? जवाहरलाल नेहरू ने। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में किस राज्य में सबसे कम जनसंख्या है? ऑप्शन है मिजोरम, सिक्किम, मेघालय, त्रिपुरा। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है सिक्किम। ठीक है, भारत में सिक्किम राज्य में सबसे कम जनसंख्या है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कौन सा शहर सन 1772 से 1912 तक भारत की राजधानी था? ऑप्शन है कलकत्ता, दौलताबाद, दिल्ली, बॉम्बे। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है कलकत्ता। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्न नदियों में से कौन सी सतपुड़ा और विंध्य पर्वतमालाओं के बीच बहती है? ऑप्शन है साबरमती, नर्मदा, माची, तापी। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है नर्मदा। ठीक है, नर्मदा नदी सतपुड़ा और विंध्य पर्वतमालाओं के बीच बहती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान है सरदारपुर, संजय सागर, चंबल, कान्हा। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है कान्हा। मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा राष्ट्रीय उद्यान कान्हा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंडिया गेट देश के सैनिकों के स्मारक के रूप में बनाया गया था। ऑप्शन है बांग्लादेश युद्ध, द्वितीय विश्व युद्ध, प्रथम विश्व युद्ध, भारत पाक युद्ध 1965। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है प्रथम विश्व युद्ध, world war first. Next question, Bharat का पहला उपग्रह देश के नाम पर रखा गया था। ऑप्शन है वराहमिहिर, रामानुज, भास्कर, आर्यभट्ट। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है आर्यभट्ट। ठीक है, भारत का पहला उपग्रह आर्यभट्ट के नाम पे रखा गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, ज्ञानपीठ पुरस्कार जीतने वाली प्रथम महिला कौन थी? ऑप्शन है प्रतिभा रे, आशापूर्णा देवी, महा-, महाश्वेता देवी, इंदिरा गोस्वामी। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है आशापूर्णा देवी। ठीक है, ज्ञानपीठ पुरस्कार जीतने वाली प्रथम महिला आशापूर्णा देवी थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, किस बांध के विरुद्ध नर्मदा बचाओ आंदोलन प्रारंभ किया गया था? ऑप्शन है सरदार सरोवर बांध, बरगी बांध, तुंगभद्रा बांध और भाखड़ा नंगल बांध। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है सरदार सरोवर बांध। ठीक है, सरवा-, सरदार सरोवर बांध के विरुद्ध नर्मदा बचाओ आंदोलन प्रारंभ किया गया था। अगला क्वेश्चन, किन्नेरसनी वन्य जीव अभ्यारण्य कहाँ स्थित है? ऑप्शन है तमिलनाडु, तेलंगाना, कर्नाटक, केरल। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है तेलंगाना। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2017 में सीनियर राष्ट्रीय फुटबॉल चैंपियनशिप संतोष ट्रॉफी किसने जीती? ऑप्शन है गोवा, झारखंड, पश्चिम बंगाल, केरल। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है पश्चिम बंगाल। ठीक है, 2017 में सीनियर राष्ट्रीय football championship Santosh trophy West Bengal ने जीती। अगला क्वेश्चन, भारत राज्य वन रिपोर्ट 2015 के अनुसार किस राज्य में प्रतिशत में वनों का सबसे बड़ा वन आवरण है? ऑप्शन है अरुणाचल प्रदेश, मिजोरम, आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है मिजोरम। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश के कौन नेता नेहरू के मंत्रिमंडल से में पहले रक्षा मंत्री बने और बाद में गृह मंत्री बने? ऑप्शन है शिव बहादुर सिंह, रविशंकर शुक्ला, कैलाश नाथ काटजू, शंकर दयाल शर्मा। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है कैलाश नाथ काटजू। नेक्स्ट क्वेश्चन, खजुराहो नृत्य पर्व हर वर्ष मनाया जाता है, यह पर्व प्रायः किस माह में मनाया जाता है? ऑप्शन है दिसंबर, जून, सितंबर, फरवरी। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है फरवरी। ठीक है, खजुराहो नृत्य पर्व हर वर्ष फरवरी में मनाया जाता है। अगला प्रश्न, पंचशील समझौते की घोषणा इनके द्वारा की गई। ऑप्शन है सरदार वल्लभ भाई पटेल, महात्मा गांधी, राजेंद्र प्रसाद, जवाहरलाल नेहरू। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है जवाहरलाल नेहरू। पंचशील समझौते की घोषणा जवाहरलाल नेहरू द्वारा की गई। अगला क्वेश्चन, भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? ऑप्शन है chief justice of supreme court, the prime minister, the president, the vice president. तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है द प्रेसिडेंट, राष्ट्रपति द्वारा। ठीक है, भारत के महान्यायवादी की नियुक्ति राष्ट्रपति के द्वारा की जाती है। अगला क्वेश्चन, सिखों के पांचवें गुरु थे। ऑप्शन है गुरु गोविंद सिंह, गुरु अमरदास, गुरु अंगद देव, गुरु अर्जुन देव। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है गुरु अर्जुन देव। नेक्स्ट क्वेश्चन, उज्जैन प्राचीन कालीन अवंती की राजधानी थी और वहां इसका शा-, इनका शासन था। ऑप्शन है राणा प्रताप, सम्राट अशोक, राजा विक्रमादित्य, रानी दुर्गावती। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है राजा विक्रमादित्य। ठीक है, अवंती में किसका, अ, उज्जैन प्राचीन कालीन अवंती की राजधानी थी और यहाँ पर विक्रमादित्य का शासन था। नेक्स्ट क्वेश्चन, उत्तर प्रदेश की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? ऑप्शन है शारदा मुखर्जी, सरोजनी नायडू, एनी बेसेंट, विजयलक्ष्मी पंडित। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है सरोजनी नायडू। ठीक है, उत्तर प्रदेश की पहली महिला राज्यपाल कौन थी? सरोजनी नायडू। नेक्स्ट क्वेश्चन, होलकर शासन के संस्थापक डैश थे। ऑप्शन है मल्हार राव, बाना मिश्रा, बाजीराव, माधव पेशवा। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है मल्हार राव। ठीक है, होलकर शासन के संस्थापक मल्हार राव थे। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में किस राज्य का समुद्र तट सबसे लंबा है? ऑप्शन है आंध्र प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात, पश्चिम बंगाल। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है गुजरात। भारत में गुजरात का समुद्र तट सबसे लंबा है। नेक्स्ट क्वेश्चन, उस्ताद अमजद उस्ताद अमजद अली खान किस वाद्य यंत्र से संबंधित है? ऑप्शन है सितार, वीणा, तबला, सरोद। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है सरोद। उस्ताद अमजद अली खान सरोद से संबंधित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान यहाँ स्थित है। ऑप्शन है बिहार, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, मध्य प्रदेश। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है मध्य प्रदेश। कान्हा राष्ट्रीय उद्यान मध्य प्रदेश में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्य प्रदेश में ऑटोमोबाइल उद्योग कहाँ केंद्रित है? ऑप्शन है मंडीदीप, मालनपुर, मनेरी, पीतमपुर। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है पीतमपुर। ठीक है, मध्य प्रदेश में ऑटोमोबाइल उद्योग पीतमपुर में केंद्रित है। Next question, B R Ambedkar का जन्म कहाँ हुआ था? ऑप्शन है उज्जैन, मऊ, शाहजीपुर, भोजपुर। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है मऊ। बी आर अंबेडकर का जन्म मऊ में हुआ था। नेक्स्ट क्वेश्चन, प्रसिद्ध पवित्र स्थल केदारनाथ डैश राज्य में स्थित है। ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, उत्तराखंड, उड़ीसा, मध्य प्रदेश। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है उत्तराखंड। प्रसिद्ध पवित्र स्थल केदारनाथ उत्तराखंड में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इंदिरा गांधी राष्ट्रीय जनजातीय विश्वविद्यालय कहाँ स्थित है? ऑप्शन है कटनी, अमरकंटक, रेवा, भोपाल। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है अमरकंटक। इंदिरा गांधी राष्ट्रीय जनजातीय विश्वविद्यालय अमरकंटक में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन, महानदी नदी के बेसिन का मुख्य हिस्सा अब देश में है। ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश, झारखंड। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है छत्तीसगढ़। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के वर्तमान उपराष्ट्रपति कौन है? ऑप्शन है नजमा हेपतुल्ला, हामिद अंसारी, वेंकैया नायडू, रामनाथ कोविंद। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है वेंकैया नायडू। भारत के वर्तमान उपराष्ट्रपति वेंकैया नायडू है। नेक्स्ट क्वेश्चन, यूपीएससी के अध्यक्ष कौन है? ऑप्शन है विनय मित्तल, अर्चना निगम, डेविड सिमली, अलका सिरोही। तो फ्रेंड्स इसका आंसर है डेविड सिमली, लेकिन ये 2017 का पेपर है फ्रेंड्स, ठीक है। तो ये आंसर किस हिसाब से है? 2017 के हिसाब से, लेकिन अभी यूपीएससी के अध्यक्ष चेंज हो गए हैं। कौन हो गए हैं? अरविंद सक्सेना, ठीक है। इसीलिए मैं आपको कहती हूँ कि जो भी करंट वाले क्वेश्चन पूछे जाए तो आप एक बार ज़रूर चेक करिए कि करंट में कौन है, क्योंकि ये पेपर 2017 में है और अभी बहुत सारी चीज़ें चेंज हो गई है। तो आप जो भी चीज़ prepious year paper में देखें तो आप उसको पहले करेंटली देख लीजिएगा कि करेंटली कौन है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। महिला और बाल विकास की केंद्रीय मंत्री कौन है? ऑप्शन है मेनका गांधी, उमा भारती, स्मृति ईरानी, निर्मला सीतारमन। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है मेनका गांधी। महिला और बाल विकास की केंद्रीय मंत्री मेनका गांधी है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में सबसे पुरानी परिष्करणी कौन सी है? ऑप्शन है Digboi refinery, IOC refinery, Mathura refinery, RIL refinery. तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है डिगबोई रिफाइनरी, ठीक है। भारत में सबसे पुरानी रिफाइनरी कौन सी है? डिगबोई रिफाइनरी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, और ये है कहाँ पर फ्रेंड्स? ये है असम में, ठीक है। डिगबोई रिफाइनरी सबसे पुरानी है और कहाँ पर है? असम में। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 2015 में आयोजित एनएसएसओ स्वच्छता सर्वेक्षण द्वारा देश को भारत में सबसे स्वच्छ राज्य घोषित किया गया है। ऑप्शन है उत्तराखंड, गोवा, केरल, सिक्किम। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है सिक्किम, ठीक है। सिक्किम को भारत में सबसे स्वच्छ राज्य घोषित किया गया है। अगला क्वेश्चन, चुनाव संग्रहालय देश में स्थित है। ऑप्शन है दिल्ली, मुंबई, चेन्नई, कोलकाता। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है दिल्ली। इलेक्शन म्यूजियम कहाँ है? दिल्ली में। अगला प्रश्न, मध्य प्रदेश राज्य औद्योगिक विकास निगम की स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन है 1972, 1966, 1965, 1960। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है 1965, ठीक है। मध्य प्रदेश राज्य औद्योगिक विकास निगम की स्थापना 1965 में हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, काठमांडू विश्वविद्यालय ने तो 2016 में देश को एक मानद डॉक्टर ऑफ लेटर्स उपाधि से पुरस्कृत किया था। ऑप्शन है नरेंद्र मोदी, प्रणब मुखर्जी, करण सिंह, मनमोहन सिंह। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है प्रणब मुखर्जी। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम को देश में पारित किया गया था। ऑप्शन है 2005, 2009, 2016, 2013। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है 2013। राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम को 2013 में पारित किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन, कंडला देश राज्य का एक समुद्री बंदरगाह है। ऑप्शन है गुजरात, तमिलनाडु, आंध्र प्रदेश, पश्चिम बंगाल। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है गुजरात। कंडला गुजरात का एक सी पोर्ट है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में पहली पैसेंजर ट्रेन इस वर्ष शुरू हुई थी। ऑप्शन है 1853, 1753, 1932, 1850। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है 1853। भारत में पहली पैसेंजर ट्रेन 1853 में शुरू हुई थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, फिल्म काई पो चे किस पुस्तक पर आधारित है? जल्दी से बता दीजिए। जी बिल्कुल आशु जी, शुरू कर दिया है मैंने। जल्दी से बता दीजिए फिल्म काई पो चे किस पुस्तक पर आधारित है? ऑप्शन है Olympus, the three mistakes of my life, the God of small things, one amazing thing. जल्दी से बताइए किस बुक पर काई पो चे मूवी बनी थी? आपको अगर आंसर नहीं पता है आप नो लिख के भी भेज सकते हैं। जल्दी से मुझे इसका आंसर बता दीजिए। चलिए ठीक, आ, चलिए ठीक है, मैं इसका आंसर बताती हूँ आपको। इसका राइट आंसर है friends three mistakes of my life. ठीक है, राइट आंसर क्या है? Three mistakes of my life. Chetan Bhagat की बहुत ही फेमस बुक है ये, जिसपे काई पो चे मूवी बनी थी। ठीक है, तो three, the three mistakes of my life किसने लिखी है? चेतन भगत ने। ठीक है फ्रेंड्स, चेतन भगत ने लिखी है the three mistakes of my life, जिसके ऊपर काई पो चे मूवी बनी है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, कौन से शहर में बीना रिफाइनरी है जिसे भारत ओमान तेल रिफाइनरी भी जाना जाता है, जो ओमान ऑयल कॉरपोरेशन और भारत पेट्रोलियम कॉर्प के बीच एक संयुक्त उद्यम है उद्यम है। ठीक है, जल्दी बताइए फ्रेंड्स इसका राइट आंसर। लाइव क्लास कितने बजे होती है? जी अमन कुमार जी, मेरी लाइव क्लास होती है, एसआई की जो क्लास होती है वो दिन के 1:15 होती है। ठीक है, दिन में एक डेढ़ बजे करीब होती है, और जो कांस्टेबल की क्लास होती है वो रात के वक्त 9:15 टाइम पे होती है। ठीक है, अच्छा सब बोल रहे हैं इसका आंसर सागर।
चलिए बिल्कुल सही, इसका राइट आंसर है सागर। जी कमलेश जी, आ, सागर इसका राइट आंसर है। ठीक है, कौन से शहर में बीना रिफाइनरी है? तो सागर उसका राइट आंसर है। सागर शहर में बीना रिफाइनरी है, जिसे भारत ओमान तेल रिफाइनरी भी जाना जाता है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। किस संवैधानिक संशोधन ने भारत में पंचायती राज की स्थापना की है? एसआई की क्लास दिन में एक बजे, मतलब एक पंद्रह तक हम स्टार्ट कर देते हैं फ्रेंड्स। ठीक है, तो एसआई की क्लास होती है जिसमें हमने जीएस सेक्शन खत्म कर चुके हैं फ्रेंड्स। अब हम साइंस सेक्शन पे हैं। दिलीप नायक जी ने बोला है फोर सेवेंटी थ्री अमेंडमेंट। ठीक है, और बताइए इसका आंसर। बलवंत जी ने भी बोला है फोर, कमलेश जी बिल्कुल सही, इसका राइट आंसर है सेवेंटी थ्री अमेंडमेंट। ठीक है, पंचायती राज की स्थापना किसमें हुई थी? सेवेंटी थ्री अमेंडमेंट अमेंडमेंट में हुई थी। जल्दी से अगर किसी को इसका ईयर पता है कि कब हुई थी तो बता दीजिए। 1952। और किसी को पता? जी बिल्कुल दिलीप नायक जी बिल्कुल 1992 इसका है, 1952 नहीं है, 1992 ईयर। ठीक है, 1992, 73 अमेंडमेंट 1992 में पंचायती राज की स्थापना की थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हिंडोला महल और जहाज महल दोनों देश में स्थित है। जल्दी से बता दीजिए फ्रेंड्स, हिंडोला महल और जहाज महल कहाँ स्थित है? ऑप्शन है मांडू, भोजपुर, रीवा, राजगढ़। दिलीप नायक जी ने बोला है मांडू। चलिए और बताइए। बलवंत जी, श्रेया जी, कमलेश जी, सबने जी बिल्कुल राइट आंसर है इसका मांडू। ठीक है, हिंडोला महल और जहाज महल कहाँ है? मांडू में है। जी बिल्कुल सभी का सही आंसर है मांडू, इसका राइट आंसर है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। अशोक निम्न से संबंधित थे। ठीक है, ऑप्शन है गुप्त वंश, मौर्य वंश, कुषाण वंश, शक वंश। जी बिल्कुल धार, मांडू धार। अब हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे है अशोक निम्न से संबंधित थे, कौन से वंश से अशोक संबंधित थे? अखिल फातिमा जी हेलो, जल्दी से आप इसका आंसर दे दीजिए आप मुझे। अखिल फातिमा जी ने बोला है बी, बलवंत जी जी कोई बात नहीं, आ, मुश्किल से चार क्वेश्चन ही लिख ले हैं अभी। मौर्य, मौर्य जी बिल्कुल इसका राइट आंसर है मौर्य वंश। ठीक है, अशोक किससे संबंधित है? मौर्य वंश से। किसी को अशोक का पूरा नाम, सम्राट अशोक का पूरा नाम पता है तो मुझे बता सकते हैं? जी बिल्कुल, अशोक सम्राट का पूरा नाम जल्दी से बता दीजिए मुझे।
अगर नहीं पता आप नो लिख के भेज दीजिए, मैं बताती हूँ आपको। सम्राट अशोक का पूरा नाम आ, जी नहीं, चलिए मतलब ये तो सारी उपाधियां थी जो उनके नाम के आगे लग गई थी, ठीक है। जो उनका एक्चुअल नाम था वो था देवानाम प्रिय, ठीक है जी। मखान जी हेलो, देवानाम प्रिय गुड इवनिंग, देवानाम प्रिय अशोक मौर्य, ठीक है, उनका एक्चुअल नाम था पूरा। जी बिल्कुल, ये चक्रवर्ती सम्राट अशोक, ये तो सारी उपाधियां थी उनकी, ठीक है। जो उनका नाम था पूरा वो था देवानाम प्रिय अशोक मौर्य, ठीक है। याद कर लीजिए, कभी पूछा जा सकता है उनका पूरा नाम, तो ये उनका पूरा नाम था। चलिए बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। करेरा अभ्यारण्य इस साल में स्थापित हुआ था, जल्दी से बता दीजिए। करेरा सेंचुरी कब स्टैब्लिश हुई थी? ऑप्शन है 1988। देव जी वो ही लिखा है, ठीक है, देव नाम प्रिय ही लिखा है, बिल्कुल देव नाम प्रिय। अखिल फातिमा जी ने बोला है ए 1988। चलिए और बताइए। बलवंत जी ने बोला है 1981। जी बिल्कुल इसका राइट आंसर है नाइनटीन, 1981, ठीक है, 1981 इसका राइट आंसर है। करेरा सेंचुरी कब स्टैब्लिश हुई थी? 1981 में, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आ, ईयर बता सकता है कोई मुझे? अच्छा ईयर ही था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिला बता दे, बता दीजिए उसका। चलिए पहले जिला पूछ लेते हैं उसका। करेरा अभ्यारण्य कौन से जिले में है? ठीक है, ईयर तो उन्होंने दिया ही है 1981। जिला बता दीजिए मुझे किस जिले में है, जल्दी से मुझे जीएस, जीएस क्या आंसर बता दीजिए इसका। शिवपुरी, शिवपुरी, शिवपुरी जी बिल्कुल इसका राइट आंसर, मतलब इसमें करेरा सेंचुरी कहाँ पे है? शिवपुरी में है, ठीक है। और यह, जो अभ्यारण्य है ये इंडियन बस्टर्ड पक्षी के लिए है, ठीक है, उसके लिए मुख्य रूप से बना गया है इंडियन बस्टर्ड पक्षी। जी बिल्कुल शिवपुरी, शिवपुरी जिले में है। और कब बना है? 1981 में। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
देश में कितने उच्च न्यायालय संचालित हैं? जल्दी से बता दीजिए मुझे इसका फ्रेंड आंसर। और जी हाँ, कल जो वो क्वेश्चन था जिसमें मैंने आपको उसकी राजधानी बता दी थी अरुणाचल प्रदेश की गुवाहाटी, वो उसकी कैपिटल नहीं थी, वो उसकी जुडिशरी कैपिटल थी, ठीक है। असम में है वो, लेकिन वो अरुणाचल प्रदेश की भी जुडिशरी कैपिटल है, ठीक है। आ, सब इसका आंसर बोल रहे बी। अखिल फातिमा जी ने बोला 25। जी जिस समय ये question paper था उस समय बिल्कुल 25 थी, ठीक है, उस समय 24 थी, सॉरी उस समय 24 थी, जिस इस हिसाब से इसका आंसर 24 होना चाहिए, लेकिन अब 24 नहीं रही है, अब 25 हो गई है, ठीक है, अब 25 हो गई है। तो जल्दी से बता दीजिए ट्वेंटी फिफ्थ कौन सी है? जी बिल्कुल अखिल फातिमा जी तेलंगाना में भी बना है, बिल्कुल एक तारीख को फर्स्ट जनवरी को बनाया गया है, ठीक है, फर्स्ट जैन 2019 को तेलंगाना की हैदराबाद में तेलंगाना की, ठीक है, उच्च न्यायालय बना दिया गया है। तो अब कितने हो गए फ्रेंड्स? अब अगर ऐसा क्वेश्चन आए तो अब आपका आंसर होगा 25, ठीक है, अब हो गए हैं 25। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वित्त आयोग को हर इतने वर्षों में नियुक्त किया जाता है। वहाँ का मैंने सर्च नहीं किया है, मैंने सिर्फ अभी रिसेंट में न्यूज़ पढ़ी थी तो उस पर बेसिस पे बता दिया है। आप लोग प्लीज़ सर्च कीजिएगा और कमेंट में बताइएगा, मैं भी सर्च करूँगी आज कौन है, ठीक है। तीन वर्ष, ठीक है, और पाँच वर्ष, जी बिल्कुल इसका राइट आंसर है पाँच वर्ष, ठीक है। वित्त आयोग को हर पाँच वर्ष में नियुक्त किया जाता है, ठीक है फ्रेंड्स। और ये स्टैब्लिश किसके द्वारा हुई थी फ्रेंड, कब हुई थी बता सकता है मुझे वित्त आयोग? ईयर बता सकता है कब अस्तित्व में आई थी? जल्दी से, किसी को पता है कि वित्त आयोग, भारतीय वित्त आयोग अस्तित्व में कब आई थी? जी बिल्कुल 280 आर्टिकल के तहत आई थी, बिल्कुल, लेकिन मैं ईयर पूछ रही हूँ आपसे। आ, कमलेश नायक जी नाइनटीन, जी बिल्कुल 1951, 1952 नहीं है, 1951 है, ठीक है, 1951 में आई थी, इस प्रेसिडेंट के द्वारा स्टैब्लिश करी गई थी आर्टिकल 280 के तहत। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
सौ प्रतिशत प्राथमिक शिक्षा प्राप्त करने वाला पहला भारतीय राज्य है। चलिए जल्दी से मुझे इसका आंसर बता दीजिए, आप सभी को पता होगा। ऑप्शन है गुजरात, तमिलनाडु, केरल, दिल्ली। जल्दी से बता दीजिए, सौ प्रतिशत सौ प्रतिशत प्राथमिक शिक्षा प्राप्त करने वाला पहला भारतीय। अखिल फातिमा जी सी, बलवंत जी ने भी सी। जी बिल्कुल, इसका राइट आंसर है केरल। ठीक है, सौ प्रतिशत प्राथमिक शिक्षा प्राप्त करने वाला भारतीय राज्य कौन सा है? केरल। ठीक है, चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। जी बिल्कुल मखान जी, उसका राइट आंसर था सी, केरल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे अब हमारे शब्द चिनामान इससे संबंधित है। ठीक है, चिनामान किस खेल से संबंधित है? जल्दी से बता दीजिए। ऑप्शन है फुटबॉल, तैराकी, क्रिकेट, टेनिस। कमलेश जी, दिलीप जी ने कहा है क्रिकेट। चलिए ठीक है, बिल्कुल राइट आंसर है इसका जी, क्रिकेट इसका राइट। अखिल फातिमा जी ए नहीं, फुटबॉल नहीं, इसका राइट आंसर है क्रिकेट। ठीक है, शब्द चिनामन क्रिकेट से संबंधित है, जिसको नहीं याद है वो याद कर लीजिए, शब्द चिनामन क्रिकेट से संबंधित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जी बिल्कुल, क्रिकेट इसका राइट आंसर है। महाराष्ट्र के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है? जल्दी से बता दीजिए, महाराष्ट्र के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है? ऑप्शन है देवेंद्र फडणवीस, विलास राव देशमुख, दिलीप नायक जी और आशु जी ने कहा है वन, देवेंद्र फडणवीस। अच्छा, सभी का कहना है जी बिल्कुल राइट आंसर है देवेंद्र फडणवीस। ठीक है, बिल्कुल राइट आंसर है इसका, महाराष्ट्र के वर्तमान मुख्यमंत्री। लोकेश जी स्वागत है आपका हमारे चैनल पर। जी बिल्कुल राइट आंसर है इसका देवेंद्र फडणवीस। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वर्तमान में वस्त्र के संघीय मंत्री कौन है? ठीक है, union minister of textiles. Option है राधा मोहन सिंह, स्मृति ईरानी, मेनका गांधी, सुषमा स्वराज। अखिल फातिमा जी, आशु जी ने कहा है बी। ठीक है जी बिल्कुल, इसका राइट आंसर है स्मृति ईरानी। ठीक है, यूनियन मिनिस्टर ऑफ टेक्सटाइल्स कौन है? स्मृति ईरानी। ठीक है, बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
भारत का कैबिनेट सचिव कौन है? जल्दी से बता दीजिए फ्रेंड्स मुझे इसका आंसर। भारत का कैबिनेट सचिव कौन है? ऑप्शन है श्यामला गोपीनाथ, प्रदीप कुमार सिन्हा, एस जयशंकर, आर के दत्ता। कमलेश जी, दिलीप जी ने कहा है सेकंड, प्रदीप कुमार सिन्हा। चलिए और बताइए। अकील फातिमा जी, लोकेश जी, मकान जी, सबने कहा है प्रदीप कुमार सिन्हा जी, बिल्कुल राइट आंसर है इसका प्रदीप कुमार सिन्हा। शिवम जी ने भी कहा है। शिवम कुश जी स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। जी बिल्कुल इसका राइट आंसर है प्रदीप कुमार सिन्हा। ठीक है, भारत का कैबिनेट सचिव कौन है? प्रदीप कुमार सिन्हा। आ, इनके पहले इनने किसका स्थान लिया था? तो वो थे अजीत सेठ। ठीक है, अजीत सेठ। ठीक है, उनके स्थान पे ही आए थे। पहले अजीत सेठ थे तो उनके स्थान पे कौन आए थे? प्रदीप कुमार सिन्हा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। विज्ञान और प्रौद्योगिकी के केंद्रीय मंत्री कौन है? ठीक है, देखिए इस पेपर में पूरा मिनिस्टर्स के बारे में ही पूछ लिया, इसलिए आपसे कहा जाता है कि आपको स्टेट मिनिस्टर, सेंट्रल मिनिस्टर ये सारे अच्छे से याद होने चाहिए। क्या पता वो पेपर आपका हो जिसमें ऐसे मिनिस्टर एकदम लाइन से भर दिए जाए। ठीक है, इसीलिए ये सारी चीजें आपको अच्छे से याद रखनी है। आशु जी ने कहा है नरेंद्र तोमर, दिलीप जी ने फोर, खान जी ने भी फोर, हर्षवर्धन जी बिल्कुल इसका राइट आंसर है हर्षवर्धन जी बिल्कुल। अखिल फातिमा जी हर्षवर्धन इसका राइट आंसर है। Union minister for science and technology कौन है? हर्षवर्धन। जिसको भी नहीं याद है वो प्लीज जो भी मिनिस्टर्स हैं प्लीज उसकी लिस्ट आप याद कर लीजिए, स्टेट मिनिस्टर जी बिल्कुल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। कुष्ठ रोग उन्मूलन दिवस डैश को मनाया जाता है। ठीक है, कब मनाया जाता है फ्रेंड्स? ऑप्शन है 25 अप्रैल, 30 जनवरी, 1 दिसंबर, 3 जुलाई। जल्दी से बता दीजिए मुझे। कमलेश नायक जी ने बोला है सेकंड, 30 जनवरी। बलवंत जी ने 25 अप्रैल, अखिल फातिमा जी ने जी बिल्कुल इसका राइट आंसर है 30 जनवरी। ठीक है, जिसको भी नहीं याद है वो याद कर लीजिए फ्रेंड्स। डेट के क्वेश्चन भी पूछे जाते हैं तो आप डेट भी अच्छे से याद रखिए। बिल्कुल जो चीज़ें पूछी ही जाती हैं उन चीज़ों को आप अच्छे से पढ़ के रखिए। जी नहीं, 25 अप्रैल नहीं, 30 जनवरी इसका राइट आंसर है, याद कर लीजिए आप लोग। कुष्ठ रोग उन्मूलन दिवस कब मनाया जाता है? 30 जनवरी को मनाया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जी बिल्कुल अहिंसा दिवस, जी बिल्कुल उस दिन।
मध्य प्रदेश में गाय अभ्यारण्य निम्न स्थान पर स्थित है। जल्दी से बता दीजिए गाय अभ्यारण्य कहाँ है मध्य प्रदेश में। ऑप्शन है पचमा, सलरिया, मेंगलिया और बंडोल। जल्दी से इसका आंसर बता दीजिए फ्रेंड्स मुझे। अच्छा, अखिल फातिमा जी, आशु जी और कमलेश जी ने कहा है सेकंड सलरिया। जी बिल्कुल इसका राइट आंसर है सलरिया। ठीक है जी बिल्कुल, मकान जी, लोकेश जी, सलरिया इसका राइट आंसर है। गाय अभ्यारण्य कहाँ है मध्य प्रदेश में? सलरिया अगर में। ठीक है, जिसको भी नहीं याद है वो याद कर लीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत की प्रथम समर्पित अंतरिक्ष वेधशाला है जिसका प्रक्षेपण 2016 में किया गया था। हाँ, भारत की प्रथम समर्पित अंतरिक्ष वेधशाला है जिसका प्रक्षेपण 2016 में किया गया था। जल्दी से बताइए कौन सी है अंतरिक्ष वेधशाला। मकान जी ने बोला है सी, एस्ट्रोसेट। चलिए और बताइए जी। फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है एस्ट्रोसेट। ठीक है, एस्ट्रोसेट भारत की प्रथम समर्पित अंतरिक्ष वेधशाला है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किस योजना का उद्देश्य गांवों को गंदगी तथा कीचड़ से मुक्त करना तथा स्वच्छ वातावरण का निर्माण करना है? जल्दी से मुझे इसका आंसर बता दीजिए फ्रेंड्स। किस योजना का उद्देश्य गांवों को गंदगी तथा कीचड़ से मुक्त करना तथा स्वच्छ वातावरण करना है? आशु जी, कमलेश जी और दिलीप जी ने कहा मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना। चलिए और बताइए कोई मुझे। अच्छा, सब सेकंड कह रहे हैं फ्रेंड्स। चलिए मैं इसका राइट आंसर बताती हूँ। इसका राइट आंसर है फ्रेंड्स पंच परमेश्वर योजना। जी मखान जी बिल्कुल डी इसका राइट आंसर है, पंच परमेश्वर योजना के तहत। ठीक है, क्या पंच परमेश्वर योजना का उद्देश्य क्या है? गांवों की गंदगी तथा कीचड़ से मुक्त करना तथा स्वच्छ वातावरण का निर्माण करना। मुख्यमंत्री ग्राम सड़क योजना नहीं है, वो पंच परमेश्वर योजना है। जी बिल्कुल, जिसको भी नहीं पता वो याद कर लीजिए पंच परमेश्वर योजना। चलिए बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
किस भारतीय ने 2017 ऑस्ट्रेलियन सुपर श्रृंखला बैडमिंटन खेल प्रतियोगिता जीती थी? जल्दी से बता दीजिए मुझे इसका आंसर फ्रेंड्स। आपको नहीं पता है आप सिंपली नो लिख के भेज सकते हैं ताकि मैं जल्दी से आंसर बता दूं। कमलेश जी ने कहा है पीवी सिंधु। चलिए ठीक है, मैं इसका राइट आंसर बताती हूँ। इसका राइट आंसर है किदम्बी श्रीकांत। ठीक है, किदम्बी श्रीकांत ने जीती थी। किदम्बी श्रीकांत ने 2017 ऑस्ट्रेलियन सुपर श्रृंखला बैडमिंटन खेल प्रतियोगिता जीती थी। जी बिल्कुल क्वेश्चन रिपीट होते हैं बिल्कुल। आ, ये करंट अफेयर ये वाले क्वेश्चन अब जी two seven two two thousand seventeen वाले क्वेश्चन नहीं आएंगे कि आपको ये, लेकिन जो भी MPGK से रिलेटेड होते हैं चीज़ें या और भी टॉपिक होते हैं उनसे रिलेटेड टॉपिक बिल्कुल रिपीट होते हैं। ठीक है, ऐसा नहीं आपको पूरा पेपर उससे देखने को मिल जाएगा, लेकिन हाँ कुछ क्वेश्चंस आपको रिपीट देखने को मिलेंगे। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए यहाँ हमारी फर्स्ट शिफ्ट खत्म हो गई है, मैंने बहुत जल्दी जल्दी खत्म करने की कोशिश की है। ठीक है फ्रेंड, जो भी हमारे चैनल पे नया है प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ में अपने फ्रेंड्स के बीच में शेयर भी कीजिएगा। चलिए देखते हैं अब हम सेकंड शिफ्ट। ठीक है, चलिए सेकंड शिफ्ट का फर्स्ट क्वेश्चन है, शब्द ग्रैंड स्लैम इससे संबंधित है। जल्दी बताइए ग्रैंड स्लैम किससे संबंधित है? ऑप्शन है फुटबॉल, मुक्केबाजी, खो खो, टेनिस। आ, सब कह रहे हैं डी। अखिल फातिमा जी, कमलेश जी, दिलीप जी ने कहा है टेनिस। जी बिल्कुल सही है आप लोगों का आंसर, टेनिस इसका राइट आंसर है। ठीक है, ग्रैंड स्लैम किससे संबंधित है? टेनिस खेल से संबंधित है। जी बिल्कुल। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस दल ने FIH जूनियर हॉकी विश्व कप 2016 जीता? जल्दी बताइए फ्रेंड्स। अच्छा आपने जी बफरिंग नहीं, वो थोड़ा सा पाउस किया था। ठीक है जी बिल्कुल अभी ठीक हो जाएगा। किस दल ने FIH, अच्छा सेकंड बोल रहे हैं सब, भारत भारत। जी बिल्कुल इसका राइट आंसर है भारत। ठीक है, भारत ने जीता था और किसको हरा के जीता था? तो बेल्जियम को हरा के जीता था। ठीक है, ये भी ध्यान रखिएगा, बेल्जियम को हरा के जीता था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
डिजिटल भुगतान पर समिति के अध्यक्ष कौन थे? बफरिंग हो रही है, ठीक है, दो मिनट रुकती हूँ मैं बफरिंग ठीक होने तक, ताकि आपके क्वेश्चंस ना छूटें। जैसे ही बफरिंग ठीक हो जाए आप मुझे जल्दी से मैसेज कर दिएगा। चलिए देखते हैं हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन। अच्छा, लोग आंसर भी करने, मैं क्वेश्चन रीड कर देती हूँ। डिजिटल भुगतान पर समिति के अध्यक्ष कौन है? ठीक है, ऑप्शन है H R Khan, Ratan P Wattal. अच्छा सही हो गया, चलिए ठीक है, हम आ गए नेक्स्ट क्वेश्चन पे। हाँ वो थोड़ा सा हो जाता है कभी आप रोकते हैं ना तो वो बफरिंग करने लगता है। नीलेश शाह और बी एन सत्यपाठी। तो क्या बताएं फ्रेंड्स आपने इसका आंसर एक बार भेज दीजिए, मैं और देख नहीं पाई। जल्दी से मुझे इसका आंसर बता दीजिए फ्रेंड्स, अगर आपने भेज दिया तो प्लीज़ एक और बार भेज दीजिए। अखिल फातिमा जी ने बोला है सी, दिलीप नायक जी ने बोला है रतन जी, बिल्कुल दिलीप नायक जी इसका राइट आंसर है रतन पी वटल। ठीक है, रतन पी वटल इसका राइट आंसर है। डिजिटल भुगतान पर समिति के अध्यक्ष कौन थे? रटल, रतन पी वटल। ठीक है, सॉरी रतन पी वटल थे। ठीक है, जिसको नहीं याद है वो प्लीज याद कर लीजिए। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। पिछले अठारह वर्षों में नेपाल का दौरा करने वाले भारत के पहले राष्ट्रपति कौन थे? जल्दी बता दीजिए। ऑप्शन है प्रतिभा पाटिल, प्रणब मुखर्जी, रामनाथ कोविंद, एपीजे अब्दुल कलाम। पिछले अठारह वर्षों में नेपाल का दौरा करने वाले भारत के पहले राष्ट्रपति। आशु जी ने बोला है थ्री, और दिलीप जी, कमलेश जी ने बोला है टू, प्रणब मुखर्जी। जी बिल्कुल इसका राइट आंसर है प्रणब मुखर्जी। ठीक है, रामनाथ कोविंद नहीं, इसका राइट आंसर है प्रणब मुखर्जी। ठीक है, पिछले अठारह वर्षों में नेपाल का दौरा करने वाले भारत के पहले राष्ट्रपति कौन है? प्रणब मुखर्जी। ठीक है फ्रेंड्स, याद रखिएगा, जिसको भी नहीं याद है प्रणब मुखर्जी इसका राइट आंसर है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। नीति आयोग का पहला उपाध्यक्ष कौन है? ठीक है, पहला उपाध्यक्ष पूछा है, जल्दी से बता दीजिए। अरुण शौरी, रघुराम राजन, अरविंद पनगारिया, अरविंद सुब्रमण्यम।
जल्दी से बता दीजिए फ्रेंड्स मुझे इसका राइट आंसर। नीति आयोग का पहला उपाध्यक्ष, ठीक है, पंगारिया, सी जी बिल्कुल इसका राइट आंसर है अरविंद पंगारिया। ठीक है, नीति आयोग के पहले उपाध्यक्ष कौन थे? अरविंद पंगारिया। और अभी कौन है? जी बिल्कुल श्रेया जी, जीत जी बिल्कुल अरविंद पंगारिया इसका राइट आंसर है। अभी का बताइए, अभी कौन है नीति आयोग के उपाध्यक्ष? आपको नहीं पता आप नो लिख के भेज सकते हैं। ये तो पहले उपाध्यक्ष, हाँ जी बिल्कुल अखिल फातिमा जी, राजीव कुमार जी हैं। ठीक है, कौन है? राजीव कुमार उपाध्यक्ष है, राजीव कुमार। ठीक है जी, उपाध्यक्ष पूछा है तो वो है राजीव कुमार। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मध्य प्रदेश का मुख्य सचिव कौन है? जल्दी बताइए, मध्य प्रदेश का मुख्य सचिव कौन है? तो ये पेपर उस समय बना था, अब तो हमारे स्टेट मिनिस्टर्स चेंज हो गए हैं, फिर भी आपको पिछला वाला भी याद होना चाहिए कि किसको हटा के कौन थे पहले। आशु जी ने कहा बसंत प्रताप सिंह। जी बिल्कुल, इसका इसका इस क्वेश्चन का आंसर है उस समय के हिसाब से बसंत प्रताप सिंह। ठीक है, मध्य प्रदेश के मुख्य सचिव कौन है? बसंत प्रताप सिंह। और अभी कौन है फ्रेंड्स? चलिए ये तो पुराने हो गए, आप रिसेंट अभी बताइए करेंटली वाले कौन है मुख्य सचिव? जी श्रेया रघुवंशी जी फोर, जीत सिंह जी फोर इसका राइट आंसर था, लेकिन अब चेंज हो गए हैं तो अभी बताइए मुझे अभी मध्य प्रदेश का मुख्य सचिव कौन है? बीपी सिंह मुख्य सचिव। आपने कहीं पढ़ा है अखिल फातिमा जी ये? अच्छा बीपी सिंह, हाँ इसका आंसर बीपी, ये वाले बीपी सिंह, ठीक है ये तो हो गया। मैं अभी करंट का पूछ रही हूँ क्योंकि अभी स्टेट मिनिस्टर वगैरह सारी चीजें चेंज हो गई है। अभी के मुख्य सचिव कौन है मैं ये पूछ रही हूँ। सुधीर रमन, सुधीर रंजन, ठीक है सुधीर रंजन मोहंती। ठीक है फ्रेंड, जिसको नहीं याद है वो याद कर लीजिए क्या है, सुधीर रंजन मोहंती। ठीक है, मैं जल्दी आप लोगों के लिए स्टेट मिनिस्टर जो भी से लेके हर चीज़ के वीडियो लेकर आऊँगी फ्रेंड्स। ठीक है, आ, दो तीन दिन में हम टॉपिक वाइज क्लासेस स्टार्ट कर देंगे, जो भी MPGK के साथ साथ जो भी इंपॉर्टेंट जैसे वाइस प्रेसिडेंट, प्रेसिडेंट, इन सब की लिस्ट भी याद करने के लिए मैं आप लोगों के लिए वीडियो लेकर आऊँगी। ठीक है जी बिल्कुल मोहंती। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
भारत में निर्मित प्रथम बोलती फिल्म कौन सी थी? जल्दी से बता दीजिए बोलती फिल्म। ऑप्शन है आलम आरा, किसान कन्या, राजा हरिश्चंद्र, मदर इंडिया। आप सभी को पता होगा, जल्दी से बता दीजिए मुझे भारत में निर्मित प्रथम बोलती फिल्म। आ, एक, आ, एक जी बिल्कुल आलम आरा। जी मखान जी लाइव क्लास क्या लिखना चाह रहे हैं आप, पूरा लिख दीजिए। अजय बिल्कुल आ, आलम आरा इसका राइट आंसर है, ठीक है। आलम आरा पहली बोलती फिल्म थी, कब आई थी? जी बिल्कुल दिलीप नायक जी ने पहले बता दिया 1931, बिल्कुल सही, 1931 में आई थी आलम आरा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मध्य प्रदेश का कौन सा जिला सरसों और शहद के उत्पादन के लिए प्रसिद्ध है? जल्दी बताइए। ऑप्शन है मुरैना, धार, शहडोल, बैतूल। आशु जी ने बोला है एक मुरैना, ठीक है। और बताइए मध्य प्रदेश का कौन सा सरसों और शहद के लिए? अखिल फातिमा जी, श्रेया जी और कमलेश जी सबने कहा है मुरैना। जी बिल्कुल इसका मुरैना इसका राइट आंसर है, ठीक है। सरसों और शहद के उत्पादन के लिए कौन प्रसिद्ध है? मुरैना, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। मध्य प्रदेश को कब पूर्ण समर्थित राज्य का दर्जा दिया गया? ठीक है, पूर्ण समर्थित राज्य, फुल फ्लेज्ड स्टेट, कब दर्जा मिला उसको? ऑप्शन है 11 नवंबर 1957, 1 नवंबर 1956, 1 नवंबर 1945, 31 नवंबर 1956। कमलेश जी और दिलीप जी ने कहा है फर्स्ट। चलिए और बताइए। टॉपिक वाइज लाइव क्लास मैंने मॉर्निंग में कहा था कि जो मैं पढ़ाने वाला मैं बनाऊंगी, ठीक है, जो नोट्स होंगे वो मैं रिकॉर्डेड करूंगी, लेकिन रात को उसी पे मैं टेस्ट सीरीज बनाऊंगी, तो उसकी अपन लाइव क्लास रखेंगे, ठीक है, कि आप लोगों ने उसको याद किया है और आप लोगों को कितना याद हुआ है, ठीक है। मैंने दिन में जो मैंने लाइव वीडियो बनाया था उसमें पूरा डिस्कस किया था मैंने इस बारे में। जी बिल्कुल इसका राइट आंसर है फर्स्ट नवंबर 1956, ठीक है। फर्स्ट नवंबर 1956 में पूर्ण समर्थित राज्य का दर्जा मिला था मध्य प्रदेश को। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। सशस्त्र सेना ध्वज दिवस इस तिथि को मनाया जाता है, arm forces flag day. Option है 4 दिसंबर, 8 अक्टूबर, 15 सितंबर, 7 दिसंबर। जल्दी से बता दीजिए फ्रेंड्स, सशस्त्र सेना ध्वज दिवस कब मनाया जाता है? अखिल फातिमा जी ने बोला है 7 दिसंबर। चलिए ठीक है, और बताइए इसका क्या आंसर होगा?
मखान जी ने आठ अक्टूबर, जीत सिंह जी ने पंद्रह सितंबर। चलिए ठीक है, मैं इसका राइट आंसर बताती हूँ फ्रेंड्स। इसका राइट आंसर है सात दिसंबर। ठीक है, जिसको भी नहीं याद है वो ये याद कर लीजिए। आर्म फोर्सेस फ्लैग डे कब है? सात दिसंबर को है। ठीक है, आठ अक्टूबर नहीं है, पंद्रह सितंबर नहीं है, इसका राइट आंसर है सात दिसंबर। ठीक है, चलिए बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। फिर से एक डेट का क्वेश्चन, राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस डैश को मनाया जाता है। जल्दी से आंसर बताइए। नेशनल सेफ्टी डे, ऑप्शन है चार मार्च, दस नवंबर, पंद्रह अगस्त, छह जुलाई। राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस। ठीक है, देखिए अगर आपने डेट वाला टॉपिक नहीं पढ़ा होता, डेट नहीं, तो ये दो क्वेश्चन उस समय अगर जिसने पेपर दिए हो तो नहीं पढ़ के ये दो क्वेश्चन उससे छूट जाते। दिलीप नायक जी ने बोला एक, अखिल फातिमा जी ने भी बोला एक। जी बिल्कुल चार मार्च इसका राइट आंसर है। मखान जी बिल्कुल सही है आप, अखिल फातिमा जी बिल्कुल सही आप लोग का आंसर है चार मार्च इसका राइट आंसर है। जी जीत जी, कमलेश जी, फोर मार्च को राष्ट्रीय सुरक्षा दिवस मनाया जाता है। चलिए बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जी श्रेया जी, चार मार्च इसका राइट आंसर है। किसी उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? ठीक है, जल्दी से बता दीजिए फ्रेंड्स, इसका आंसर आप सभी को पता होगा, बहुत बार पूछे जाने वाला क्वेश्चन है ये। किसी उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति किसके द्वारा की जाती है? Chief justice of supreme court, the governor, the prime minister, the president. जल्दी से इसका आंसर बता दीजिए। सूरज प्रताप प्रजापति जी ने बोला एक, अखिल फातिमा जी और कमलेश जी ने बोला है फोर। जी बिल्कुल इसका राइट आंसर है द प्रेसिडेंट. जी जीत सिंह जी बिल्कुल द प्रेसिडेंट इसका राइट आंसर है। राष्ट्रपति द्वारा उच्च न्यायालय के मुख्य न्यायाधीश की नियुक्ति की जाती है। ठीक है, चलिए बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। भारत में पहला इस्पात संयंत्र कहाँ स्थापित हुआ था? ठीक है, स्टील प्लांट सेटअप, पहला स्टील प्लांट सेटअप कहाँ इंडिया में कब हुआ, कहाँ स्थापित हुआ था? जल्दी से आप सभी को इसका आंसर पता होगा। जीत सिंह जी ने कहा है जमशेदपुर। चलिए और बताइए। कमलेश जी, दिलीप जी, जी बिल्कुल इसका राइट आंसर है जमशेदपुर। ठीक है जी हेमंत जी, जमशेदपुर इसका राइट आंसर है। आ, किस ईयर में हुआ था? अखिल फातिमा जी थोड़ा सा आप आसपास ही है। ठीक है, आपने जो ईयर बताया है। जमशेदपुर कहाँ है पहले ये भी बता दीजिए मुझे। ठीक है, तो मैं बता देती हूँ, चलिए झारखंड में है।
ठीक है, जमशेदपुर झारखंड में है, जहाँ पे फर्स्ट स्टील प्लांट सेटअप किया गया था। और ये 1907 जी बिल्कुल अखिल फातिमा जी 1907, ठीक है, 1907 सही है, 1907 में किया गया था। ठीक है, टाटा स्टील कंपनी के द्वारा, बहुत नाम सुना होगा आपने इसका। ठीक है, टाटा स्टील कंपनी के द्वारा जमशेदपुर झारखंड में पहला स्टील प्लांट सेटअप किया गया था इंडिया का। ठीक है, 1907 में। अच्छा, सुरेका रिवर, चलिए ये आपने एडिशनल बताया मुझे, सुरेका रिवर, ठीक है बिल्कुल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय चुनाव आयोग की स्थापना डैश वर्ष में हुई थी। जी बिल्कुल, चलिए अब हम हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, भारतीय चुनाव आयोग की स्थापना किस वर्ष में हुई थी, जल्दी से बता दीजिए। आशु जी ने बोला है 1954। चलिए और बताइए कोई मुझे। जीत सिंह जी ने बोला है 1950। नहीं, चलिए मैं बताती हूँ आपको इसका राइट आंसर। बिल्कुल इसका राइट आंसर है 1950। ठीक है, जिसको भी नहीं याद वो याद कर लीजिए, 1915 में भारतीय चुनाव आयोग की स्थापना हुई थी। ठीक है, 1950 में। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्नलिखित में से नीति आयोग का मुख्य कार्यपालक अधिकारी कौन है? ठीक है, चलिए सीईओ का भी क्वेश्चन आ ही गया है, सभी आपका, आप सभी को इसका आंसर पता था, जल्दी से बता दीजिए मुझे इसमें। सीईओ ऑफ नीति आयोग, कमलेश जी, दिलीप नायक जी ने बोला है आप अमिताभ कांत जी बिल्कुल। और बताइए श्रेया जी, मकान जी, अखिल फातिमा जी बिल्कुल अमिताभ कांत, बिल्कुल इसका राइट आंसर है सीईओ ऑफ नीति आयोग। ठीक है जी बिल्कुल। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। विक्रम पुरस्कार किसे दिया जाता है? ठीक है, किसे दिया जाता है विक्रम अवार्ड? ऑप्शन है युवा खिलाड़ी, सीनियर कोच, सीनियर खिलाड़ी, सहायक स्टाफ। जल्दी से बता दीजिए फ्रेंड्स मुझे किसे दिया जाता है विक्रम पुरस्कार। आशु जी ने बोला है सेकंड सीनियर कोच। चलिए और बताइए मुझे। अखिल फातिमा जी ने युवा खिलाड़ी, कमलेश जी नायक। चलिए मैं बताती हूँ आपको इसका राइट आंसर। जी बिल्कुल आशु जी, इसका राइट आंसर है सीनियर प्लेयर। ठीक है, सीनियर खिलाड़ी को दिया जाता है। ठीक है, एमपीजी के अवार्ड सेक्शन में एमपीजी के बहुत सारे अवार्ड्स हैं, उसमें से एक विक्रम पुरस्कार होता है। ठीक है, आ, उसमें सीनियर खिलाड़ी को दिया जाता है विक्रम पुरस्कार। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
सार्वजनिक सेवा डिलीवरी गारंटी के संबंध में कानून बनाने वाला भारत का पहला राज्य कौन सा है? ठीक है, पब्लिक सर्विस डिलीवरी गारंटी कानून बनाने वाला भारत का पहला राज्य। ऑप्शन है सिक्किम, आंध्र प्रदेश, उड़ीसा, मध्य प्रदेश। अखिल फातिमा जी ने बोला एमपी, दिलीप नायक जी ने बोला सिक्किम। चलिए और बताइए मुझे कोई। कमलेश जी ने भी, जीत सिंह जी ने जी बिल्कुल बिल्कुल सही मकान जी, आ, इसका राइट आंसर है मध्य प्रदेश। ठीक है, हमारा मध्य प्रदेश है जिसने पब्लिक सर्विस डिलीवरी गारंटी में कानून बनाने वाला पहला भारत, भारत का पहला राज्य, ठीक है, मध्य प्रदेश। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत के पहले उप प्रधानमंत्री डैश थे। ठीक है, जल्दी से बता दीजिए, भारत के पहले उप प्रधानमंत्री डैश थे, कौन थे? आप सभी को पता होगा। कमलेश नायक जी ने बोला एक, सरदार वल्लभ भाई पटेल, जीत सिंह जी, अखिल फातिमा जी, सबने बोला है सरदार वल्लभ भाई पटेल जी, बिल्कुल इसका राइट आंसर है सरदार वल्लभ भाई पटेल। ठीक है, सरदार वल्लभ भाई पटेल बिल्कुल इसका राइट आंसर है। ठीक है, अभी उनकी प्रतिमा भी बनाई गई है फ्रेंड्स, तो हो सकता है आने वाले एग्जाम में उनकी प्रतिमा से बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाए, तो उस बारे में आप लोग अच्छे से पढ़ लीजिएगा। ठीक है, जितनी भी चीज़ें नई बनती हैं, जितना भी करेंटली होता है, वो सारी टॉपिक आप उसी टाइम पे पढ़ लिया करिए, एग्जाम के टाइम पे मत रखा करिए, क्योंकि फिर बहुत सारा होता है। कोई भी न्यूज़ आप सुन रहे हैं, जैसे अभी बोगी पुल, पुल के बारे में आपने सुना था, तो जल्दी से उसके बारे में भी पढ़ लीजिए। आपने सरदार वल्लभ भाई पटेल की प्रतिमा के बारे में सुना था, उसके बारे में भी पढ़ लीजिए। सौ रुपये का सिक्का जो कॉइन अटल बिहारी वाजपेयी जी के बर्थ पे बर्थडे के दिन निकाला था, वो उसके बारे में, ये सारे टॉपिक है जो करेंटली होते हैं, आप उसी वक्त पढ़ लिया करिए, एग्जाम टाइम के लिए मत रखा करिए जी। ठीक है, बोगी बिल पुल के बारे में हमारे हमने बना भी रखा है वीडियो, डिस्क्रिप्शन में लिंक है। मैं जल्दी आ, आ, सरदार वल्लभ भाई पटेल की प्रतिमा और जो हंड्रेड रुपये का कॉइन आया था उसके बारे में भी वीडियो बनाने वाली हूँ, तो आप ज़रूर देखिएगा जी बिल्कुल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं अब। एक अभ्यारण्य जो कि श्योपुर में स्थित है। ठीक है, आप फ्रेंड्स देखेंगे सेंचुरी से भी बहुत सारे क्वेश्चन पूछे जाते हैं। ठीक है, जल्दी से बता दीजिए कौन सा अभ्यारण्य है इनमें से जो कि श्योपुर में स्थित है। जल्दी बताइए। ऑप्शन है सोन अभ्यारण्य, कूनो अभ्यारण्य, बांधवगढ़ अभ्यारण्य, घाटीगांव अभ्यारण्य। कमलेश जी, जीत सिंह जी और आशु जी सबने बोला है सेकंड कूनो अभ्यारण्य जी, बिल्कुल इसका राइट आंसर है कूनो अभ्यारण्य जी। मखान जी, दिलीप जी, कूनो अभ्यारण्य इसका राइट आंसर है। ठीक है, श्योपुर में कौन सा अभ्यारण्य है? कूनो अभ्यारण्य। रोहित जायसवाल जी, जय श्री कृष्णा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
भारतीय रेलवे के कायाकल्प नामक नवगठित नवोन्मेष परिषद, इनोवेटिव काउंसिल, ठीक है, इनोवेटिव काउंसिल का नेतृत्व कौन कर रहे हैं? जल्दी से बताइए। भारतीय रेलवे के कायाकल्प नामक नवगठित इनोवेटिव काउंसिल का नेतृत्व कौन कर रहे हैं? जल्दी से बताइए फ्रेंड्स, आपको नहीं पता आप नो लिख के भेज सकते हैं। ऑप्शन है रतन टाटा, दिलीप नायक जी ने बोला है रतन टाटा, ठीक है, और बताइए मुझे। अखिल फातिमा जी ने बोला नारायण मूर्ति, मखान जी, कमलेश जी ने बोला है रतन टाटा जी। बिल्कुल इसका राइट आंसर है रतन टाटा, ठीक है। जिसको भी नहीं याद है वो याद कर लीजिए कौन है, रतन टाटा। इनोवेटिव काउंसिल का नेतृत्व कौन कर रहे हैं? रतन टाटा। सुरेश सिंह जी हेलो। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, निम्न में से कौन सा शहर भारत के किसी प्रदेश की राजधानी नहीं है? जी बिल्कुल अनिल जाट जी, मैं अपना इंट्रोडक्शन डालूंगी, ठीक है, मेरी जॉब से रिलेटेड, मेरी एजुकेशन से रिलेटेड सारा इन्फॉर्मेशन उसकी वीडियो मैं बनाऊंगी, तो वहाँ सबसे आपको मेरे बारे में पता चल जाएगा। Suresh Singh ji hi, welcome to new diamond classes. Makhan ji ने कहा है ए इलाहाबाद, ठीक है। जल्दी बताइए, सात लोग लाइव है। अब मैं ऐसा करूंगी क्योंकि वीडियो लंबा हो जाता है तो, तो टॉप थ्री कमेंट्स, जैसे ही तीन लोगों के कमेंट आएंगे मैं आंसर बता दूंगी और नेक्स्ट क्वेश्चन पे की तरफ अपन बढ़ जाएंगे। जय श्री कृष्णा जी। रोहित जायसवाल जी फटाफट इसका आंसर बता दीजिए, निम्न में से कौन सा शहर भारत के किसी प्रदेश की राजधानी नहीं है? मान सिंह जी हाँ ने कहा है ए इलाहाबाद। जी बिल्कुल सही, इलाहाबाद कैपिटल नहीं है। चलिए अब मुझे फटाफट ये जितनी भी लिखी हुई है सिटी सबसे बता दीजिए किस किस स्टेट की कैपिटल है। पहले रांची, रांची का जल्दी से बता दीजिए ये किस स्टेट का कैपिटल है, क्योंकि मैं आपको कैपिटल करेंसी कंट्रीज़ की याद करने बोलती हूँ तो आपको अपने इंडिया की भी सारी स्टेट की कैपिटल याद होनी चाहिए। जी विराट जायसवाल जी पहला इसका राइट आंसर है बिल्कुल। विराट मैम रिचा राज, जल्दी से बता दीजिए रांची कहाँ की कैपिटल है, कौन से स्टेट की कैपिटल है? झारखंड जी बिल्कुल झारखंड। अब रायपुर, रायपुर किस स्टेट की कैपिटल है? आ, रायपुर है छत्तीसगढ़। जी बिल्कुल रायपुर छत्तीसगढ़ की है। चलिए मैं लिखती जाती हूँ, रांची है झारखंड की।
रायपुर है छत्तीसगढ़। चलिए देहरादून का बताइए फ्रेंड्स, देहरादून कहाँ की है? जी बिल्कुल रायपुर छत्तीसगढ़ की है। देहरादून का बता दीजिए, देहरादून कहाँ की है? जल्दी से लिख दीजिए, देहरादून कौन से स्टेट की कैपिटल है? यूके। जी बिल्कुल, फॉर यूके, उत्तराखंड। ठीक है, बिल्कुल ठीक है। और इलाहाबाद कैपिटल नहीं है, इलाहाबाद उत्तर प्रदेश में आता है, जो कि जिसकी कैपिटल है लखनऊ। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। आपको 29 स्टेट्स की कैपिटल याद होनी चाहिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 2016 में महिला एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी हॉकी टूर्नामेंट किस देश ने जीता? जी कोई बात नहीं सुरेश सिंह जी, नहीं पता आपको। चलिए जल्दी से मुझे इसका आंसर बताइए। ऑप्शन है चीन, भारत, जापान, कोरिया। विराट जायसवाल जी ने कहा है वन चीन। जी बिल्कुल, सिर्फ टॉप थ्री कमेंट्स, उसके बाद मैं आंसर बता दूंगी। मकान जी ने कहा है सी जापान। जल्दी से एक कमेंट और, नहीं पता है आप नो लिख के भेज सकते हैं। चलिए ठीक है, मैं आपको इसका आंसर बताती हूँ फ्रेंड्स। इसका राइट आंसर है इंडिया। ठीक है, भारत इसका राइट आंसर है। 2016 में महिला एशियाई चैंपियंस ट्रॉफी हॉकी टूर्नामेंट भारत ने जीता था। ठीक है, और ये कहाँ आयोजित हुआ था? तो ये सिंगापुर में आयोजित हुआ था। ठीक है, कहाँ आयोजित हुआ था? सिंगापुर में। जी मानसिंह जी, इसका चीन नहीं, इसका भारत राइट आंसर है, भारत ने जीता था और ये हुआ था सिंगापुर में आयोजित हुआ था। चलिए ये उस टाइम के करंट अफेयर का क्वेश्चन था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जुलाई 2017 में आयोजित एशियाई युवा एवं जूनियर भारोत्तोलन प्रतियोगिता में अजय सिंह ने कौन सा पदक जीता था? जल्दी से मुझे इसका आंसर बताइए। नंदराम जी गुड इवनिंग, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। सरिता वर्मा जी हेलो, जल्दी से इसका आंसर बता दीजिए मुझे, क्या होगा, कौन सा पदक जीता था अजय सिंह ने? ऑप्शन है रजत, स्वर्ण, कोई पदक नहीं और कांस्य। विराट जायसवाल जी कह रहे हैं कांस्य, रोहित जी ने कहा है सिल्वर। जी जल्दी से, मखान जी का कहना है एक सिल्वर और प्रशांत शर्मा जी का कहना है रजत। चलिए मैं आपको इसका राइट आंसर बताती हूँ फ्रेंड्स। इसका राइट आंसर है कांस्य। जी नहीं, रजत नहीं है, इसका राइट आंसर है कांस्य, ब्रॉन्ज जीता था उन्होंने। ठीक है, जुलाई 2017 में आयोजित एशियाई युवा एवं जूनियर भारोत्तोलन प्रतियोगिता में अजय सिंह ने कांस्य पदक जीता था। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
जिसको नहीं पता वो याद कर लीजिए। कुंधेई, गोमबेट्टा एवं बोम्मलट्टम निम्नलिखित में से किस कला के प्रकार है? विराट जायसवाल जी मैंने सही बोला ही, क्या बोला था आपने? अच्छा, आप कह रहे हैं सिल्वर उसका राइट आंसर है। जी मैंने कांस्य पढ़ा है, आप फिर भी एक बार चेक करिएगा, अगर वो ग-, सिल्वर ही है तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा ताकि करेक्शन किया जा सके, ठीक है। अभी आप ये नेक्स्ट क्वेश्चन है, इसका आंसर बताइए। अनिल जाट जी ने बोला है फोर, कठपुतली तमाशा। चलिए जल्दी से और बताइए इसका आंसर। किस कला के प्रकार है कुंधेई, गोमबेट्टा एवं बोमालट्टम? जल्दी से बता दीजिए। सुरेश सिंह जी ने कहा ऐसी लोक कथाएं। जी चलिए मैं इसका राइट आंसर बताती हूँ आपको। प्रशांत जी ने कहा है लोक नृत्य, नंदराम जी कह रहे हैं ए लोक नृत्य और अनिल जाट जी फोर जी। अनिल जाट जी बिल्कुल सही आंसर है इसका, कठपुतली तमाशा। जी मखान जी इसका ए नहीं, अ, फोर, अ, डी वाला राइट आंसर है कठपुतली तमाशा, ठीक है। ये तीनों किससे, किस कला के प्रकार है? कठपुतली तमाशा के, ठीक है। याद कर लीजिए आप लोग, कुंधेई, गोमबेट्टा एवं बोमालट्टम किस कला के प्रकार है? कठपुतली तमाशा। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। आर्य समाज की स्थापना कब हुई थी? जल्दी से मुझे इसका आंसर बता दीजिए। आर्य समाज की स्थापना कब हुई थी? ऑप्शन 1875, 1881, 1872, 1880। जल्दी से मुझे इसका आंसर बता दीजिए। मैम तुक्का मार सकते हैं या नो ही लिख दे? बिल्कुल तुक्का मारिए। तुक्का मतलब क्या, आप अनुमान लगाइए, ठीक है। बिल्कुल आपको, क्योंकि व्यापम में नेगेटिव मार्किंग नहीं है तो आपको क्वेश्चन छोड़ के तो आना नहीं है, आपको टिक तो करना ही है। नंदराम जी कह रहे हैं बी 1881, अनिल जाट जी ने कहा 1872, सुरेश 1872, प्रशांत जी ने भी 1872। चलिए फ्रेंड्स मैं इसका राइट आंसर आपको बताती हूँ, आप याद कर लीजिए। आर्य समाज वगैरह इन सबके ईयर पूछे जाते हैं। इसका स्थापना कब हुई थी? तो हुई थी 1875 में। हम सब याद कर लेते हैं कि किसने स्थापना की थी, लेकिन आपको उसका ईयर भी याद करना है, ठीक है। अब हम याद कर लेंगे कि आर्य समाज की स्थापना कब हुई थी, 1875 में हुई थी। चलिए अब आप सभी को पता होगा, लेकिन फिर भी मैं आपसे पूछ रही हूँ कि इसकी स्थापना किसने की थी। जल्दी से मुझे बता दीजिए इसकी स्थापना किसने की थी, आर्य समाज की स्थापना 1875 में आर्य समाज की स्थापना हुई थी, वो किसने की थी?
राजा राम मोहन राय प्रशांत जी कह रहे हैं, स्वामी दयानंद सरस्वती। शिवम तिवारी जी ने कहा है दयानंद सरस्वती जी बिल्कुल सही। राजा राम मोहन राय नहीं है, वो ब्रह्म समाज, आर्य समाज जो है वो दयानंद सरस्वती जी ने की है। ठीक है, शिवम तिवारी जी बिल्कुल सही, मुंबई में, मुंबई में की थी दयानंद सरस्वती जी ने। ठीक है, याद रखिएगा दयानंद सरस्वती जी ने आर्य समाज की स्थापना की थी 1875 मुंबई में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत का सबसे बड़ा संग्रहालय यहाँ स्थित है। ये क्वेश्चन देखिए हमने पिछले आ, कल के दिन जो पढ़ी थी शिफ्ट उसमें भी पूछा गया था, थोड़ा सा आ, अलग तरीके से पूछा गया था कौन सा है और ये पूछ रहा है कहाँ है, और मैंने आंसर भी बताया था आपको इसका। जल्दी से बता दीजिए कहाँ पर है सबसे बड़ा संग्रहालय और कौन सा है, ये भी नाम बताइएगा। सिक्स्थ कोलकाता जी, और बताइए शिवम तिवारी जी ने कहा है, और क्या नाम है उसका, वो नाम भी बताना है आपको उस संग्रहालय का नाम, क्योंकि कल हम पढ़ चुके हैं वो चीज़। सुरेश जी कह रहे फोर्थ दिल्ली, प्रशांत जी ने कहा है दिल्ली, सरिता वर्मा जी ने दिल्ली। जी नहीं, बिल्कुल बिल्कुल नहीं, आप लोग ने कल के वीडियो, आप जो भी क्वेश्चन देख रहे हैं प्लीज़ याद रहिए, ऐसे भूलिए मत जी। नंदराम जी कह रहे हैं कोलकाता, बिल्कुल सही, कल ही हमने ये क्वेश्चन पढ़ा था। ठीक है, अनिल जाट जी ने कहा है कोलकाता, मान सिंह जी दिल्ली नहीं है कोलकाता है, मैंने बताया भी था सबसे बड़ा संग्रहालय कोलकाता में है। अब उस उस संग्रहालय का नाम बता दीजिए, क्योंकि कल के क्वेश्चन में उस संग्रहालय का नाम ही पूछा गया था और मैंने आपको एडिशनल में बताया था कि वो कोलकाता में है। जल्दी से बता दीजिए क्या नाम है उस सबसे बड़े संग्रहालय का। भारतीय संग्रहालय जी, शिवम तिवारी जी बिल्कुल सही, भारतीय संग्रहालय नाम है। आप प्लीज़ वीडियो देख रहे हैं तो आप क्वेश्चंस लर्न करते जाया करिए साथ के साथ, ठीक है, क्योंकि कल ही हमने ये पढ़ा है, ये क्वेश्चन पढ़ा है हमने, तो हमें याद रहना चाहिए। भारतीय संग्रहालय नाम है, सबसे बड़ा संग्रहालय है जो कि, और कहाँ पर है ये? कोलकाता में। जी हाँ, कल मैंने आपने कहा था बिल्कुल, तो है ना भारतीय संग्रहालय सबसे बड़ा संग्रहालय है भारतीय संग्रहालय, जो कि कहाँ है? कोलकाता में है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 1977-78 के दौरान मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री एवं भाजपा के सदस्य थे। ऑप्शन है रामविलास पासवान, ए बी वाजपेयी, कैलाश चंद्र जोशी, दिग्विजय सिंह। जल्दी से बता दीजिए 1977-78 के दौरान मध्य प्रदेश के मुख्यमंत्री कौन थे? मैंने अपने पिछले वीडियोस पढ़ाए हैं, मैंने उनमें आपको कहा था कि आपको सीएम की लिस्ट, पीएम के लिस्ट, प्रेसिडेंट की लिस्ट, वाइस प्रेसिडेंट की लिस्ट, सबकी लिस्ट आपको याद होनी चाहिए। तो मुझे जल्दी से इसका आंसर बता दीजिए क्या होगा। अगर आप लोगों ने वो लिस्ट याद कर रखी है तो आप इसका आंसर दे देंगे।
जल्दी से बताइए। अनिल जाट जी ने कहा है कैलाश चंद्र जोशी बी, नरेंद्र राम जी ने भी कहा है बी, अरविंद शाह जी ने कहा है थ्री, कैलाश चंद्र जोशी जी बिल्कुल इसका राइट आंसर है कैलाश चंद्र जोशी। ठीक है, जिसको नहीं याद है प्लीज वो लिस्ट याद कर ले, chief minister, prime minister, president, vice president, इन सब की लिस्ट आपको याद करनी है। ठीक है, किसी से भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है। तो इसका राइट आंसर है कैलाश चंद्र जोशी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। मध्य प्रदेश के किस जिले में गन कैरेज कारखाना स्थित है? ये क्वेश्चन भी रिपीट हुआ है, जल्दी से मुझे इसका आंसर दे दीजिए। मान सिंह जी ने कहा है सी जबलपुर। जी और बताइए, ऑप्शन है बरवानी, ग्वालियर, जबलपुर, भोपाल। दिलीप नायक जी ने कहा है थ्री, अरविंद शाह जी ने कहा तुक्का, अच्छा ठीक है, तुक्के भी चले जाते हैं। प्रशांत जी जबलपुर, शिवम जी जबलपुर जी बिल्कुल आप लोगों को याद है, इसका राइट आंसर है जबलपुर। ठीक है, मध्य प्रदेश के किस जबलपुर में गन कैरेज कारखाना स्थित है। जी नहीं अनिल जाट जी, इसका राइट आंसर है जबलपुर। ठीक है, याद कर लीजिए आप लोग, ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है, पहले भी ये क्वेश्चन पूछा गया था, तो इसका राइट आंसर है जबलपुर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मंगलयान का प्रक्षेपण किस केंद्र से हुई थी? जल्दी से बता दीजिए मुझे। सरिता वर्मा जी जबलपुर जी बिल्कुल उसका राइट आंसर था जबलपुर। हम हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे हैं अब, जल्दी से बता दीजिए मुझे। ऑप्शन पढ़ देती हूँ मैं आपके लिए। थुम्बा इलेक्ट्रो इलेक्ट्रियल रॉकेट लॉन्चिंग केंद्र तिरुवनंतपुरम, इसरो उपग्रह केंद्र बेंगलुरु, सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र, सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्रीहरिकोटा। जी बिल्कुल सी इसका राइट आंसर है, सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र हरि श्रीहरिकोटा। ठीक है, मखान जी कह रहे बफरिंग हो रही है। बफरिंग सबको प्रॉब्लम हो रही है क्या बफरिंग की? अगर एक साथ सबको प्रॉब्लम हो रही है तो हाँ मेरे नेट का फॉल्ट है, लेकिन अगर सिर्फ पर्टिकुलर किसी को हो रही है तो हो सकता है उनका डाटा खत्म हो गया है। मान सिंह जी भी कह रहे बफरिंग, ठीक है। चलिए इसका राइट आंसर है सतीश धवन अंतरिक्ष केंद्र श्री हरिकोटा। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए और ये कब हुआ था? तो ये हुआ था फाइव पाँच नवंबर। चलिए अब देखते हैं अगला क्वेश्चन। जी बिल्कुल, चलिए पहला क्वेश्चन देखते हैं हम। लोकसभा के वर्तमान अध्यक्ष कौन है?
रुक जाते हैं थोड़ा सा, बफरिंग को थोड़ा सा देख। दिनेश पंचाल जी आ, ए बोला आपने, सुमित्रा महाजन, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। चलिए क्वेश्चन है, लोकसभा के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? और आ, जी बिल्कुल सिक्सटीन एम पी पी एस का लगा हुआ है ये, अब इसको फोर्टी करवाना पड़ेगा मेरे ख्याल से, सिक्सटीन भी सफिशिएंट रहता है, पर ठीक है प्रॉब्लम हो रही है, कब, रात के वक्त नेटवर्क में कुछ प्रॉब्लम हो जाती है, ठीक है। तो इसका फ्रेंड्स राइट आंसर है सुमित्रा महाजन, ठीक है। लोकसभा के वर्तमान अध्यक्ष कौन है? सुमित्रा महाजन। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। जी बिल्कुल शिवम तिवारी जी, सुमित्रा महाजन जो कि इंदौर से थी, बिल्कुल सही। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है, किसने मूल शिक्षा योजना वर्धा को प्रस्तावित किया था? जल्दी से बता दीजिए मुझे इसका आंसर। ऑप्शन है एस एन बनर्जी और विना विनोबा भावे, महात्मा गांधी, लाला लाजपत राय। जल्दी से मुझे इसका आंसर बता दीजिए, जल्दी से मुझे इसका आंसर बता दीजिए। बफरिंग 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 बफरिंग, मैं खुद परेशान हो गई हूँ इस बफरिंग से फ्रेंड्स। ठीक है, तो ठीक है मैं रुकी हूँ आप लोगों के लिए, आपका बफरिंग खत्म होके जब ये क्वेश्चन आप लोग के सामने आएगा। शिवम तिवारी जी ने कहा है महात्मा गांधी, विनोबा भावे, विनोबा भावे। चलिए मैं बताती हूँ आपको इसका राइट आंसर फ्रेंड। इसका राइट आंसर है महात्मा गांधी, ठीक है, विनोबा भावे नहीं है, इसका राइट आंसर है महात्मा गांधी। किसने मूल शिक्षा योजना वर्धा को प्रस्तावित किया था? तो वो है महात्मा गांधी, ठीक है फ्रेंड्स। जी बिल्कुल, थोड़ा सा एडजस्ट कर लीजिए, कुछ दिनों में मैं इसका उदाहरण ढूंढती हूँ, कुछ तो उदाहरण नहीं मतलब सॉल्यूशन ढूंढती हूँ। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। विंध्या एवं सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला के बीच कौन सी प्रमुख नदी बहती है? जल्दी से बताइए इसका आंसर। ऑप्शन है नर्मदा, केन, ताप्ती, सोन। विंध्या एवं सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला के बीच कौन सी प्रमुख नदी बहती है? उदय जी हेलो, जल्दी से मुझे इसका आंसर बता दीजिए। आपको नहीं पता आप नो भी लिख सकते हैं। मैं टॉप थ्री कमेंट का वेट करती हूँ बस, उसके बाद मैं आंसर बता दूंगी। मखान जी ने कहा है ताप्ती।
सुरेश सिंह जी भी कह रहे हैं ताप्ती, ठीक है। चलिए मैं आपको बताती हूँ इसका राइट आंसर क्या है फ्रेंड्स। मान सिंह जी ने कहा है ताप्ती, जी नहीं, इसका आंसर ताप्ती नहीं है, इसका आंसर, राइट आंसर है नर्मदा। ठीक है फ्रेंड्स, याद कर लीजिए। जी शिवम तिवारी जी, सरिता जी, बिल्कुल नर्मदा इसका राइट आंसर है। विंध्या एवं सतपुड़ा पर्वत श्रृंखला के बीच नर्मदा नदी बहती है। ठीक है, नर्मदा इसका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जी अनिल जाट जी, बिल्कुल पहला इसका नर्मदा राइट आंसर है। हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, बचपन बचाओ आंदोलन के संस्थापक कौन है? सबको पता होगा इसका आंसर, फटाफट मुझे बता दीजिए। ऑप्शन है मेधा पाटकर, कैलाश सत्यार्थी, क्रांति शाह, शांता सिन्हा। जल्दी से मुझे इसका आंसर बता दीजिए। बचपन बचाओ आंदोलन, शिवम तिवारी जी ने कहा है मेधा पाटकर होगा। थर्टीन का बचपन बचाओ आंदोलन, शिवम तिवारी जी एक बार आ, अच्छे से बचपन बचाओ आंदोलन ऑप्शन आप अच्छे से पढ़ लीजिए, शायद आपको आंसर। उदय जी ने कहा है, सरिता जी ने कहा है बी कैलाश सत्यार्थी जी बिल्कुल सही है, कैलाश सत्यार्थी इसका राइट आंसर है। ठीक है, कैलाश सत्यार्थी इसका राइट आंसर है। जी मखान जी बी कैलाश सत्यार्थी इसका राइट आंसर है। इनको 2014 में इस चीज़ के लिए नोबेल पुरस्कार भी मिला था। ठीक है, नोबेल पुरस्कार भी मिला है। जी बिल्कुल शिवम तिवारी जी, कैलाश सत्यार्थी इसका राइट आंसर है, बचपन बचाओ आंदोलन, और इसके लिए इन्हें 2014 में नोबेल पुरस्कार मिला है। अखिल फातिमा जी हेलो, चलिए ठीक है, तो सेकंड इसका राइट आंसर था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जी बिल्कुल अखिल फातिमा जी उसका राइट आंसर था बी। आ, अब नेक्स्ट क्वेश्चन पे है हमारे, उत्तरी विंध्य में बसा पवित्र शहर कौन सा है? अच्छा आ, उसका आंसर था, ठीक है शिवम तिवारी जी, मैं वो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ गई थी तो मुझे लगा आप उसका बता रहे हैं। चलिए ठीक है, उत्तरी विंध्य में बसा पवित्र शहर कौन सा है? जल्दी से बता दीजिए मुझसे, मुझे इसका आंसर। ऑप्शन है उज्जैन, चित्रकूट, सांची, शिवपुरी। उदय जी ने कहा है बी चित्रकूट, अनिल जी जाट जी ने कहा है चित्रकूट, मान सिंह जी, मकान जी और शिवम जी सब जी बिल्कुल सही आंसर है इसका चित्रकूट। ठीक है, उत्तरी विंध्य में बसा पवित्र शहर कौन सा है? चित्रकूट है। ठीक है फ्रेंड्स, जी कमलेश नायक जी सेकंड इसका राइट आंसर है। स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जी बिल्कुल चित्रकूट राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
ओमकारेश्वर मंदिर डैश नदी के तट पर स्थित है। जल्दी से बताइए इस क्वेश्चन का आंसर। जी बिल्कुल शिवम तिवारी जी। अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, ओमकारेश्वर मंदिर डैश नदी के तट पर स्थित है। जल्दी से बता दीजिए। ऑप्शन है नर्मदा, ताप्ती, गोमती, त्रिवेणी। रोहित जायसवाल जी, अनिल जी ने कहा है पहला नर्मदा, सब कह रहे हैं नर्मदा जी, बिल्कुल सही है, इसका राइट आंसर है नर्मदा। ठीक है, ओमकारेश्वर मंदिर नर्मदा नदी के तट पर स्थित है। और कहाँ पर है, जगह बताइए मुझे, कौन सी जगह पर है ओमकारेश्वर मंदिर? जल्दी से जिसको पता है ओमकारेश्वर मंदिर कहाँ है वो जगह मुझे बता दीजिए। जी अखिल फातिमा जी, इसका राइट आंसर है नर्मदा। अब वो जगह बताइए, ओमकारेश्वर मंदिर किस जगह पर है? जी नंदराम जी, ये इसका राइट आंसर है। ओमकारेश्वर मंदिर किस जगह पे आपको पता? जी खंडवा, खंडवा, खंडवा। जी बिल्कुल सरिता जी, शिवम जी, रोहित जी, खंडवा में है। ठीक है, तो ओमकारेश्वर मंदिर कहाँ पर है? खंडवा में है। और किस नदी के तट पर है? तो नर्मदा नदी के तट पर है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जी बिल्कुल खंडवा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा विश्व विरासत स्थल नहीं है? ठीक है, आप लोग जल्दी से कम, जल्दी जल्दी कमेंट टाइप कीजिए, क्योंकि आप ही लोग कहते हैं कि जल्दी जल्दी बताया करें, तो अब मैं वेट, ज़्यादा वेट ना करके फटाफट आपको आंसर बता देती हूँ, इसलिए कोशिश किया करिए कि थोड़ा सा जल्दी टाइप करके भेज सके। ठीक है, अब इसका जल्दी से नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया हमारा, निम्नलिखित में से कौन सा विश्व विरासत स्थल नहीं है? ऑप्शन है पेंच राष्ट्रीय उद्यान, मखान जी ने कहा है बी, शिवम तिवारी जी कह रहे हैं पेंच नेशनल, अखिल फातिमा जी भी पेंच, दिलीप ने जी बिल्कुल सब सही है, दिलीप जी, कमलेश जी, अखिल फातिमा जी, इसका राइट आंसर है पेंच नेशनल पार्क। ठीक है, पेंच नेशनल पार्क विश्व विरासत स्थल नहीं है। ठीक है, जिसको नहीं याद है वो याद कर लीजिए। जी कमलेश जी, रोहित पेंच है, रोहित जी इसका आंसर पेंच है। ठीक है, पहला है पेंच राष्ट्रीय उद्यान नहीं है विश्व विरासत। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। नीति आयोग द्वारा निम्नलिखित प्रदेशों में से किस प्रदेश को किसानों के लिए सर्वाधिक अनुकूल प्रदेश का दर्जा दिया गया? जल्दी से बताइए मुझे। ऑप्शन है राजस्थान, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र, पंजाब। किसानों के लिए सर्वाधिक अनुकूल प्रदेश का दर्जा किसे मिला है नीति आयोग के द्वारा? जल्दी से बता दीजिए मुझे इसका आंसर।
उदय जी बोल रहे हैं बी मध्य प्रदेश। जी और बताइए। बफरिंग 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 ऐसा हो रिवॉल्यूशन की वजह से भी होता है क्या? क्योंकि मैं बहुत हाई रिवॉल्यूशन में वीडियो शूट करती हूँ। मैं एक काम करती हूँ, उसका रिवॉल्यूशन कम करके देखती हूँ, ठीक है। मैं जो वीडियो शूट कर रही हूँ उसका रिवॉल्यूशन का महाराष्ट्र। जी बिल्कुल इसका राइट आंसर है महाराष्ट्र, ठीक है। नीति आयोग ने किसको दर्जा दिया है? किसानों के लिए सर्वाधिक अनुकूल महाराष्ट्र को, ठीक है। जिसे नहीं याद है वो याद कर लीजिएगा, महाराष्ट्र इसका राइट आंसर है, ठीक है। बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। काकरापार परमाणु शक्ति केंद्र देश में स्थित है। नेट का प्रॉब्लम तो मुझे भी समझ में नहीं आ रहा है। शिवम तिवारी जी, जी बिल्कुल उसका महाराष्ट्र आंसर था। अब हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे है, काकरापार परमाणु शक्ति केंद्र देश में स्थित है, कहाँ स्थित है? आ, मध्य प्रदेश, सब मध्य प्रदेश बोल रहे हैं, ठीक है। जल्दी से मुझे इसका राइट आंसर बता दीजिए। रोहित जायसवाल जी बोल रहे हैं तमिलनाडु, जी नहीं। तो फ्रेंड्स मैं बताती हूँ आपको इसका राइट, जी अखिल फातिमा जी बिल्कुल सही, शिवम जी बिल्कुल सही, इसका राइट आंसर है गुजरात, ठीक है। गुजरात इसका राइट आंसर है। काकरापार परमाणु शक्ति केंद्र गुजरात में स्थित है। ये क्वेश्चन बहुत बार पूछा जाता है, प्लीज फ्रेंड्स आप याद कर लीजिए, ठीक है। गुजरात इसका राइट आंसर है। काकरापार परमाणु शक्ति केंद्र कहाँ पर है? गुजरात में स्थित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। 2017 में किस राज्य ने रणजी ट्रॉफी जीतकर इतिहास रचा? जी अखिल फातिमा, अब हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, 2017 में किस राज्य ने रणजी ट्रॉफी जीतकर इतिहास रचा? जल्दी से बता दीजिए। ऑप्शन है झारखंड, गुजरात, केरल, असम। जल्दी से मुझे इसका आंसर बता दीजिए, नहीं पता है आप नो लिख के भेज सकते हैं। 2017 में किस राज्य ने रणजी ट्रॉफी जीतकर इतिहास रचा? दिलीप नायक जी ने बोला गुजरात, मकान जी कह रहे केरल, रोहित जी कह रहे झारखंड। चलिए फ्रेंड्स मैं आपको इसका राइट आंसर बताती हूँ। जी अनिल जाट जी गुजरात, जी बिल्कुल आर्मी नोटिफिकेशन गुजरात इसका राइट आंसर है, ठीक है। गुजरात इसका राइट आंसर है। 2017 में किस राज्य ने रणजी ट्रॉफी जीतकर इतिहास रखा? तो वो है गुजरात, ठीक है। पहली बार रणजी ट्रॉफी जीती थी गुजरात ने और सबसे ज्यादा रणजी ट्रॉफी जीती हुई है मुंबई ने, ये भी आप याद कर लीजिए, सबसे ज्यादा रणजी ट्रॉफी मुंबई ने जीती है ये। जी अखिल फातिमा जी इसका राइट आंसर गुजरात है, ठीक है।
जी हाँ, हाँ, इनने और इन्फॉर्मेशन दी है, कैप्टन पार्थिव पाटिल थे टीम के। जी बिल्कुल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किस भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी को आईओसी एथलीट आयोग का सदस्य नामित किया गया है? आईओसी एथलीट आयोग का सदस्य नामित किया गया है, जल्दी से बता दीजिए। ऑप्शन है श्रीकांत किदम्बी, प्रकाश पादुकोण, पीवी सिंधु, साइना नेहवाल। जल्दी से मुझे इसका आंसर बता दीजिए। किस भारतीय बैडमिंटन खिलाड़ी को आईओसी एथलीट आयोग का सदस्य नामित किया गया है? आप ऑप्शन लिख के, क्वेश्चन नंबर लिख के ऑप्शन भी भेज सकते हैं। जी बिल्कुल, आ, मैंने बोला है ना, तीन कमेंट आते ही मैं आंसर बता दूंगी। तीन लोगों के कमेंट आते ही मैं आंसर बता दूंगी, इसलिए आप लोग फटाफट कमेंट किया करिए ताकि मैं आंसर बता दूं। सब क्या फोर, कमेश कमलेश जी ने कहा है फोर जी, उदय हाँ जी ने कहा है जी बिल्कुल, साइना नेहवाल इसका राइट आंसर है। ठीक है फ्रेंड्स, साइना नेहवाल है, जिसको नहीं याद है वो याद कर ले, साइना नेहवाल इसका राइट आंसर है। ठीक है, चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जी मानसिंह जी, साइना नेहवाल इसका राइट आंसर है। तो फ्रेंड्स हमने ट्वेंटी एट अगस्त की फर्स्ट शिफ्ट देख ली है, अब हम सेकंड शिफ्ट देखेंगे ट्वेंटी एट अगस्त की। अगर आगे बढ़ने से पहले फ्रेंड्स जो भी नए हैं हमारे चैनल पे, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। और वीडियो पसंद आए फ्रेंड्स तो लाइक ज़रूर कीजिएगा और अपने फ्रेंड्स में शेयर ज़रूर कीजिएगा। चलिए हम देखते हैं पहला क्वेश्चन। झेलम, चेनाब, रावी, व्यास और सतलज डैश की सहायक नदियां हैं। उम्मीद है इसका आंसर आप सभी को पता होगा, जल्दी से मुझे इसका आंसर बता दीजिए। ऑप्शन है कावेरी, नर्मदा, ब्रह्मपुत्र, सिंधु। अखिल, अच्छा ओके, झेलम, चेनाब, रावी, व्यास और सतलज डैश की सहायक नदियां हैं। जल्दी से तीन कमेंट आ जाएंगे आंसर्स के और मैं आंसर आपको बता दूंगी, इसलिए आप फटाफट कमेंट कीजिए। आपको नहीं पता है आप नो का कमेंट भी कर सकते हैं। आर्मी नोटिफिकेशन ने कहा है फोर, सिंधु मखान जी ने भी फोर, रोहित जायसवाल जी ने ब्रह्मपुत्र। ठीक है फ्रेंड्स, जी बिल्कुल, सबसे अखिल फातिमा जी, दिलीप नायक जी, इसका राइट आंसर है सिंधु। ठीक है, सिंधु इसका राइट आंसर है। जी उदय जी, सिंधु इसका राइट आंसर है। झेलम, चेनाब, रावी, व्यास और सतलज सिंधु की सहायक नदियां हैं। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
मध्य प्रदेश के राज्यपाल कौन हैं? ठीक है जी, अखिल फातिमा जी सिंधु था। अब हम हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, मध्य प्रदेश के राज्यपाल कौन है? जल्दी से बताइए मुझे इसका आंसर। ऑप्शन है ओम प्रकाश कोहली, राम नरेश यादव, बलराम दास टंडन, सीता शरण शर्मा। जल्दी से बता दीजिए, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन पे है हम, मध्य प्रदेश के राज्यपाल कौन है? ठीक है, आ, जी हाँ थे, बिल्कुल थे, उस समय पूछा गया था जब ये हैं। जी इसका राइट आंसर है आ, जी अभी आनंदीबेन पटेल है। आ, पहले तो कौन थे? ओम प्रकाश कोहली, लेकिन उनका कार्य किसने कार्यकाल किसने संभाल रखा था? आनंदीबेन जी ने। ठीक है जी हाँ, अब आनंदीबेन पटेल है, बिल्कुल सही। ठीक है, तो इसका आंसर था ओम प्रकाश कोहली, लेकिन अभी कौन है? आनंदीबेन पटेल। जी चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मध्य प्रदेश में बैंक नोट मुद्रणालय कहाँ स्थित है? जी हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, मध्य प्रदेश में बैंक नोट मुद्रणालय कहाँ है? अखिल फातिमा जी ने कहा है देवास। जी बिल्कुल, इसका राइट आंसर है देवास। ठीक है फ्रेंड्स, देवास इसका राइट आंसर है। और सिक्योरिटी पेपर मिल कहाँ पे है फ्रेंड्स? जल्दी से यही चार ऑप्शन है। सिक्योरिटी पेपर मिल, जी बिल्कुल दे, देवास इसका राइट आंसर है। मध्य प्रदेश में प्रिंटिंग प्रेस कहाँ पे है? Bank note printing printing press Dewas में है। अब मैं आपसे पूछ रही हूँ security paper mill, security paper mill कहाँ पर है? ये क्वेश्चन पहले भी आ चुका है सिक्योरिटी पेपर मिल का। जल्दी से यही चार ऑप्शन है आपके पास सिक्योरिटी पेपर मिल के लिए। कहाँ पर स्थित है सिक्योरिटी पेपर मिल? जल्दी से। नेपानगर। चलिए और बताइए सिक्योरिटी पेपर मिल। जी बिल्कुल होशंगाबाद, सिक्योरिटी पेपर मिल है होशंगाबाद में, बिल्कुल सही। चलिए जिनको याद नहीं है वो याद कर लीजिए, सिक्योरिटी पेपर मिल होशंगाबाद और bank note printing press Dewas. चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
सिक्योरिटी पेपर मिल होशंगाबाद में है, है ना। आ, एक बार चेक कर लीजिएगा आप लोग, मैंने होशंगाबाद ही पढ़ रखा है, आप लोग एक बार फिर भी चेक कर लीजिएगा, अगर मैं गलत हूँ तो कमेंट में जाके प्लीज़ सही कर दीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हमारा, वह राष्ट्रपति कौन है जिनका सबसे लंबी अवधि का कार्यकाल रहा है? ठीक है, कौन से राष्ट्रपति हैं वो जिनका कार्यकाल सबसे लंबी अवधि का है? ऑप्शन है राजेंद्र प्रसाद, जाकिर हुसैन, एस राधाकृष्णन, हामिद अंसारी। जल्दी से मुझे इसका आंसर बता दीजिए, जल्दी से मुझे बता दीजिए। हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे हमारे, वह राष्ट्रपति कौन है जिनका सबसे लंबी अवधि का? मखान जी ने कहा ए राजेंद्र प्रसाद, ठीक है, और बताइए जल्दी बताइए। जी बिल्कुल, सब कह रहे हैं राजेंद्र प्रसाद, बिल्कुल सही आंसर है राजेंद्र प्रसाद। ठीक है, राजेंद्र प्रसाद इसका बिल्कुल सही आंसर है। ठीक है, इनका कार्यकाल रहा था 1915 से 1962 तक। जी नहीं नंदराम जी, सी नहीं, इसका राइट आंसर है एक राजेंद्र प्रसाद। और कार्यकाल भी आप इनका याद कर लीजिए 1915 से 1962। ठीक है फ्रेंड्स, 1915 से 1962 इनका कार्यकाल रहा था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सेबी का अध्यक्ष कौन है? जल्दी से बताइए सेबी का अध्यक्ष कौन है? ऑप्शन है अजय त्यागी, एच जयशंकर, सीबी भावे, यूके सिन्हा। जी बिल्कुल दो। अब ये क्वेश्चन है हमारा, सेबी का अध्यक्ष कौन है? जी हाँ, 12 साल तक था, 1915 से 1962। अब हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे सेबी का अध्यक्ष कौन है, जल्दी से बता दीजिए मुझे, और प्लीज करेंटली आप चेकआउट कर लीजिएगा, ठीक है, चेंज तो नहीं हो गए हैं, ये आप पता कर लीजिएगा। सेबी का अध्यक्ष कौन है अभी मुझे जल्दी से बता दीजिए। जी बिल्कुल, एक कमलेश जी आर्मी नोटिफिकेशन, अखिल फातिमा, अजय त्यागी। ठीक है, इसका राइट आंसर है अजय त्यागी। सेबी का अध्यक्ष कौन है? अजय त्यागी। अब मुझे सेबी का फुल फॉर्म जल्दी से टाइप करके भेज दीजिए। ठीक है, थोड़ा सा लंबा फुल फॉर्म है तो आपको टाइम लग सकता है, जल्दी से बता दीजिए। जी अजय त्यागी बिल्कुल। अब मुझे सेबी का फुल फॉर्म बता दीजिए फ्रेंड्स, मैं रुकी हूँ आप लोगों के रिप्लाई के लिए क्योंकि थोड़ा लंबा फुल फॉर्म है, आप लोग को टाइप। अखिल फातिमा जी नो, अच्छा नहीं पता है आपको सेबी का फुल फॉर्म, बिल्कुल पता करके रखना चाहिए आपको सेबी का फुल फॉर्म। अच्छा अभी भी त्यागी है जी बिल्कुल, इसलिए कहा था मैंने अभी भी त्यागी है, बहुत अच्छी बात है, लेकिन हो सकता है चेंज हो जाए, हो सक हो गए हो, इसीलिए मैंने आपको कहा कि चेक कर लीजिएगा। मुझे सेबी का फुल फॉर्म बता दीजिए जल्दी से, मैं वेट कर रही हूँ आप लोगों के रिप्लाई का।
जल्दी से आपको। जी नहीं, मैं इंदौर से नहीं हूँ, बिल्कुल नहीं हूँ मैं इंदौर से। हाँ, ये जो इंट्रोडक्शन है इसका वीडियो मैं अलग से बनाऊंगी फ्रेंड्स। आ, तो अभी अपन पेपर पढ़ते हैं, ठीक है। मैं मेरे इंट्रोडक्शन का वीडियो अलग से बना दूंगी। सिक्योरिटी एक्सचेंज लिखना चाह रहे थे, आ, थोड़ा सा बी थोड़ा सा गलत हो रहा है, बी से बैंक नहीं है जी, नहीं बी से बैंक नहीं है, बाकी सही था। सिक्योरिटीज ऑफ एक्सचेंज, बी से बैंक नहीं है, बी से है बोर्ड, ठीक है, securities and exchange board of India, ठीक है। क्या है इसका? Security and exchange board of India. Please आप याद कर लीजिएगा इसका full form, securities and exchange board of India. चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जी बिल्कुल, बोर्ड ऑफ इंडिया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, जनसंख्या के आधार पर मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा शहर है। ठीक है, जनसंख्या के आधार पर मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा शहर है, कौन सा शहर है जल्दी बता दीजिए। इंदौर, ग्वालियर, जबलपुर, भोपाल। प्रभुदास जी ने कहा है इंदौर, ठीक है। और बताइए जल्दी से इसका आंसर बता दीजिए फ्रेंड्स। जनसंख्या के आधार पर अनिल जाट जी इंदौर जी बिल्कुल सही है, इंदौर इसका राइट आंसर है। जनसंख्या के आधार पर मध्य प्रदेश का सबसे बड़ा शहर है इंदौर। जी बिल्कुल सभी सही है, इंदौर इसका राइट आंसर है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। भारत में कितनी अनुसूचित भाषाएं मान्यता प्राप्त है? ठीक है, जल्दी बता दीजिए कितने लैंग्वेजेस को मान्यता प्राप्त है, शेड्यूल्ड लैंग्वेजेस जल्दी बता दीजिए। जी बिल्कुल, मैंने तीन कमेंट पे ही, ये ऐसा होता है मैं आप बोल रही हूँ आपके पास थोड़ा सा लेट जाता है, पाँच छः सेकंड बाद आप लोगों को वो चीज़ दिखाई देती है, ठीक है। जो मैं आपको बता रही हूँ वो थोड़ी देर बाद आप तक पहुँचती है। बिल्कुल मैं तीन कमेंट के बाद बिल्कुल आंसर बता रही हूँ। तो मखान जी ने बोला है सी, जी बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है इसका ट्वेंटी टू। ठीक है, भारत में कितनी अनुसूचित भाषाएं मान्यता प्राप्त है, तो इसका राइट आंसर है फ्रेंड्स ट्वेंटी टू। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट। जी अनिल जाट जी ट्वेंटी नहीं ट्वेंटी टू इसका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जी अखिल फातिमा जी थ्री फोर्टी थ्री आर्टिकल, उसमें ट्वेंटी टू। चलिए निम्नलिखित में से कौन सा क्षेत्र मध्य प्रदेश में नहीं है, जल्दी से बता दीजिए इसका आंसर। कौन सा क्षेत्र मध्य प्रदेश में नहीं है? ऑप्शन है बघेलखंड, महाकौशल, मालवा, छोटा नागपुर।
एट्थ शेड्यूल, ठीक है। अब हम हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे, प्रभुदास जी ने बोला है फोर छोटा नागपुर, ठीक है। और बताइए जल्दी से इसका आंसर बता दीजिए फ्रेंड्स, कौन सा क्षेत्र मध्य प्रदेश में नहीं है? मखान जी ने भी बोला है डी छोटा नागपुर। जी बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है छोटा नागपुर। जी छोटा नागपुर इसका राइट आंसर है, छोटा नागपुर मध्य प्रदेश में नहीं है, ठीक है। चलिए देखते हैं अगला क्वेश्चन। महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम 2005, ठीक है, मनरेगा के तहत वर्ष 2015 में उत्कृष्ट कार्य के लिए निम्नांकित में से किस राज्य ने 10वां राष्ट्रीय पुरस्कार जीता? जल्दी से ये मन ये बहुत क्वेश्चन पूछते हैं इससे रिलेटेड। जी कमलेश जी उसका आंसर छोटा नागपुर था। अब हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे हैं, जल्दी से बता दीजिए, महात्मा गांधी राष्ट्रीय ग्रामीण रोजगार गारंटी अधिनियम 2005 के तहत वर्ष 2015 में उत्कृष्ट कार्य के लिए निम्नांकित में से किस राज्य ने 10वां राष्ट्रीय पुरस्कार जीता? ऑप्शन है गुजरात, राजस्थान, असम, मध्य प्रदेश। जल्दी से मुझे इसका आंसर बता दीजिए, आपको पता है तो, नहीं तो आप नो लिख के भेज सकते हैं। मखान जी कह रहे हैं डी मध्य प्रदेश, उदय जी डी, कमलेश जी ने कहा है वंचित गुजरात नहीं जी, इसका राइट आंसर है मध्य प्रदेश, ठीक है, मध्य प्रदेश। जी अखिल फातिमा जी गुजरात नहीं, इसका राइट आंसर है डी मध्य प्रदेश, ठीक है। आप लोग याद कर लीजिए, 10वां राष्ट्रीय पुरस्कार जीता किसने? मध्य प्रदेश ने, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जी अनिल जाट जी बिल्कुल वही टाइम पे कल मैं एक बजे स्टार्ट कर दूंगी, क्योंकि अखिल फातिमा जी की क्लास रहती है, ठीक है, तीन बजे से, तो सिर्फ उनके लिए मैं डेढ़ बजे की जगह एक बजे क्लास स्टार्ट कर दूंगी एसआई की। आप लोगों ने मुझे सब्जेक्ट नहीं बताया, ठीक है, आप लोगों ने मुझे सब्जेक्ट नहीं बताया है, किसी के सिर्फ एक ही कमेंट था उसमें, उसमें हिंदी कहा गया था, तो जो भी कमेंट मुझे मिलेंगे मैं उसी पे बनाऊंगी, तो प्लीज़ आप वीडियो में जाके कमेंट कर दीजिए। किस दिन को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के रूप में मनाया जाता है? जल्दी इसका आंसर बता दीजिए। ऑप्शन है तेईस अप्रैल, इक्कीस जून, इक्कीस सितंबर, इक्कीस जुलाई, ठीक है। आपको जो भी वीडियो कल चाहिए एसआई का कौन सा सब्जेक्ट स्टार्ट करना है, प्लीज़ अभी वीडियो खत्म होने के बाद आप कमेंट कर दीजिएगा, नहीं तो मुझे जो भी कमेंट मिलेगा मैं उसी पे वीडियो बनाऊंगी कल की, ठीक है। इसलिए प्लीज़ अभी कर दीजिएगा आप लोग वीडियो खत्म होने के बाद कमेंट। जल्दी से इसका आंसर बता दीजिए, किस दिन को अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के रूप में मनाया जाता है? कमलेश जी ने कहा है दो, इक्कीस जून जी, ठीक है। और बताइए, जल्दी बताइए।
अखिल जी बिल्कुल यहाँ नहीं, आपको क्या करना है, जो हमने कल वीडियो बनाई थी उसमें जाके प्लीज़ आप कमेंट कर दीजिए, सबकी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। आप डिस्क्रिप्शन में जाके किसी भी एक वीडियो पे क्लिक करके कमेंट कर दीजिए तो मेरे लिए ईजी रहेगा, प्लीज़ यहाँ मत बताइए। आयुष जी ने कहा है फोर, इक्कीस जुलाई। जी नहीं, मैं अब मैं इसका राइट आंसर बताती हूँ। उसका आ, इसका राइट आंसर है इक्कीस जून। जिसको भी जो भी सब्जेक्ट चाहिए, जो भी डिस्क्रिप्शन में वीडियोस दे रखे, किसी भी एक वीडियो के लिंक पे जाके क्लिक करके उसके कमेंट सेक्शन में ऐसा ही करके अपना सब्जेक्ट लिख दीजिए, ठीक है। इक्कीस जून। जो भी कमेंट मुझे मिलेगा, भले एक मिलेगा दो मिलेगा, मैं उसी के ऊपर बनाऊंगी, इसलिए आपको वहां पे कमेंट करना है। चलिए इसका राइट आंसर इक्कीस जून। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। वर्तमान में सड़क परिवहन और राजमार्ग के लिए केंद्रीय मंत्री कौन है? जल्दी से बता दीजिए, केंद्रीय मंत्री कौन है सड़क परिवहन और राजमार्ग के लिए, रोड ट्रांसपोर्ट एंड हाईवे के लिए। ऑप्शन है सुरेश प्रभु, राजनाथ सिंह, नितिन गडकरी, कलराज मिश्र। जल्दी से मुझे इसका आंसर बताइए। आ, आपको नहीं पता है आप नो लिख के भेज सकते हैं अगर आपको आंसर नहीं पता है, ताकि मैं आंसर बता सकूं। जल्दी से कमेंट कर दीजिए क्या है इसका राइट आंसर। वर्तमान में सड़क सड़क परिवहन और राजमार्ग के लिए। अखिल फातिमा जी ने बोला है सी, आयुष जी ने बोला है सी। जी बिल्कुल सही आंसर है नितिन गडकरी। जी सभी ने बोला है सी, बिल्कुल सही, नितिन गडकरी इसका राइट आंसर है। रोड ट्रांसपोर्ट एंड हाईवे के यूनियन मिनिस्टर कौन है अभी के? नितिन गडकरी। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। जी बिल्कुल नितिन गडकरी रहा उसका राइट आंसर। अब हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे है, वह पवित्र नदी जो सिंहस्थ कुंभ मेले मेलों का स्थल है। ठीक है, कौन सी नदी है वो जो सिंहस्थ कुंभ मेलों का स्थल है? ऑप्शन है नर्मदा, शिप्रा, सिंधु, गंगा। जल्दी से बता दीजिए फ्रेंड्स, आप सभी को इसका आंसर पता होगा। आप सभी को पता होगा बारह साल में एक बार लगता है सिंहस्थ कुंभ मेला। बता दीजिए किस नदी के लगता है, किस नदी के पास, जल्दी से। मैं वेट कर रही हूँ फ्रेंड्स, जल्दी से बता दीजिए। वह पवित्र नदी जो सिंहस्थ कुंभ मेलों का स्थल है।
जल्दी से कमेंट कीजिए ताकि हम जल्दी से वीडियो ख़त्म कर सकें। दिलीप नायक जी ने बोला शिप्रा, अखिल फातिमा जी, कमरीत जी ने भी शिप्रा जी, बिल्कुल राइट आंसर है इसका शिप्रा। ठीक है, शिप्रा नदी जो के सिंहस्थ कुंभ मेलों का स्थल है। ठीक है जी, शिप्रा इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, कहाँ लगता है? उज्जैन में लगता है। जी बिल्कुल अनिल जाट जी, आपकी सिटी उज्जैन, बिल्कुल शिप्रा नदी के पास है और उज्जैन में लगता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ताप्ती नदी कहाँ जाकर मिलती है? जल्दी से बता दीजिए इसका आंसर। ताप्ती नदी कहाँ जाके मिलती है? ऑप्शन है बंगाल की खाड़ी, मन्नार की खाड़ी, खंबात की खाड़ी, हिंद महासागर। जल्दी से मुझे इसका आंसर बता दीजिए, ताप्ती नदी कहाँ जाके मिलती है? जल्दी बता दीजिए इसका आंसर। फाइव टू सिक्स क्वेश्चंस और बचे हैं, जल्दी से बता दीजिए ताकि हम वो क्वेश्चन भी जल्दी से ख़त्म कर लें। आपको नहीं पता है आप नो लिख के भेज सकते हैं ताकि मैं आपको इसका आंसर बता सकूं। अखिल फातिमा जी ने बोला सी, दिलीप जी, कमलेश जी ने भी सी। जी बिल्कुल सही आंसर है इसका खंबाट की खाड़ी। जी बिल्कुल खंबाट की खाड़ी इसका राइट आंसर है। ताप्ती नदी कहाँ जाकर मिलती है? खंबाट की खाड़ी में जाकर मिलती है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। जी नंदराम जी ए नहीं, इसका राइट आंसर है खंबाट की खाड़ी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। संविधान में परिकल्पना किए गए अनुसार लोकसभा में अधिकतम दस सदस्य हो सकते हैं। जल्दी बता दीजिए मुझे कितने सदस्य हो सकते हैं लोकसभा में। ऑप्शन है five fifty two, two fifty, five forty six, five twenty five. जल्दी से मुझे इसका आंसर बता दीजिए, आप सभी को पता होगा इसका आंसर। लोकसभा में अधिकतम दस सदस्य हो सकते हैं। जल्दी मुझे इसका आंसर बता दीजिए। आर्मी नोटिफिकेशन जिनका है फाइव फिफ्टी टू। उदय जी ने भी, उदय जी ने बी कहा है टू फिफ्टी और कमलेश जी ने जी बिल्कुल फाइव फिफ्टी टू इसका राइट आंसर है। ठीक है, जिसको भी नहीं याद है प्लीज़ वो याद कर लीजिए। जी फाइव फिफ्टी टू इसका राइट आंसर है। ठीक है, फाइव फिफ्टी टू इसका राइट आंसर है, आप लोग इसको याद कर लीजिए जिसको भी नहीं पता है। Five fifty two, Akhil Fatima ji five fifty two इसका राइट आंसर है। ठीक है, लोकसभा में अधिकतम फाइव फिफ्टी टू सदस्य हो सकते हैं संविधान में परिकल्पना किए गए अनुसार। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम।
साइना नेहवाल किस खेल से संबंधित है? आप सभी को इसका आंसर पता होगा, जल्दी से टाइप करके भेज दीजिए। साइना नेहवाल किस खेल से संबंधित है? ऑप्शन है हॉकी, टेबल टेनिस, बैडमिंटन, शतरंज। जल्दी से मुझे इसका आंसर बता दीजिए। साइना नेहवाल, आयुष जी ने कहा है थ्री बैडमिंटन, ठीक है, और बताइए, जल्दी बता दीजिए मुझे इसका आंसर। साइना नेहवाल किस खेल से संबंधित है? हॉकी, टेबल टेनिस, बैडमिंटन, शतरंज। जल्दी से आंसर टाइप करके भेज दीजिए फ्रेंड। आप क्वेश्चन नंबर लिख के ऑप्शन भी लिख सकते हैं। मखान जी ने बोला टेबल टेनिस, दिलीप जी ने बैडमिंटन, कमलेश जी बिल्कुल सही, इसका राइट आंसर है बैडमिंटन। जी उदय जी, अखिल फातिमा जी, बैडमिंटन इसका राइट आंसर है। साइना नेहवाल बैडमिंटन खेल से संबंधित है। चलिए देखते हैं next question. Korba thermal plant निम्न राज्य में स्थित है। जल्दी बताइए मुझे, कोरबा थर्मल प्लांट निम्न राज्य में स्थित है, कौन से राज्य में है? ऑप्शन है गुजरात, उत्तर प्रदेश, छत्तीसगढ़, मध्य प्रदेश। जल्दी से इसका आंसर बता दीजिए मुझे friends. Korba thermal plant, Ayush ji ने बोला है थ्री छत्तीसगढ़। जल्दी बता दीजिए। अखिल फातिमा जी ने भी बोला है छत्तीसगढ़। जी बिल्कुल छत्तीसगढ़ इसका राइट आंसर है। कोरबा थर, कोरबा थर्मल प्लांट कहाँ, किस राज्य में है? छत्तीसगढ़ में। ठीक है फ्रेंड, जिसको भी नहीं याद है वो याद कर लीजिए, कहाँ पर है? छत्तीसगढ़ में है। ठीक है, कोरबा थर्मल प्लांट। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। जी बिल्कुल, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम अपना कि वर्ष डैश में भारत मिसाइल प्रौद्योगिकी नियंत्रण व्यवस्था व्यवस्था में शामिल हुआ था, एम टी सी आर। ठीक है, किस वर्ष में हुआ था भारत, जल्दी बता दीजिए। जी हम हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ गए हैं, अब जल्दी से बता दीजिए। उसका राइट आंसर हो गया छत्तीसगढ़। जी बिल्कुल सही। अब हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन में है, किस वर्ष में भारत मिसाइल प्रौद्योगिकी नियंत्रण व्यवस्था देश में शामिल हुआ था? किस वर्ष में हुआ था, जल्दी बता दीजिए मुझे इसका आंसर। आपको नहीं पता है आप नो लिख के भेज सकते हैं। और प्लीज़ जो ऑप्शन लिखते हैं ना, प्लीज़ एक आगे क्वेश्चन नंबर डाल दिया करिए, क्योंकि थोड़ा सा मेरे बोलने का, मैं बोलती हूँ उसके थोड़ी देर बाद आप तक पहुँचता है, तो हो सकता है शायद मैं क्वेश्चन चेंज कर चुकी होती हूँ, तो इसलिए आप जो भी ऑप्शन लिखता है प्लीज़ क्वेश्चन नंबर डाल दिया करिए। कमलेश जी ने कहा है 2016, अखिल फातिमा जी के लिए 1998, दिलीप नायर जी 2016। जी बिल्कुल इसका राइट आंसर है 2000 सिक्सटीन, टू थाउजेंड सिक्सटीन इसका राइट आंसर है। जिसको भी नहीं याद है वो याद कर लीजिए, 2016 इसका राइट आंसर है। चलिए बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। 1526 में पानीपत की पहली लड़ाई बाबर और इनके बीच लड़ी गई थी। चलिए उम्मीद है आप सबको इसका आंसर पता होगा, जल्दी से मुझे बता दीजिए। पानीपत की पहली लड़ाई बाबर और किसके बीच में लड़ी गई थी? तो इतना तो पता है 1526 में लड़ी गई थी, ठीक है। ऑप्शन है राणा सांगा, हेमू, दौलत खान लोधी, इब्राहिम लोधी। जल्दी से बता दीजिए मुझे। आयुषी ने बोला है फोर इब्राहिम लोधी, ठीक है। और बताइए, पानीपत की पहली लड़ाई कब लड़ी गई थी? 1526 में लड़ी गई थी। बाबर और किसके बीच में लड़ी गई थी? जल्दी बताइए, जल्दी से बता दीजिए फ्रेंड्स इसका आंसर। जी अकील फातिमा जी, इब्राहिम लोधी, मखान, जी बिल्कुल, इब्राहिम लोधी इसका राइट आंसर है। पानीपत की पहली लड़ाई बाबर और इब्राहिम लोधी के बीच में हुई थी, ठीक है फ्रेंड्स। और इसका रिजल्ट क्या रहा था कि जो लोधी वंश था वो खत्म हो गया था और मुगल वंश की स्थापना हुई थी, ठीक है, पहली लड़ाई थी, ठीक है। चलिए इब्राहिम लोधी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। महाराष्ट्र ने 2016 में देश का अल्पसंख्यक दर्जा स्वीकृत किया था, ठीक है, माइनॉरिटी स्टेटस किसका था? ऑप्शन है पारसियों, सिखों, यहूदियों और पेशवाओं। जी बिल्कुल अकील फातिमा जी, 21 अप्रैल 1526, बिल्कुल आपको डेट भी याद होनी चाहिए उसकी। जी बिल्कुल। अब हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ गए हैं। महाराष्ट्र ने 2016 में देश का अल्पसंख्यक दर्जा स्वीकृत किया था, जल्दी से बता दीजिए इसका राइट आंसर। हासिम खान जी ने कहा है एक, पारसियों। जल्दी से और बताइए, जल्दी से, मुझे अभी तक इसका राइट आंसर नहीं मिला है। जल्दी से, आपको नहीं पता है आप नो लिख के भेज सकते हैं। उदय जी ने कहा सी, अखिल फातिमा जी ने ए, कमली जी ने थ्री। जी बिल्कुल यहूदियों, ठीक है। महाराष्ट्र ने 2016 में यहूदियों का अल्पसंख्यक दर्जा स्वीकृत किया था। जिसको भी नहीं याद है वो याद कर लीजिए, इसका राइट आंसर है यहूदियों, ठीक है फ्रेंड्स, यहूदियों इसका राइट आंसर है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
अच्छा, अखिल फातिमा जी कह रही है पारसियों का। आम, मैंने यहूदियों, ठीक है, वैसे इसका राइट आंसर यहूदियों दे रखा है, फिर भी आप अखिल फातिमा जी आप चाहें तो एक बार गूगल कर सकती हैं, और अगर यहूदियों ना होके पारसी हुआ तो प्लीज़ कमेंट में सुधार कर दीजिएगा आप, ताकि कोई और पढ़े तो उसको आ, सही कर लें, ठीक है, एक बार चेक कर लीजिएगा। लेकिन आप भारतीय वायुसेना ने अपनी प्रथम महिला सेनानी पायलट को औपचारिक रूप से देश में प्रमाणित किया था। जल्दी से बता दीजिए इसका राइट आंसर। भारतीय वायुसेना ने अपनी प्रथम महिला सेनानी पायलट को औपचारिक रूप से देश में प्रमाणित किया था। जल्दी बता दीजिए। 2012, 2008, 2016, 2010। आपको नहीं पता है आप नो लिख के भेज सकते हैं, ठीक है, क्योंकि मैं तीन कमेंट का वेट करती हूँ। आर्मी नोटिफिकेशन जी आपका कमेंट नहीं जा रहा है। वनेंद्र शर्मा जी का कहना है 2010। वनिंद्र शर्मा जी स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। जी बिल्कुल, मैं इसका राइट आंसर थ्री सी सही बोल रहे हैं आप लोग, 2016 इसका राइट आंसर है, ठीक है। भारतीय वायुसेना ने अपनी प्रथम महिला सेनानी पायलट को औपचारिक रूप से 2016 में प्रमाणित किया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जी बिल्कुल, जो भी हमारे चैनल पे नया है प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हमारा चैनल mpsi और एमपी कांस्टेबल के दोनों की लाइव सीरीज़ बना रहा है फ्रेंड्स previous year paper की, तो आप प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। जी बिल्कुल जल्दी करेंगे आप, मैं जल्दी क्वेश्चन बताऊंगी, आप जल्दी जल्दी उसके आंसर्स दीजिएगा। चलिए शुरू करते हैं पहला क्वेश्चन से। भारत के किस पड़ोसी देश को अरबों ने सेरेंडिप कहा था? ठीक है, जल्दी से इसका आंसर बताइए मुझे अगर आपको पता है। नहीं पता है आप नो लिख के भेज सकते हैं। अगर आप नो लिख के भेज देंगे तो मैं मैं जल्दी से आपको आंसर बता दूंगी, नहीं तो मैं आपके आंसर्स का वेट करती हूँ। तो जल्दी से बताइए, इसके ऑप्शन है म्यांमार, श्रीलंका, नेपाल, पाकिस्तान। जल्दी से इसका आंसर टाइप कर दीजिए। चलिए तो मैं आपको इसका आंसर बता देती हूँ। भारत के आ, किस पड़ोसी देश को अरबों ने सेरेंडिप कहा था? तो वो है श्रीलंका। ठीक है फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर है श्रीलंका। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जी स्वाति राजपूत जी, उसका आंसर था बी श्रीलंका। बिल्कुल सही जी मकान जी, बिल्कुल बी आंसर था उसका। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हम अपना। आंध्र प्रदेश में तिरुपति मंदिर में किस देवता की पूजा की जाती है? उम्मीद है इसका आंसर आप सभी को पता होगा, फटाफट आंसर बता दीजिए मुझे। ऑप्शन है गणेश, शिव, इंद्र, बालाजी। जल्दी से बता दीजिए आंध्र प्रदेश में तिरुपति मंदिर में किस देवता की पूजा की जाती है?
बफरिंग अभी भी हो रही है, बफरिंग ठीक है, मैं देखती हूँ नेट थोड़ा। जल्दी से मुझे इसका आंसर बता दीजिए क्या होगा। अभी आ गया। अच्छा, स्वाति जी ने बोला है डी बालाजी। अखिल फातिमा जी ने बोला है डी बालाजी। चलिए ठीक है, श्रेया रघुवंशी जी ने भी डी बोला है। मखान जी ने शिव जी का बोला है। जी नहीं, इसका राइट आंसर है डी बालाजी। ठीक है, आंध्र प्रदेश में तिरुपति मंदिर में किसके बालाजी की पूजा की जाती है। ठीक है, बहुत ही प्रसिद्ध मंदिर है ये, कभी आपको मौका मिले तो ज़रूर जाइएगा बालाजी। ठीक है, आंध्र प्रदेश में तिरुपति मंदिर में बालाजी की पूजा की जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कपिल धारा, मंधार, धुआंधार में क्या समानता है? ठीक है, ये तीनों नाम जो मैंने लिए वो क्या है? तो ऑप्शन है सभी सहायक नदियां हैं, सभी जवरनमुख हैं, सभी डेल्टा है, सभी झरने हैं, है ना। जल्दी से मुझे इसका आंसर बता दीजिए क्या है। अखिल फातिमा जी ने कहा है सभी झरने हैं, ऑल आर वाटरफॉल्स। ठीक है, और बताइए, बहुत ही इजी क्वेश्चन है, ये नाम सबने देखे होंगे। स्वाति जी ने भी बोला है सभी झरने हैं, मानसिंह जी ने भी बोला है सभी झरने। जी बिल्कुल सही है, सभी झरने हैं। ठीक है, क्या है इसका राइट आंसर? सभी झरने हैं जी बिल्कुल, नर्मदा के फॉल्स। चलिए शुरू कर देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन अपना। अरुंधति भट्टाचार्य किस बैंक की प्रथम महिला अध्यक्ष है? ठीक है, अरुंधति भट्टाचार्य। ऑप्शन है Canara bank, Axis bank, State Bank of India, ICICI bank. जल्दी से मुझे इसका आंसर बता दीजिए। अरुंधति भट्टाचार्य किस बैंक की प्रथम महिला अध्यक्ष है? आपको पता है तो आंसर बताइए, नहीं तो आप नो भी कह लिख सकते हैं, जिससे मैं आपको आंसर बता दूं। अखिल फातिमा जी कह रही है C, State Bank of India. जी और जल्दी मैं आपके आंसर्स का वेट कर रही हूँ। जी अखिल फातिमा जी एसबीआई है।
नो आइडिया। अच्छा ठीक है, मैं आपको बताती हूँ, इसका राइट आंसर है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। ठीक है जी, मान सिंह जी बिल्कुल सही, सी इसका राइट आंसर है स्टेट बैंक ऑफ इंडिया। और इनकी नियुक्ति हुई थी 2015 में। जी प्रबल शर्मा जी आपका स्वागत है हमारे चैनल पे। इनकी नियुक्ति हुई थी 2015 में। ठीक है, आप ये भी याद रखिएगा कब नियुक्ति हुई थी। अरुंधति भट्टाचार्य ये पहली प्रथम महिला अध्यक्ष है किस बैंक की? स्टेट बैंक ऑफ इंडिया की। नियुक्ति कब हुई थी? 2015 में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जी हाँ, अखिल फातिमा जी 2015 में नियुक्ति हुई थी। जी नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नर्मदा नदी पर सबसे बड़ा बांध है। उम्मीद है ये आंसर आप सब बता देंगे, जल्दी बता दीजिए कौन सा बांध है नर्मदा नदी पर। बाना बांध, तिगरा बांध, बरगी, सरदार सरोवर। जल्दी से मुझे इसका आंसर बता दीजिए। नर्मदा नदी पर सबसे बड़ा बांध। स्वाति जी ने कहा है डी, अखिल फातिमा जी ने भी कहा है डी। जी और बताइए, जल्दी बताइए। मान सिंह जी भी कह रहे हैं डी। बिल्कुल नौ लोग लाइव हैं, तो प्लीज़ जितने भी लाइव है सब आंसर करें, पता है तो बताइए, नहीं तो आप गुजरात में सरदार जी बिल्कुल अखिल फातिमा जी बिल्कुल सही बोला, इसका राइट आंसर है सरदार सरोवर बांध, जो कि कहाँ है? गुजरात में, और ये विश्व का दूसरा सबसे बड़ा बांध है। ठीक है, आपको ये बात भी याद रखनी है कि वर्ल्ड का, विश्व का सेकंड सबसे बड़ा बांध है। ठीक है, आप इसके बारे में ये भी याद रखिएगा। नर्मदा नदी पे सबसे बड़ा बांध है सरदार सरोवर बांध। जी मकान जी बिल्कुल डी ऑप्शन है ये, सरदार सरोवर कहाँ है? गुजरात में, और ये विश्व का दूसरा सबसे बड़ा बांध है। ठीक है फ्रेंड्स, आप क्या पता करेंगे? आप पता करेंगे पहला, विश्व का पहला सबसे बड़ा बांध कौन सा है, और वीडियो के कमेंट सेक्शन में जब वीडियो कंप्लीट हो जाएगा कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएंगे। ठीक है, तो पहला बांध आपको पता करना है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने नई राष्ट्रीय स्वास्थ्य नीति का देश में अनुमोदन किया था, कब किया था? ठीक है, ऑप्शन है 2014, 2002, 2010, 2017। जल्दी से आंसर बता दीजिए मुझे इसका। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने नई राष्ट्रीय स्वास्थ्य नीति का देश में अनुमोदन किया था, आपको पता है, आप ऑप्शंस बता दीजिए, नहीं तो आप नो लिख के भेज सकते हैं। ठीक है फ्रेंड्स, और फ्रेंड्स जो भी हमारे चैनल पे नए आ रहे हैं प्लीज़ हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबा दीजिएगा। ठीक है, क्योंकि हमारे चैनल पे एसआई और कांस्टेबल के पेपर, previous year papers की लाइव सीरीज चलती हैं। जल्दी से मुझे इसका आंसर बता दीजिए, मैं वेट कर रही हूँ आपके आंसर्स का।
अकील फातिमा जी ने कहा है 2014 शायद जी। और, और अनुमान लगाइए आप। मखान जी कह रहे हैं 2014। चलिए ठीक है, मैं आपको इसका आंसर बताती हूँ फ्रेंड्स। इसका राइट आंसर है 2017, ठीक है, सेवेंथ जी नहीं, इसका राइट आंसर है 2017, ठीक है। आप सब ध्यान कर लीजिए, 2017 है इसका राइट आंसर, फोर्थ वाला, ठीक है। केंद्रीय मंत्रिमंडल ने नई स्वा-, राष्ट्रीय स्वास्थ्य नीति का देश में अनुमोदन किया था, तो 2017 में अनुमोदन किया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर कौन हैं? जल्दी से मुझे इसका आंसर दे दीजिए। भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर कौन है? चलिए ये उस समय का पेपर है तो अभी रिसेंट के तो इसमें आंसर होगा नहीं, मैं आपको बता देती हूँ कि जब ये पेपर बना था तब कौन थे, तो तब हमारे उर्जित पटेल जी थे, ठीक है। जब ये पेपर हुआ था तब भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर थे उर्जित पटेल जी, लेकिन अब वो नहीं रहे हैं। तो जल्दी से आप मुझे बता दीजिए कि अब कौन है रिसेंट में, करंटली कौन है भारतीय रिजर्व बैंक के गवर्नर। फ्रेंड्स आप कोई भी ऐसे आ, आ, पढ़ते हैं आप तो करेंटली आप ज़रूर चेक करा करिए, ठीक है। अगर मैं भी आपको बता रही हूँ करेंटली, फिर भी आपको एक बार चेक करना है, ठीक है। आपको एक बार चेक ज़रूर करना है करेंटली कौन है। शक्तिकांत दास जी बिल्कुल, और कोई? चलिए बता ही दिया इन्होंने, शक्तिकांत दास बिल्कुल सही आंसर है। आयुष पाहुरकर जी स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। आर्मी नोटिफिकेशन स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। सही सबको पता है, सब अप टू डेट है एकदम, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ते हैं। शक्तिकांत दास जी हमारे आरबीआई के गवर्नर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारतीय जनता पार्टी के संस्थापक कौन थे? चलिए ये बता दीजिए जल्दी से। वी डी सावरकर, अटल बिहारी वाजपेयी, श्याम प्रसाद मुखर्जी, लाल कृष्ण आडवाणी। जल्दी से मुझे इसका आंसर बता दीजिए फ्रेंड्स। और फ्रेंड्स जो भी हमारे चैनल पे नए हैं जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए। 25 नंबर के क्या अखिल फातिमा जी क्या कहना चाह रही हैं आप 25 नंबर के? अखिल फातिमा सी, श्याम प्रसाद मुखर्जी, जल्दी से आंसर बताइए मुझे इसका। स्वाति राजपूत जी ने बी बोला, अटल बिहारी वाजपेयी, मानसिंह बघेल जी ने बोला बी।
अच्छा अखिल फातिमा जी बिल्कुल पच्चीस नंबर के, वो क्वेश्चन निकल गया था तो बिल्कुल आरबीआई गवर्नर है वो ट्वेंटी फाइव नंबर के। चलिए अब इसका आंसर बताती हूँ जी। मकान जी बिल्कुल सही है आप, इसका राइट आंसर है सी, श्याम प्रसाद मुखर्जी। ठीक है, कौन है? भारतीय जनता पार्टी के संस्थापक है Shyam Prakash Mukherjee. Jairam Shukla ji hi, welcome to new diamond classes. जो भी नए हैं फ्रेंड्स प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए और वीडियो पूरा देखिएगा, पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। ओलंपिक खेलों में व्यक्तिगत पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला पहलवान कौन है? जल्दी बताइए, उम्मीद है इसका आंसर आप सभी को पता होगा। ओलंपिक खेलों में व्यक्तिगत पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला पहलवान। ऑप्शन है साक्षी मलिक, कविता दलाल, गीता फोगट, बबीता फोगट। जल्दी से मुझे इसका आंसर बता दीजिए, मैं वेट कर रही हूँ फ्रेंड्स आपके आंसर का। कौन है ओलंपिक खेलों में व्यक्तिगत पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला पहलवान? आर्मी नोटिफिकेशन बोला है टू, और बताइए। जयराम सर, साक्षी, फातिमा जी ने बोला सी, गीता फोगट। जी पढ़िए, मैं भारतीय पहली महिला पहलवान कौन है? अखिल फातिमा जी ने बोला सी और स्वाति जी ने बोला सी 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 सी। ठीक है, रियान जी हाय। चलिए मैं आपको बताती हूँ इसका राइट आंसर। इसका राइट आंसर गीता फोगाट नहीं है, ठीक है, इसका आंसर है मखान जी बिल्कुल सही, इसका आंसर है साक्षी मलिक। ठीक है फ्रेंड्स, ओलंपिक खेलों में व्यक्तिगत पदक जीतने वाली पहली भारतीय महिला पहलवान कौन है? साक्षी मलिक है। ठीक है, किसमें जीता इन्हें? रियो ओलंपिक 2016 में। ठीक है, कब जीता था इन्हें? रियो ओलंपिक हुए थे जो 2016 में, उसमें इन्होंने जीता था। तो याद कर लीजिए फ्रेंड्स, साक्षी मलिक इसका राइट आंसर है। फ़ोन का ज़रूर चेक कर लीजिए कि हाई रिवोल्यूशन तो नहीं है ज़्यादा, क्योंकि हमें थ्री सिक्सटी टू फोर्टी पे सफिशिएंट दिखाई दे जाता है। अखिल फातिमा जी ने कहा ए, जयराम शुक्ला जी ने भी कहा ए, डिगबोई। जल्दी बताइए, 21 लोग लाइव है, प्लीज़ आप कमेंट करिए, आपको आंसर पता है कमेंट कीजिए, नहीं पता है। Sarita Verma ji welcome to new diamond classes. नहीं पता आप नहीं लिख के भी भेज सकते हैं और आप थोड़ा सा अनुमान भी लगा सकते हैं। स्वाति राजपूत जी ने कहा है डिगबोई जी, बिल्कुल सही आंसर है इसका डिगबोई। जी श्रेया रघुवंशी जी ए बिल्कुल राइट आंसर है, डिगबोई इसका राइट आंसर है। ठीक है, भारत में सर्वप्रथम पेट्रोलियम पेट्रोलियम यहाँ से निकाला गया था और वो है डिगबोई। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
हाँ, कहाँ पे है ये, ये वाली बात भूल गई मैं, ठीक है, कहाँ पे है आप मुझे ये जल्दी बताइए, किधर है ये, जल्दी से बता दीजिए मुझे। डिगबोई किधर है, कहाँ है? मैंने डिगबोई आंसर तो बता दिया, राज्य बताइए जल्दी। आ वेरी गुड रियान जी, बिल्कुल सही, आसाम इसका राइट आंसर, राइट आंसर मतलब इसका सही है कि यह आसाम राज्य में है जी, बिल्कुल अ-, अखिल फातिमा जी। चलिए नेक्स्ट, कभी-कभी पूछ लेता है डिगबोई कहाँ पर है, ठीक है, तो आपको पता होना चाहिए, या तो फिर ऑप्शन में वो असम ही लिख दें। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। बिल्कुल जो भी हमारे चैनल पे नए हैं फ्रेंड्स, 23 लोग लाइव है, जो भी नए हैं प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो एंड तक देखिएगा और पसंद आए तो लाइक कीजिएगा। निम्न में से किस जिले के गांवों को क्लाइमेट स्मार्ट विलेज प्रोजेक्ट में सम्मिलित किया गया है? जल्दी बताइए इसका आंसर मुझे, ठीक है। ऑप्शन ए सिद्धि, सीधी, सागर, सतना, दमोह। जल्दी से मुझे इसका आंसर बता दीजिए। निम्न में से किस जिले के गांव को क्लाइमेट स्मार्ट, आ, श्रेया रघुवंशी जी ने बोला बी सागर। चलिए और बताइए। आर्मी of Satna is my city, Dilip ji ने बोला है सिद्धि, अकिल फातिमा जी ने सतना, अच्छा सी सी मान सिंह जी, स्वाति जी और अकिल फातिमा जी, इन सबने सी बोला है सतना। तो चलिए, सरिता वर्मा जी ने सतना, मकान जी ने भी सतना। तो फ्रेंड्स बिल्कुल सही है आप लोग, इसका राइट आंसर है सतना। अच्छा ठीक है, सतना जिले को गांव, इनमें से सतना जिले को क्लाइमेट स्मार्ट विलेज प्रोजेक्ट में सम्मिलित किया गया है, ठीक है जी। कोई नहीं, आ, आपको नहीं पता इनमें से इसका आंसर है सतना। अब मुझे बताइए कितने जिलों को इस योजना में सम्मिलित किया गया है, ठीक है। ये चार ऑप्शन थे, आपने बता दिया, हाँ इनमें से तो सतना, लेकिन कितने जिलों को किया गया है क्लाइमेट स्मार्ट विलेज प्रोजेक्ट में सम्मिलित? मध्य प्रदेश के कितने जिलों को सम्मिलित किया गया है, जल्दी से बता दीजिए मुझे। नहीं पता है आप नो लिख के भी भेज सकते हैं, जल्दी से बता दीजिए मुझे इसका answer. Don't know, I also live in Satna. Okay Rehan ji Satna, Akhil Fatima ji ने। चलिए मैं बताती हूँ, सेवन जिले, सात जिलों को, ठीक है, याद रखिएगा कुल सात जिले। आप चाहें तो सर्च कीजिएगा कौन से सात जिले हैं, तो याद कीजिएगा, क्या पता आपने जो आप सात जिले याद करो और ऐसा क्वेश्चन दोबारा पूछ लिया जाए। सतना वालों को आंसर नहीं पता, ठीक है, होता है, बहुत सारी चीज़ें नहीं पता होती है, कोई बात नहीं, हमारे यहाँ आंसर प-, नहीं पता है तो हम पता कर रहे हैं, ठीक है, हमने पता कर लिया है इन, इन चारों में से सतना है, ठीक है। हम क्या याद करेंगे कि कौन कौन से वो सात जिले हैं जिन्हें सम्मिलित किया गया है, ठीक है, ये आपका होमवर्क है। तो चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम।
भीमबेटका गुफाएं किस जिले में है? ऑप्शन है ग्वालियर, उज्जैन, सांची, रायसेन। इसका आंसर आप सभी को पता होगा, मुझे सबसे उम्मीद है। जल्दी से सब 19 के 19 लोग जो देख रहे हैं जल्दी से आंसर लिख दें। जी बिल्कुल, इसका राइट आंसर है रायसेन। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर हो गया रायसेन। ठीक है, भीमबेटका की गुफाएं किस जिले में है? रायसेन जिले में है। वीरेंद्र जी स्वागत है आपका हमारे चैनल पे, जय हिंद। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। भारत की खोज के लेखक कौन है? जल्दी बता दीजिए भा, भारत की खोज के लेखक कौन है? ऑप्शन है आर के नारायण, महात्मा गांधी, जवाहरलाल नेहरू, अरुंधति रॉय। रोहित तिवारी जी ने बोला आर के नारायण। चलिए और बताए, the discovery of India. Suraj Prajapati ने टू, अखिल फातिमा जी बोल रही है सी। अच्छा आ, सब लोग R K Narayan. The discovery of India बहुत ही फेमस किताब है, किसके द्वारा लिखी गई? जवाहरलाल नेहरू द्वारा। ठीक है, जवाहरलाल नेहरू जी द्वारा लिखी गई बहुत ही फेमस बुक है, जिसके बारे में बहुत ज़्यादा पूछता है व्यापम के एग्जाम्स में, बहुत ज़्यादा पूछा जाता है द डिस्कवरी ऑफ इंडिया। तो याद कर लीजिए आप लोग। जी बिल्कुल स्वाति जी, जवाहरलाल नेहरू इसका राइट आंसर है, आर के नारायण नहीं है। ठीक है जी बिल्कुल जयराम शुक्ला जी आपका सही आंसर था। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। शताब्दी के अंत में बादशाह अकबर द्वारा शुरू किए गए धार्मिक आंदोलन का नाम बताइए। जल्दी से बताइए कौन सा धार्मिक आंदोलन शुरू किया था सोलहवीं शताब्दी के अंत में बादशाह अकबर ने। रोहित तिवारी जी कह रहे दिन इलाही, दिलीप जी का ने भी कहा दिन इलाही।
अच्छा, सब कह रहे हैं दिन इलाही, सब कह रहे हैं तो सही है, दिन इलाही इसका राइट आंसर है। ठीक है जी, बिल्कुल अरविंद शाह जी। आ, जा, जजिया इसका राइट आंसर नहीं है, इसका दिन इलाही राइट आंसर है। ठीक है, आयुष पाहुरकर जी बिल्कुल थ्री इसका राइट आंसर है, दिन इलाही। चलिए, जिसको नहीं याद है वो याद कर लीजिए, दिन इलाही। हाँ, 1582 में, बिल्कुल सन के साथ याद है। चलिए, बहुत अच्छी बात है। फिर वर्ड ब्लर हो रहे हैं, आ, थोड़ा सा रिवोल्यूशन देख लीजिए आपका कि 144 पे तो नहीं चल रहा है कहीं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पूरे कार्यकाल के लिए राज्यसभा में चुना जाने वाला एक सदस्य डैश की अवधि के लिए सेवारत होता है। जल्दी बता दीजिए इसका answer. Five years, two years, seven years, six years. कितने टाइम के लिए होता है? सिक्स इयर्स। रोहित तिवारी जी ने कहा आर्मी नोटिफिकेशन में सिक्स ईयर। चलिए और बताइए, जल्दी बताइए। दिलीप नायक जी, आयुष जी, रोहित जी, अच्छा सब सिक्स इयर्स कह रहे हैं। अखिल फातिमा जी, चलिए सबके सब, प्रबल शर्मा जी, सरिता जी, सबके सब सिक्स इयर्स कह रहे हैं, तो बिल्कुल सही आंसर है सिक्स इयर्स। श्रेया जी ने भी कहा है डी सिक्स ईयर। ठीक है फ्रेंड्स, आप सभी का आंसर बिल्कुल सही था, सिक्स इयर्स के लिए होता है। चलिए मखान जी बिल्कुल सही। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जी बिल्कुल डी मानसिंह जी, डी आंसर था उसका। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। राष्ट्रीय रक्षा एकेडमी डैश राज्य में स्थित है, जल्दी से बता दीजिए मुझे किस राज्य में स्थित है। रोहित जायसवाल उत्तराखंड, ठीक है। और बताइए मुझे, जल्दी बताइए, जल्दी जल्दी आंसर, जल्दी जल्दी। सूरज प्रजापति एक, एक उत्तराखंड, सब उत्तराखंड। आ, आप लोगों ने सच में ये राष्ट्रीय रक्षा अकेडमी उत्तराखंड में पढ़ी है? क्योंकि वैसे इसका राइट आंसर दिया हुआ है महाराष्ट्र। ठीक है फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर है महाराष्ट्र। सब उत्तराखंड आंसर कर रहे हैं, इसलिए मैं थोड़ा सा सोच में पड़ गई कि ठीक है, आप एक बार चेकआउट करिएगा राष्ट्रीय रक्षा एकेडमी कहाँ है। ठीक है, वैसे इसका राइट आंसर महाराष्ट्र है, पर आप लोग एक बार चेक कीजिएगा। अगर मैं गलत हूँ तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में जाके करेक्ट कर दीजिएगा, ताकि कोई और ये वीडियोस देखे तो वो सुधार ले। ठीक है, वैसे इसका आंसर महाराष्ट्र है।
हाँ बिल्कुल पुणे की वजह से महाराष्ट्र, महाराष्ट्र पुणे में, बिल्कुल महाराष्ट्र के पुणे में है। जी हाँ, महाराष्ट्र के पुणे में है राष्ट्रीय रक्षा अकेडमी। और इसकी स्थापना का सन मैं आपको बता देती हूँ 1954। ठीक है, कब हुई थी इसकी स्थापना? 1954 में इसकी स्थापना हुई थी। चलिए आगे बढ़ते हैं। जी बिल्कुल फ्रेंड्स, 22 लोग लाइव है हमारे चैनल पे। रोहित जायसवाल जी मैं गलत बता रही हूँ, हो सकता है, मैं एकदम बिल्कुल नहीं कह रही हूँ आप सभी गलत थे, आप एक बार चेकआउट कीजिएगा, बिल्कुल चेकआउट कीजिएगा। और अगर मैं गलत हूँ तो प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बता दीजिएगा कि मैम आप ये क्वेश्चन गलत था। ठीक है, आप लोग एक बार चेक ज़रूर कीजिएगा। मैकमोहन रेखा डैश एवं डैश की सीमा को विभाजित करता है। ठीक है, जयराम जी, आयुष जी ने कहा है सेकंड भारत एवं चीन। दिलीप नायक जी ने कहा है भारत एवं चीन। चलिए जल्दी, बिल्कुल सही है, बहुत ही रिपीट होता है क्वेश्चन। जी बिल्कुल, आप लोग ये क्वेश्चन चेक कीजिएगा, तभी हम एक बार चेक कर लीजिएगा। वैसे मैंने इसका महाराष्ट्र के पुणे में ही सुना है, आप लोग चेक कर लीजिएगा उस क्वेश्चन को। श्रेया जी ने भी बोला है भारत एवं चीन। जी बिल्कुल सही आंसर है इसका, भारत एवं चीन। ठीक है, आप लोग सभी लाइंस रेखाएं जो है वो याद कर लीजिएगा। ठीक है, हाँ चलिए ठीक है, देखते हैं अगला क्वेश्चन। इसका राइट आंसर है इंडिया चाइना। बिल्कुल 1914, जी बिल्कुल 1914 में अखिल फातिमा जी बिल्कुल सही हो आप। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। आ, ये वैसे मैं आपको बता दूं 1914 को शिमला समझौते के आधार पे, ठीक है, वो भी मैं आपको बता दूं कि शिमला समझौते के आधार पर इसको मैकमोहन को मान्यता प्राप्त हुई थी। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जी बिल्कुल, अकील फातिमा जी बहुत अच्छा डीप पढ़ती हैं, वो सबको ही डीप पढ़ना चाहिए, हर एक चीज़ पढ़नी चाहिए, छोटी छोटी किसी भी चीज़ के बारे में आप पढ़ रहे हैं तो उसके बारे में छोटी छोटी इन्फॉर्मेशन लेनी चाहिए। चलिए, विवेकानंद ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना देश में की, कहाँ पर की, जल्दी बता दीजिए। हेमंत जी आ, क्या फोर्थ, हेमंत जी स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। फोर्थ शिकागो बोल रहे हैं। सूरज प्रजापति जी स्वागत है आपका हमारे चैनल पे, वो भी शिकागो बोल रहे हैं। सरिता जी ने बोला है बेलूर, अखिल फातिमा जी ने भी बोला है बेलूर, जयराम शुक्ला जी बेलूर, और मानसिंह जी ने भी बोला, मानसिंह जी ने शिकागो बोला है, रियान जी ने बोला है बेलूर। जी बिल्कुल बेलूर इसका राइट आंसर है। ठीक है, शिकागो नहीं है, शिकागो में उन्होंने भाषण दिया था, ठीक है, तो शिकागो नहीं है। विवेकानंद जी ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना बेलूर में की थी। अब मुझे फटाफट इसका सन बता दीजिए, कौन से ईयर में, कौन से वर्ष में इनने स्थापना की थी, किसी को पता है तो जल्दी से बता दीजिए।
जी नहीं, इसका बेलूर राइट आंसर है मखान जी, आ, शिकागो नहीं है, बेलूर है इसका राइट आंसर। 1883 नहीं, थोड़ा सा करेक्ट करिए, आप, आप आसपास ही हैं। जी अखिल फातिमा जी बताए जी बिल्कुल, उनको पता होगा तो वो जल्दी से बता देंगी, नहीं पता होगा तो कोई बात ही नहीं। चलिए मैं बताती हूँ आपको इसका राइट आंसर 1887। ठीक है फ्रेंड्स, 1887 में की थी स्थापना विवेकानंद ने रामकृष्ण मिशन की स्थापना 1887 में की थी। कहाँ की थी? बेलूर में की थी। ठीक है, याद रखिएगा। अच्छा ठीक है, अब आप 1883 लिख दोगे तो मैंने ये सन पूछा तो मुझे लगा ठीक है, माय मिस्टेक, सॉरी। 1883 में भाषण दिया था बिल्कुल। आ, राम सेवक जी स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। 1887, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। किन्हें श्वेत क्रांति के जनक एवं मिल्क मैन ऑफ इंडिया के नाम से जाना जाता है? ये आंसर आप सभी को पता होगा, जल्दी से बता दीजिए मुझे किसे किन्हें कहा जाता है श्वेत क्रांति के जनक, फादर ऑफ वाइट रिवॉल्यूशन और milk man of India. Dilip ji, Akhil Fatima ji ने ए कहा है, रोहित जायसवाल जी ने 4, विराट जी ने भी 4, वर्गीस कुरियन कहा है, श्रेया रघुवंशी जी ने डी, स्वामीनाथन, अखिल फातिमा स्वामीनाथन जी। फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है आ, अच्छा सॉरी डी जी, बिल्कुल अखिल फातिमा जी अब आप सही हैं, डी इसका राइट आंसर है। ठीक है, डी इसका राइट आंसर है वर्गीस कुरियन। इसीलिए कहा जाता है आप ऑप्शन अच्छे से पढ़िए, ठीक है, ऐसा नहीं आप पहला ऑप्शन देख के आप फटाक से बता दें, चारों ऑप्शन आप ध्यान से पढ़िए उसके बाद ही आंसर टिक करिए। वर्गीस कुरियन इसका राइट आंसर है, ठीक है, फादर ऑफ वाइट रिवॉल्यूशन जी। आर्मी नोटिफिकेशन जी, थैंक यू। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सरदार सरोवर बांध की परिकल्पना इन्होंने की थी, ठीक है, जल्दी बता दीजिए। अभी एक क्वेश्चन हमने पढ़ के आए हैं हम सरदार सरोवर डैम से रिलेटेड, ये दूसरा क्वेश्चन है जी। बिल्कुल मैं अपनी स्पीड बढ़ाऊंगी, इसलिए मैं सबसे पहले आप लोगों से कहूंगी आप लोग जल्दी जल्दी आंसर दीजिए। मेधा पाटकर जी नहीं, जल्दी बताइए क्या है इसका आंसर। हाँ, हसीम खान जी, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। उन्होंने बी कहा है जो कि बिल्कुल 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 सही आंसर है बी। अखिल फातिमा जी बिल्कुल सही, आयुष जी बिल्कुल सही, जवाहरलाल नेहरू, ठीक है। सरदार सरोवर बांध की परिकल्पना जवाहरलाल नेहरू ने रखी थी, ठीक है। जिसको भी याद नहीं है प्लीज याद कर लीजिए किसने रखी थी, जवाहरलाल नेहरू ने रखी थी। अंकित विश्वकर्मा जी, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे, बिल्कुल सही आंसर है जवाहरलाल नेहरू। चलिए देखते हैं दूसरा क्वेश्चन। तो चलिए यहाँ पे क्वेश्चन खत्म हो गए हैं, अब हम सेकंड शिफ्ट देखेंगे। आगे बढ़ने से पहले आप लोग जितने भी लोग हमारा वीडियो देख रहे हैं, अगर अभी तक आपने हमारा चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है फ्रेंड्स, प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए, साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबा दीजिएगा, ठीक है, ताकि हमारे लाइव वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल जाए, ठीक है फ्रेंड्स। ढंग से दिख नहीं रहा है यहाँ से मेरा रिवॉल्यूशन, ठीक है, एक बार अपने फ़ोन का रिवॉल्यूशन प्लीज़ चेक कर लीजिए, ठीक है। अरे बाबा कर दिया जी, जिन्होंने नहीं किया है प्लीज़ सब्सक्राइब कर दीजिए और बेल आइकन पर क्लिक कर दीजिए, ठीक है। और हमारी एसआई की सीरीज़ भी चल रही है फ्रेंड, जिनका वीडियो हम दिन में बनाते हैं, कल से मैं दिन में बनाऊंगी उसका वीडियो, तो आप लोग वो सीरीज़ भी ज़रूर देखिएगा। चलिए शुरू करते हैं हम ट्वेंटी सेवन अगस्त के सेकेंड शिफ्ट। भोपाल का पहला सिंचाई टैंक पलकमती इस जगह में स्थित है। जल्दी से मुझे इसका आंसर बता दीजिए। ऑप्शन है शाहपुरा, रायसेन, उमरिया, भोपाल। जी हाँ, जिन लोगों ने सब्सक्राइब कर दिया है, लाइक कर दिया है, वो शेयर भी कर दीजिए अपने दोस्तों में हमारा वीडियो, ठीक है, ताकि अगले जो भी लाइव क्लास हो आपके फ्रेंड्स भी हमारे साथ हो। रोहित तिवारी जी ने कहा है शाहपुरा, मखान जी ने कहा बी, हसीम जी ने कहा बी रायसेन, और स्वाति जी ने का कहना है अच्छा वो ठीक है, फिफ्थ वाला क्वेश्चन चेंज हो गया। चलिए रोहित जायसवाल जी का कहना है भोपाल, अंकित जी का टू। चलिए मैं आपको बताती हूँ, बहुत लोगों ने इसका टू आंसर दिया है जो कि बिल्कुल सही है। मान सिंह जी, दिलीप जी, आर्मी नोटिफिकेशन बिल्कुल सही, रायसेन इसका सही आंसर है। भोपाल का पहला सिंचाई टैंक पलकमती इस जगह में स्थित है, वो है रायसेन में। मेरा नेम नूतन खरे, बिल्कुल मैंने अपने बहुत सारे वीडियोस हमारे बने हैं जिसमें आ, मैंने पढ़ाया है, मैंने उसमें अपना इंट्रोडक्शन दिया है। जितने भी हिस्ट्री से रिलेटेड वीडियो है डिस्क्रिप्शन में उसकी लिंक है सारे वीडियोस की, आप देख सकते हैं। उन सब में हमने हमारा डिस्क्रिप्शन दे रखा है, ठीक है, हमने हमारा इंट्रो दिया हुआ है, तो आप वहाँ से देख सकते हैं। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
किस शहर को फीफा अंडर 17 विश्व कप फाइनल की मेजबानी करने के लिए चुना गया है? ठीक है, ऑप्शन है कोलकाता, गोवा, गुवाहाटी, कोची। जल्दी से मुझे इसका आंसर बता दीजिए। अंकित जी ने कहा है फोर कोची। और बताइए, जल्दी बताइए। विराट जी बिल्कुल आप बहुत अच्छे से आंसर दे रहे हैं। रोहित जी का कहना है गुवाहाटी, श्रेयांश जी का कोची, सरिता जी का गुवाहाटी। जल्दी से मखान जी का डी कोची। अखिल फातिमा जी का आंसर नहीं आया, ऑफलाइन हो गई है शायद वो। ठीक है, मान सिंह जी ने कहा है सी गुवाहाटी, श्रेया जी ने भी कहा है सी गुवाहाटी। चलिए फ्रेंड्स मैं आपको बताती हूँ। अच्छा है नहीं, आप आंसर नहीं आ रहा था तो मुझे लगा। चलिए सी गुवाहाटी जी नहीं, आ, इसका आंसर गुवाहाटी नहीं है, इसका आंसर है कोलकाता। अच्छा है आप, ठीक है, कोलकाता इसका राइट आंसर है। ठीक है, कोलकाता को शहर को फीफा अंडर 17 विश्व कप फाइनल की मेजबानी करने के लिए चुना गया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्न शहरों में से किसने बारहवें दक्षिण एशियाई खेल 2016 की मेजबानी की थी? ठीक है, ये एक तरीके से करंट अफेयर टाइप का क्वेश्चन है, क्योंकि 2017 में पेपर हुआ था तो 2016 के गेम्स वगैरह के क्वेश्चन पूछे गए थे। अब क्योंकि 2019 में पेपर होगा तो आपको 2018, ज़्यादातर 2018 और एक बार 2017 के गेम्स वगैरह पे भी आप नज़र डाल लीजिएगा, जितने भी फीफा वगैरह कॉमनवेल्थ हुए हैं ये सब आप अच्छे से पढ़ के जाइएगा। ठीक है, रोहित तिवारी जी ने कहा तो गुवाहाटी जी, और बताइए। सेवन का बी जी बिल्कुल इसका राइट आंसर है गुवाहाटी। ठीक है, गुवाहाटी ने बारहवें दक्षिण एशियाई खेल 2016 की मेजबानी की थी। जी बिल्कुल सही आंसर है गुवाहाटी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जी अकील फातिमा जी, विराट जी, दिलीप जी बिल्कुल सही है बी, सभी को पता था, बहुत ही अच्छी बात है। जी बिल्कुल आप सभी का लिख लेगा, सबका, मेरे सारे सब्सक्राइबर्स, सारे का तो नहीं निकल पाएगा क्योंकि पोस्ट थोड़ी कम आएगी, पर नहीं 2019 में कोई ना कोई पोस्ट आप लोगों के लिए ज़रूर है, आप ऐसी ही तैयारी करते रहिए, इस बार आपकी जॉब पक्की। भारत का सबसे पुराना संग्रहालय कौन सा है?
ऑप्शन है विक्टोरिया मेमोरियल, राष्ट्रीय संग्रहालय, भारतीय संग्रहालय, राष्ट्रीय रेल संग्रहालय। जल्दी से मुझे इसका आंसर दे दीजिए फ्रेंड्स। भारत का सबसे पुराना संग्रहालय। अखिल फातिमा जी ने बोला ए विक्टोरिया मेमोरियल। पीएससी की चाहिए, अच्छा ठीक है। सरिता वर्मा जी ने बोला ए विक्टोरिया मेमोरियल। अखिल फातिमा जी कोलकाता में है। जी हाँ, लेकिन इसका आंसर अभी विक्टोरिया मेमोरियल नहीं है। जी नहीं, इसका राइट आंसर फ्रेंड्स भारतीय संग्रहालय। ठीक है, भारतीय संग्रहालय इसका राइट आंसर है। सब भारत का सबसे पुराना संग्रहालय भारतीय संग्रहालय। ठीक है, ये भी कोलकाता में है। रोहित जायसवाल जी आप भी बहुत अच्छे से आंसर्स दे रहे हैं, ऐसे ही बने रहिए हमारे चैनल के साथ। भारतीय संग्रहालय इसका राइट आंसर है, जो कि ये भी कहाँ पर स्थापित है? कोलकाता में स्थापित है। ठीक है जी, स्वाति राजपूत जी, इसका भारतीय संग्रहालय इसका राइट आंसर है और ये भी कोलकाता में है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। त्रिपुरा की राजधानी कौन सी है? जल्दी से बता दीजिए राजधानी। अगरतला। सुनील चावला जी स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। अगरतला, ठीक है, सब अगरतला बोल रहे हैं। जल्दी जल्दी जी, बिल्कुल सही आंसर है अगरतला त्रिपुरा की राजधानी। जी हाँ बिल्कुल शिवम तिवारी जी, बहुत टाइम बाद आपका आंसर आया। आप शायद स्ट्रीम नहीं देख रहे थे, आप, आप स्ट्रीम देख रहे हैं तो प्लीज़ बने रहिएगा हमारे साथ। बार बार बफरिंग, आप लोगों ने पूरा नेट तो खत्म नहीं कर दिया अपना दिन भर चला चला के? सबके साथ बफरिंग की प्रॉब्लम हो रही है क्या? चल ही नहीं रहा है वीडियो। मखान जी कह रहे चल ही नहीं रहा है। मुझे बताइए सबके साथ बफरिंग की प्रॉब्लम हो रही है क्या? नहीं तो मकान जी मेरे ख्याल से आज आपने पूरा नेट खत्म कर दिया है अपना, मुझे ऐसा लग रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। रोहित तिवारी जी ने आंसर भी देना स्टार्ट कर दिया, मैं एक बार रीड कर देती हूँ। निम्नलिखित वन्यजीव अभ्यारण्यों में से कौन सा होशंगाबाद में है? ठीक है, फटाफट इसका आंसर दे दीजिए।
बोरी वन्यजीव अभ्यारण्य, डिंडोरी राष्ट्रीय उद्यान, बांधवगढ़ वन्यजीव अभ्यारण्य, चंबल राष्ट्रीय उद्यान। आ, सब ए बोल रहे हैं जी बिल्कुल। आ, हो सकता है कि किसी किसी का नेट ख़त्म हो गया हो, उस वजह से भी बफरिंग की दिक्कत हो रही हो। अखिल फातिमा जी ने भी कहा बोरी, जी बिल्कुल सही आंसर है। आ, बोरी वन्यजीव अभ्यारण्य बिल्कुल सही आंसर है। ठीक है, होशंगाबाद में कौन सा है? बोरी वन्यजीव अभ्यारण्य, बिल्कुल सही है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। 16 जून 2017 को किस सीमा पर भारत चीन का गतिरोध शुरू हुआ? जल्दी से मुझे इसका आंसर बता दीजिए। 16 जून 2017 को किस सीमा पर भारत चीन का गतिरोध शुरू हुआ? ऑप्शन है डोकलाम सीमा, अटारी सीमा, वाघा सीमा, जियोनदोई सीमा। जल्दी से मुझे इसका आंसर, अखिल फातिमा जी, सरिता जी, रियान जी, इन सबने वन दिया है आंसर। दिलीप जी, श्रेया जी, शिवम तिवारी जी, सबने ए। जी बिल्कुल सही आंसर है डोकलाम सीमा। ठीक है, डोकलाम सीमा इसका बिल्कुल सही आंसर है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। जी बिल्कुल, कॉमेडी नाइट्स विद कपिल, हाँ, बहुत अच्छा नाम रखा है आपने। मध्य प्रदेश में पंचायती राज अधिनियम कब पारित हुआ था? ठीक है, जल्दी से इसका आंसर बताइए। ऑप्शन है 1993, 1992, 1995, 1990। जल्दी से इसका आंसर बता दीजिए। मध्य प्रदेश में पंचायती राज अधिनियम कब पारित हुआ था? सरिता जी बोल रही है ए, शिवम तिवारी जी ने भी बोला ए। चलिए और बताइए। सब ए बोल रहे हैं। 1993, जी बिल्कुल बिल्कुल इसका राइट आंसर है 1993। मध्य प्रदेश में पंचायती राज अधिनियम 1993 में पारित हुआ था। और फ्रेंड्स मैं आपको एक बात बता दूं, मध्य प्रदेश पहला राज्य है जिसने इसको पूर्ण रूप से अपने राज्य में लागू किया था। ठीक है, पूर्ण रूप से किसने लागू किया था? वो किया था मध्य प्रदेश ने। पंचायती राज अधिनियम किसको पूर्ण रूप से पारित किसने किया था? वो था मध्य प्रदेश। और कब किया था? 1993 में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
हाल ही में भारत ने किस देश के साथ जल मार्ग द्वारा दोनों देशों को जोड़ने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? जल्दी से बता दीजिए फ्रेंड्स मुझे इसका आंसर। ऑप्शन है श्रीलंका, बांग्लादेश, पाकिस्तान, चीन। भारत ने किस देश के साथ जलमार्ग द्वारा दोनों देशों को जोड़ने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं? शिवम जी ने कहा है बांग्लादेश होगा, स्वाति जी ने बोला है बी। चलिए जल्दी, मखान जी ए, स्वाति जी बी, श्रीलंका और बांग्लादेश। ठीक है, ठीक है। अच्छा, बांग्लादेश और श्रीलंका में डाउट है सबको। ठीक है फ्रेंड्स, तो चलिए मैं राइट आंसर बताती हूँ आपको इसका। इसका राइट आंसर है बांग्लादेश। ठीक है फ्रेंड्स, बांग्लादेश इसका राइट आंसर है। बांग्ला भारत ने बांग्लादेश के साथ जलमार्ग द्वारा दोनों देशों को जोड़ने के लिए एक समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। जी अखिल फातिमा जी, इसका राइट आंसर बांग्लादेश है। ठीक है, बिल्कुल आप याद कर लीजिए, इसका आंसर बांग्लादेश है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत का राष्ट्रीय पशु डैश है। जल्दी से सभी लोग बता दें मुझे, बहुत ही इजी सा क्वेश्चन है, देखते से एकदम फटाफट आंसर। जी बिल्कुल अखिल जी का गलत हो गया है, कोई बात नहीं, क्वेश्चन है, अब 200 में से 200 मार्क्स हमको लाने भी नहीं है। ठीक है, आयु आयुष पाहुकर जी ने बोला टाइगर, सुनील चावला जी ने बोला है टाइगर। ठीक है, सब टाइगर टाइगर टाइगर, तो बिल्कुल सही आंसर है टाइगर बाघ। ठीक है, चलिए अब ये तो बहुत इजी सा था। अब इसका साइंटिफिक नेम, वैज्ञानिक नाम आप मुझे बताइए। जी दीपक राम जी टाइगर। <laughs> ठीक है, टाइगर है। रोहित जी बिल्कुल, इसका मुझे नाम बताइए, वैज्ञानिक नाम बताइए, साइंटिफिक नेम टाइगर का, बाघ का वैज्ञानिक नाम। जल्दी से आपको पता है तो लिख दीजिए, नहीं पता है तो आप नो भेज सकते हैं, मैं आपको बता दूंगी, जल्दी से बता दीजिए। पैंथेरा टिग्रिस, शिवम तिवारी जी बिल्कुल, जल्दी से बताइए सब, नहीं पता है तो प्लीज़ आप नो वाला आंसर भी कर दिया करिए, क्योंकि मैं आपके आंसर्स का वेट करती हूँ। बिल्कुल बिल्कुल सही, पैंथेरा टाइगर बिल्कुल सही इसका आंसर है, बिल्कुल सही जी। चलिए सबको, आप सबको साइंटिफिक नेम पता है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन।
जम्मू और कश्मीर का संविधान डैश को लागू किया गया था। जल्दी से इसका आंसर बता दीजिए, कब लागू किया था जम्मू और कश्मीर का संविधान? जल्दी बताइए, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ। हेलो फ्रेंड्स, आपको आवाज़ आ रही है मेरी? बफरिंग हो रही है क्या अभी? जी नहीं, बिल्कुल नहीं, मेरे यहाँ वाईफाई लगा हुआ है, अनलिमिटेड मिलता है उसमें, बिल्कुल नेट ख़त्म होने की कोई नहीं है। जी बिल्कुल नहीं, नेट का हो जाता है कभी कभी, सर्वर प्रॉब्लम कर जाता हैगा। अभी भी बफरिंग हो रही है, आप लोग को मेरी आवाज़ आ रही है? Hello friends, all friend Rohit Jaiswal ji आप जा रहे हैं, ठीक है, गुड नाइट। श्रेया जी ने बोला है 26 जनवरी 1957, 26 जनवरी 1957। जी बिल्कुल, अब चल रहा है ना नेट? अब सबको हो रहा है, बफरिंग तो नहीं हो रही है किसी को? चलिए फटाक से इसका आंसर मैं आपको बता देती हूँ। उसका राइट आंसर है 26 जनवरी 1957। ठीक है फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर है 26 जनवरी 1957। 1957 इसका राइट आंसर है 26 जनवरी 1957। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जी बिल्कुल, अखिल फातिमा जी बिल्कुल सही है। आ, तो जल अभिषेक अभियान डैश राज्य में प्रारंभ किया गया था, जल्दी से बता दीजिए, जल्दी से मुझे इसका आंसर बता दीजिए। जल अभिषेक अभियान डैश राज्य में प्रारंभ किया गया था। 16 में एमपी में 10 अप्रैल 2016। अच्छा, एमपी मध्य प्रदेश इसका आंसर बोल रहे हैं। शिवम तिवारी जी ने कहा मध्य प्रदेश। कॉमेडी नाइट्स ने बोला है 4 मध्य प्रदेश। दिलीप जी ने 4, विराट जायसवाल जी ने 2 बोला, अखिल फातिमा जी ने भी मध्य प्रदेश। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है मध्य प्रदेश। जी बिल्कुल, जिसको पता है बहुत अच्छी बात है, जिसको नहीं पता है वो याद कर लीजिए। जल अभिषेक अभियान मध्य प्रदेश राज्य में प्रारंभ किया गया था। ठीक है जी बिल्कुल, अखिल फातिमा जी ने बताया होशंगाबाद में। ठीक है, अभी राज्य पूछा गया है तो वो है मध्य प्रदेश। रोहित जी, रेहान जी, स्वाति जी सबने एमपी जी बिल्कुल सही, मध्य प्रदेश इसका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। कुछ ही क्वेश्चंस बचे हैं, कांस्टेबल में ज़्यादा क्वेश्चंस नहीं रहते हैं। 1815 में निम्नलिखित में से किसने कॉमेडी नाइट्स में मेरा नाम आकाश सिंह लोधी है। जी बिल्कुल, आप जो नाम मेरे सामने आता है मैं उसी को रीड करती हूँ, ठीक है। आ, दिलीप नायक जी, हाँ होशंगाबाद। चलिए क्वेश्चन है हमारा 1815 में निम्नलिखित में से किसने आत्मीय सभा की स्थापना की थी? जल्दी से मुझे इसका आंसर बता दीजिए। 1815 में निम्नलिखित आत्मीय सभा की स्थापना, विराट जी, रोहित जी और अखिल फातिमा जी, सबका कहना है एक, राजा राम मोहन राय। जल्दी और बताइए। शिवम जी, विराट जी, स्वाति जी, सबने कहा ए। जी बिल्कुल सही आंसर है राजा राम मोहन राय। जी बिल्कुल सही, राजा राम मोहन राय ने आत्मीय सभा की स्थापना की थी। कब की थी आप सन इस क्वेश्चन में पूछा गया, लेकिन आने वाले क्वेश्चन में हो सकता है आपसे सन पूछ लिया जाए, उसे भी आप याद कर लीजिएगा 1815, ठीक है, 1815 में की थी कि आत्मीय सभा की स्थापना किसने की थी? राजा राम मोहन ने। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। प्रधानमंत्री वाया वंदना योजना के लाभार्थी कौन है? जी बिल्कुल, वो क्वेश्चन में ही था। आ, मैं आपको याद करने को बोल रही हूँ कि नेक्स्ट टाइम हो सकता है आपको वो सन पूछ ले, तो आप याद कर लीजिएगा 1815। चलिए हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, प्रधानमंत्री वाया वंदना योजना के लाभार्थी कौन है? जल्दी से इसका आंसर बता दीजिए मुझे। ऑप्शन है छह से चौदह वर्ष के बीच के बच्चे, बेरोजगार युवा, ग्रामीण आबादी, वरिष्ठ नागरिक। फिर से बफरिंग, चलिए दो सेकंड रुकिए, बफरिंग चली जाएगी। हो सकता है वो सर्वर प्रॉब्लम की वजह से भी हो सकता है, या तो जो वीडियो मेरे फ़ोन में बनते हैं बहुत हाई रिवॉल्यूशन में शूट होते हैं, तो इस वजह से भी बफरिंग हो सकती है। मखान जी ने बोला ए, अच्छा सब ए आंसर दे रहे। स्वाति जी ने बोला है ए, विराट जी ने बोला है फोर। जी बिल्कुल सही विराट जी, आपका आंसर बिल्कुल सही है इसका। सुनील जी जी बिल्कुल सही। शिवम तिवारी जी ने भी बिल्कुल सही बोला। इसका आंसर है सीनियर सिटीजन, वरिष्ठ नागरिक। ठीक है, वरिष्ठ नागरिक इसका सही आंसर है। प्रधानमंत्री वाया वंदना योजना के लाभार्थी वरिष्ठ नागरिक हैं। ठीक है जी बिल्कुल। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। भारत के सशस्त्र नेताओं सेनाओं सॉरी सेनाओं का सर्वोच्च कमांडर कौन है? जल्दी से बता दीजिए। Supreme commander of the armed forces in India, जल्दी बताइए मुझे इसका आंसर।
सेना प्रमुख, प्रधानमंत्री, राष्ट्रपति, रक्षा मंत्री। जल्दी से मुझे इसका आंसर बता दीजिए। और शिवम जी ने कहा है राष्ट्रपति, रोहित जी ने कहा है प्रेसिडेंट। बिल्कुल, और बताइए। स्वाति जी, मकान जी, अखिल जी, सबका कहना है प्रेसिडेंट। जी बिल्कुल सही आंसर है इसका प्रेसिडेंट, दी प्रेसिडेंट, राष्ट्रपति जी। ठीक है, भारत के सशस्त्र सेनाओं का सर्वोच्च कमांडर कौन है? राष्ट्रपति जी। चलिए next question, article 53 president. नवंबर 2017 में भारत के किस शहर में साइबर स्पेस पर वैश्विक सम्मेलन आयोजित करेगा? ठीक है, global conference on cyber space GCCS। जल्दी से इसका आंसर बताइए। ऑप्शन है चेन्नई, मुंबई, बेंगलुरु, नई दिल्ली। जल्दी से बताइए, भारत किस शहर में साइबर स्पेस पर वैश्विक सम्मेलन आयोजित करेगा नवंबर 2017 में? ये उस टाइम का करंट अफेयर था फ्रेंड्स। चलिए मैं आपको बताती हूँ इसका राइट आंसर क्या है। इसका राइट आंसर है जी शिवम जी बिल्कुल नई दिल्ली। बफरिंग, बफरिंग मैं भी बहुत परेशान हो गई हूँ। ये बफरिंग क्यों हो रही है? आ, क्यों नेट की प्रॉब्लम से होती है? पर मैं वाईफाई यूज़ करती हूँ मेरे घर में, तो वो उसका नेट ख़त्म होने का कोई दिक्कत नहीं है। चलिए हो सकता है सर्वर प्रॉब्लम से, कल ही मैं फ़ोन करके थोड़ा स्पीड बढ़वा देती हूँ, ठीक है, आप लोगों के लिए। बिल्कुल जी बिल्कुल, लाइव तो रोज़ ही चलेगी हमारे चैनल पे, सुबह दिन में एक डेढ़ बजे के करीब और रात में साढ़े नौ दस बजे के करीब। दिन के वक्त में एसआई की क्लासेस हैं और शाम रात के वक्त कांस्टेबल की, ठीक है। चलिए तो फ्रेंड्स मैं आपको इसका राइट आंसर बताती हूँ। जी इसका राइट आंसर है नई दिल्ली, ठीक है, नई दिल्ली इसका सही आंसर है। नवंबर 2017 में भारत में आ, न्यू दिल्ली में साइबर स्पेस पर वैश्विक सम्मेलन आयोजित करेगा। चलिए अगला क्वेश्चन देखते हैं। तैरकर इंग्लिश चैनल पार करने वाली पहली भारतीय महिला निम्न थी। जल्दी से बता दीजिए, सबको पता होगा, मुझे पूरी उम्मीद है। इंग्लिश चैनल, ठीक है, विराट जी ऐसा ही का टाइम है, एक बजे या डेढ़ बजे मैं पोस्ट डाल दूंगी, आपको नोटिफिकेशन मिल जाएगा उसका। जी मकान जी बिल्कुल गुड नाइट। हमारी सीरीज़ ख़त्म होने वाली है मकान जी, आप रुक सकते हैं, पाँच मिनट में सीरीज़ ख़त्म हो जाएगी। मुश्किल से दो से तीन क्वेश्चन बचे हैं। जल्दी से इसका आंसर बता दीजिए। निशा मिलेट, बुला चौधरी, भक्ति शर्मा, अनीता सूत। जल्दी से इसका ट्वेंटी वन का आरती शाह जी, आरती शाह तो ऑप्शन में है नहीं। जल्दी से तैरकर इंग्लिश चैनल पार करने वाली पहली भारतीय महिला, दिलीप जी ने कहा है बुला चौधरी जी। दिलीप जी बिल्कुल सही आंसर है बुला चौधरी। ठीक है, बुला चौधरी, बुला चौधरी इसका आंसर है। तैरकर इंग्लिश चैनल पार करने वाली पहली महिला, भारतीय महिला। ठीक है, बुला चौधरी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जल्दी से खत्म करते हैं, रात हो गई है। आरती शाह जी हाँ, पहली महिला तो मैंने भी पढ़ा है आरती शाह, लेकिन उन्होंने ऑप्शन में ही नहीं दिया है। ठीक है, चेकआउट करके मैं आपको नेक्स्ट वीडियो में पढ़ाती हूँ। मैंने भी आरती शाह के बारे में पढ़ा है, लेकिन उन्होंने चार ऑप्शन के अंदर उस ऑप्शन को नहीं दिया है। ठीक है, व्यापम है, व्यापम कुछ भी कर सकता है। भारतीय राष्ट्रीय ध्वज के चक्र में तीलियों की संख्या डैश है। जी हाँ बिल्कुल, मैंने भी आरती शाह पढ़ा है, मैं बिल्कुल मान रही हूँ आरती शाह है, पर उन्होंने ऑप्शन में नहीं दिया है। जी हाँ, मैं बिल्कुल, मैंने भी पढ़ा है आरती शाह, बिल्कुल सही है। आप लोग, आप वही याद रखिए, बिल्कुल मत याद रखिएगा। मैं बुला चौधरी के बारे में पता करूंगी कि वो क्या थी, उनने किस तरीके से क्वेश्चन घुमा दिया है, उस बारे में मैं पता करके आपको ज़रूर नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगी। ठीक है, मैंने आरती शाह पढ़ा है, बिल्कुल मैंने आरती शाह पढ़ा है, मुझे भी वही आंसर पता है आरती शाह के बारे में, लेकिन उन्होंने ऑप्शन में नहीं दिया है। हाँ दे सकता है व्यापम, बहुत सारी गलतियां करता रहता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं हम। भारतीय राष्ट्रीय ध्वज के चक्र में तीलियों की संख्या क्या है? तो बहुत ही बेसिक सा, बहुत ही इजी सा क्वेश्चन है, आप सभी को पता होगा। आ, तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है ट्वेंटी फोर। ठीक है, ट्वेंटी फोर तो तीलियां होती है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जबलपुर में स्थित महत्वपूर्ण किला है। जबलपुर में स्थित महत्वपूर्ण किला है। ऑप्शन है राणा सांगा किला, आमला किला, महाराजा किला, रानी दुर्गावती किला। जल्दी से मुझे इसका आंसर बता दीजिए।
24, आंसर बताइए जल्दी से। जबलपुर में स्थित महत्वपूर्ण किला है। जी बिल्कुल 24 तिलियां होती है। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ गए हैं। जबलपुर में स्थित महत्वपूर्ण किला है। सुनील जी ने बोला है 4, रानी दुर्गावती फोर्ट। जी फिलहाल तो मैं तैयारी नहीं कर रही हूँ, मैं अपना एक डीप इंट्रोडक्शन बनाऊंगी, वो मैं आपको इंट्रोडक्शन में ही बताऊंगी, ठीक है। आ, तो अभी फ़िलहाल हम सीरीज पर कॉन्सेंट्रेट करते हैं, लोगों को सुना भी है, फटाफट हम क्वेश्चन कंप्लीट कर लेते हैं। तो फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है रानी दुर्गावती, ठीक है जी बिल्कुल रानी दुर्गावती है जी बिल्कुल रानी दुर्गावती इसका राइट आंसर। जबलपुर में स्थित महत्वपूर्ण किला है रानी दुर्गावती। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं हम अपना। चलिए ये मैंने आपको जब आपने अगर मेरे रिकॉर्डेड वाले वीडियो देखे होंगे जो मैंने पहले दूसरे पार्ट है इसके, उसमें आपको कहा था कि आपको 10 के 10 गुरु के नाम याद होने चाहिए कि कौन से गुरु कौन से नंबर पर है, ठीक है। तो आप मुझे जल्दी से बता दीजिए सिखों के चौथे गुरु थे कौन थे? ऑप्शन गुरु रामदास, गुरु अंगद देव, गुरु गोविंद सिंह, गुरु अमरदास। जल्दी से बता दीजिए। अखिल फातिमा जी ने बोला है गुरु अमरदास। जल्दी से मुझे इसका आंसर बता दीजिए। और अगर अभी तक आपने हमारे पहले के पार्ट नहीं देखे हैं previous_year_paper के, तो प्लीज़ देखिए, previous_year_paper आपको अच्छे से कंप्लीट करने हैं। विराट जी कह रहे हैं गुरु रामदास, सुनील जी भी कह रहे हैं गुरु रामदास। जी बिल्कुल सही है गुरु रामदास, ठीक है। आप जिसको भी याद नहीं है प्लीज़ याद कर लीजिए सिखों के सारे गुरुओं के नाम, ठीक है। गुरु रामदास इसका राइट आंसर है। दिलीप नायक जी बिल्कुल सही, गुरु रामदास इसका राइट आंसर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन। टीकमगढ़ में उद्गम हुई एक नदी जिसे पुष्पावती नाम से जाना जाता है, उस नदी का नाम है, ठीक है जल्दी से बता दीजिए मुझे उस नदी का नाम है। ऑप्शन है पानबती, केन, चंबल, पहुज। जल्दी से इसका आंसर बता दीजिए फ्रेंड्स मुझे। टीकमगढ़ में उद्गम हुई एक नदी जिसे पुष्पावती नाम से जाना जाता है, उस नदी का नाम है।
मैं क्वेश्चन फिर से पढ़ देती हूँ। टीकमगढ़ में उद्गम हुई एक नदी जिसे पुष्पावती नाम से जाना जाता है, उस नदी का नाम है। जी बिल्कुल, दिलीप नायक जी ने बोला है इसका पहला आंसर पानबती। जी और बताइए क्या होगा इसका आंसर? ऑप्शन है पानबती, केन, चंबल, पहुज। जल्दी से मुझे इसका राइट आंसर बता दीजिए। अखिल फातिमा जी ने बोला ए पानबती। चलिए मैं इसका राइट आंसर आपको बताती हूँ। इसका राइट आंसर है पहुज। ठीक है, पानबती नहीं है, इसका राइट आंसर है पहुज। टीकमगढ़ में उद्गम हुई एक नदी जिसे पुष्पावती नाम से जाना जाता है, उस नदी का नाम है पहुज। ठीक है फ्रेंड्स, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। रियान जी हेलो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, केरल के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है? ठीक है फ्रेंड्स, केरल के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है? जल्दी से मुझे इसका आंसर बता दीजिए। ऑप्शन है Oommen Chandy, A K Antony, Pinarayi Vijayan, V S Achuthanandan. ठीक है, दिलीप जी ने कहा है थ्री, पिनराई विजयन। प्रभुदास जी ने भी कहा है थ्री। जी बिल्कुल, और बताइए इसका क्या आंसर होगा? चलिए मैं बताती हूँ आपका इसका राइट आंसर। इसका राइट आंसर है पिनाराई विजयन। ठीक है फ्रेंड्स, केरल के वर्तमान मुख्यमंत्री कौन है? पिनाराई विजयन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, किस तारीख को मोदी सरकार ने विमुद्रीकरण की घोषणा की थी? जल्दी से बता दीजिए मुझे इसका आंसर। दिलीप नायक जी ने बोला है थ्री। बिल्कुल, ये दिन तो सभी को याद होगा इसकी तारीख। जल्दी से मुझे इसका आंसर बता दीजिए। प्रभुदास जी ने बोला एट नवंबर 2016। जी बिल्कुल बिल्कुल सही आंसर है एट नवंबर 2016। ठीक है, डीमोनेटाइजेशन कब हुआ था? एट नवंबर 2016 में। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जी अखिल फातिमा जी, सी इसका राइट आंसर है।
निम्न समझौते में किस एक ने हिंदू मुस्लिम मतभेदों को हल करने की मांग की थी? ठीक है, ऑप्शन है लाहौर समझौता, गांधी इरविन समझौता, पूना समझौता, लखनऊ समझौता। जल्दी से बता दीजिए इसका आंसर फ्रेंड्स मुझे। कौन से समझौते में एक ने हिंदू मुस्लिम मतभेदों को हल करने की मांग की थी? अखिल फातिह जी ने डी, जीत सिंह जी ने कहा है एक, लाहौर समझौता। चलिए और बताइए। दिलीप नायक जी ने कहा है फोर, लखनऊ समझौता। जी बिल्कुल बिल्कुल राइट आंसर है इसका लखनऊ समझौता। ठीक है, लखनऊ समझौते में हिंदू मुस्लिम मतभेदों को हल करने की मांग की थी। ठीक है, कब आ, कब हुआ था ये समझौता? उन्नीस सौ सोलह में। जी बिल्कुल, लखनऊ पैक्ट 1916 में हुआ था जो लखनऊ पैक्ट, उसमें हिंदू मुस्लिम में मतभेदों को दूर करने की मांग की गई थी। ठीक है, सन भी याद रखिएगा 1916। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नंदराम जी गुड इवनिंग। कौन सा दुर्ग रामायण से संबंधित बताया गया है? जी बिल्कुल अखिल फातिमा जी 1916। अब हम हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे है, कौन सा दुर्ग रामायण से संबंधित बताया गया है? ठीक है, ऑप्शन है गोहद दुर्ग, बांधवगढ़ दुर्ग, मालवा दुर्ग और नरवार दुर्ग। ठीक है, कौन सा फोर्ट है जो रामायण से रिलेटेड बताया गया है, एसोसिएटेड है? जल्दी से इसका आंसर बता दीजिए मुझे। आ, आशु जी ने बोला है फोर, नरवार दुर्ग। ठीक है, और बताइए। आपको नहीं पता है आप नो लिख के भेज सकते हैं। नंदराम जी, जीत जी ने कहा है बांधवगढ़, अकील फातिमा जी ने कहा है नरवार। तो, तो चलिए फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है आ, जी नहीं, नरवार फोर्ट नहीं, इसका राइट आंसर है बांधवगढ़ दुर्ग। ठीक है, बांधवगढ़ दुर्ग इसका राइट आंसर है। ठीक है, बांधवगढ़ दुर्ग को रामायण से संबंधित बताया गया है। अब मुझे आप ये बताइए कि बांधवगढ़ दुर्ग कौन से जिले में है? ठीक है, अब बांधवगढ़ दुर्ग है तो बांधवगढ़ में ही होगा, लेकिन वो किस जिले में आता है जल्दी से बता दीजिए मुझे। जी बिल्कुल अखिल फातिमा जी बिल्कुल सही है, उमरिया जिले में, बिल्कुल सही। कौन से जिले में आता है? उमरिया, उमरिया जिले में आता है बांधवगढ़ दुर्ग। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्न में से भारत का अट्ठाईसवां राज्य कौन सा है? ठीक है, कौन सा राज्य अट्ठाईसवां है जल्दी बताइए। ऑप्शन है गोरखालैंड, झारखंड, उत्तराखंड, छत्तीसगढ़।
जल्दी से इसका आंसर बता दीजिए फ्रेंड्स। ट्वेंटी नाइन मतलब उनतीसवां तो तेलंगाना है, लेकिन यहाँ पे पूछा अट्ठाईसवां कौन सा था? आशु जी ने कहा है फोर, दिलीप नायक जी ने कहा है थ्री उत्तराखंड, जीत सिंह जी ने भी कहा है उत्तराखंड। चलिए फ्रेंड्स मैं इसका राइट आंसर बताती हूँ। जी बिल्कुल प्रभुदास जी, इसका राइट आंसर है झारखंड। झारखंड इसका राइट आंसर है, ठीक है। अट्ठाईसवां राज्य कौन सा था? झारखंड। और कब बनाया गया था? आ, अगर किसी को डेट पता है तो वो मुझे कमेंट, आ, ये वर्ष पता है किसी को तो कमेंट कर दीजिए, नहीं तो मैं बता देती हूँ। जी बिल्कुल प्रभुदास जी, अखिल फातिमा पंद्रह नवंबर 2000 में, बिल्कुल सही, पंद्रह नवंबर 2000 में झारखंड को अट्ठाईसवां राज्य बनाया गया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जी बिल्कुल पंद्रह नवंबर 2000। निम्न में से कौन सा बैंक जनधन योजना के तहत खाते खोलने के लिए अधिकृत नहीं है? ठीक है, ऑप्शन है HSBC bank, IDBI bank, ICICI bank, Union Bank of India. ठीक है, कौन सा बैंक जनधन योजना के तहत खाते खोलने के लिए अधिकृत नहीं है? जल्दी से मुझे इसका आंसर बता दीजिए। अखिल फातिमा जी ने कहा है बी, आईडीबीआई बैंक। जल्दी बताइए और जल्दी से इसका आंसर दे दीजिए फ्रेंड्स। श्रेया जी ने कहा है बी, नंदराम जी ने कहा है ए, कमलेश जी ने जी बिल्कुल नंदराम जी बिल्कुल सही है आप, इसका राइट आंसर है एचएसबीसी बैंक। जी प्रभुदास जी इसका राइट आंसर है एचएसबीसी बैंक, ठीक है। एचएसबीसी बैंक जनधन योजना के तहत खाते खोलने के लिए अधिकृत नहीं है, ठीक है, बाकी ये तीनों बैंक थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। राष्ट्रगान के पूर्ण संस्करण का वादन काल लगभग डैश सेकंड होता है। सभी को पता होगा इसका आंसर, फटाफट मुझे बता दीजिए कितने सेकंड का होता है नेशनल एंथम। ऑप्शन है 58, 52, 68, 75। जल्दी से बता दीजिए। 52, 52, जी बिल्कुल बिल्कुल राइट आंसर है इसका 52। जी बिल्कुल सभी को पता है 52 सेकंड का होता है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। ग्वालियर में गुजरी महल और ग्वालियर महल इनके द्वारा बनाए गए थे, किसने बनवाए थे? ऑप्शन है मान सिंह तोमर, राजा भोज, राजा दुमाना, सिंधिया देवी।
तो गुजरी महल कहाँ पे है फ्रेंड्स? ग्वालियर में, ये भी याद रखिएगा, पूछ लिया जाता है गुजरी महल कहाँ है, तो ग्वालियर में, ये भी आपको याद होना चाहिए। अब ये गुजरी महल और ग्वालियर महल ग्वालियर में किन के द्वारा बनाए गए हैं, जल्दी से बता दीजिए मुझे। दिलीप नायक जी और प्रभु जी और अखिल फातिमा जी सबने कहा है मानसिंह तोमर, बिल्कुल बिल्कुल राइट आंसर है इसका मानसिंह तोमर। ठीक है, मानसिंह तोमर इसका राइट आंसर है। गुजरी महल, ग्वालियर महल मानसिंह तोमर जी के द्वारा बनवाए गए हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आ, सांग एक प्रकार का क्या है? ठीक है जी, जयराम जी शुक्ला जी बिल्कुल इसका मानसिंह तोमर था उसका आंसर। अब हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे है, सांग एक प्रकार का क्या है? हेलो जयराम जी, जल्दी से बता दीजिए इसका आंसर, सांग एक प्रकार का क्या है? ऑप्शन है traditional food, language, folk music, folk dance, theatre. ठीक है, जल्दी से मुझे इसका आंसर बता दीजिए, सांग एक प्रकार का क्या है? अखिल फातिमा जी ने बोला है सी लोक संगीत। चलिए और बताइए। ऑप्शन है हमारे परंपरागत भोजन, भाषा, लोक संगीत। नंदराम जी ने बोला है डी, दिलीप नायक जी ने भी डी। जी बिल्कुल इसका राइट आंसर है लोक नृत्य रंगशाला। ठीक है, लोक नृत्य रंगशाला, सांग एक प्रकार का लोक नृत्य रंगशाला है। ठीक है, और ये कौन से क्षेत्र में प्रचलित है? तो ये मालवा क्षेत्र में प्रचलित है। ठीक है, मालवा में प्रचलित है। ठीक है, ये भी याद रखिएगा, सांग एक प्रकार का लोक नृत्य रंगशाला है और ये मालवा क्षेत्र में प्रचलित है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, जिसको भी याद नहीं है वो याद कर लीजिएगा। अमजद अली खां इसके मशहूर प्रतिपादक हैं। जल्दी से बताइए मुझे इसका राइट आंसर। अमजद अली खां इसके मशहूर प्रतिपादक हैं। ऑप्शन है सितार, वीणा, तबला, सरोद। आशु जी ने बोला है फोर, सरोद। चलिए और बताइए। अकील फातिमा जी ने बोला डी सरोद। चलिए ठीक, श्रेया जी ने भी बोला है, कमलेश जी, दिलीप जी, सबने बोला है सरोद जी, बिल्कुल राइट आंसर है इसका सरोद। अमजद अली खां इसके मशहूर प्रतिपादक है, इसके सरोद वादक हैं। ठीक है जी, बिल्कुल सरोद वादक। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
निम्न में से कौन अर्जुन पुरस्कार 2015 के प्राप्तकर्ताओं में से एक नहीं है? ठीक है, इनमें से किसी को, किसको 2015 में अर्जुन पुरस्कार नहीं मिला था? ऑप्शन है दीपा कर्माकर, जीतू राय, पी आर श्रीजेश, अनूप सिंह। किसे नहीं मिला था? जल्दी से बता दीजिए इसका आंसर। 2015 में अर्जुन पुरस्कार प्राप्त नहीं हुआ था। आपको नहीं पता है आप नो लिख के भेज सकते हैं। नंदराम जी ने बोला है सी, आशु जी ने भी बोला है सी। चलिए और कोई किसी पता है अगर? शिवम तिवारी जी ने बोला है अनूप सिंह जी, बिल्कुल सही है शिवम तिवारी जी, इसका राइट आंसर है अनूप सिंह। ठीक है जी, प्रभुदास जी, श्रेया जी फोर इसका राइट आंसर है अनूप सिंह। ठीक है, अनूप सिंह को नहीं मिला था 2015 में अर्जुन पुरस्कार। बाकी जो ये तीन हैं, दीपा कर्माकर, जीतू राय और पी आर श्रीजेश, इन तीनों को मिला था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पंडित रविशंकर इस क्षेत्र में अपनी महारत के लिए प्रसिद्ध थे। ऑप्शन है सितार, वायलिन, बांसुरी, सरोद। जल्दी से मुझे इसका आंसर बता दीजिए। पंडित रविशंकर, ठीक है, किस क्षेत्र में अपनी महारत के लिए प्रसिद्ध थे? जल्दी बता दीजिए। सितार, वायलिन, बांसुरी, सरोद। अखिल फातिमा जी ने बोला है सितार, आशु जी ने बोला है बांसुरी, शिवम जी सितार, प्रभुदास जी बांसुरी। चलिए मैं बताती हूँ इसका राइट आंसर। इसका राइट आंसर है सितार। ठीक है, बांसुरी नहीं है, इसका राइट आंसर है सितार। ठीक है, पंडित रविशंकर जी किस क्षेत्र में महारत के लिए प्रसिद्ध थे? वो थे सितार। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। तीर्थराज नाम इसे दिया गया है। ठीक है, तीर्थराज नाम किसे दिया गया है? ऑप्शन है अमरकंटक, ओरछा कस्बा, खजुराहो, कान्हा राष्ट्रीय उद्यान। जल्दी से बता दीजिए इसका आंसर। तीर्थराज नाम किसे दिया गया है इनमें से? दिलीप नायक जी ने बोला है खजुराहो। चलिए और बताइए। ट्वेंटी थ्री अमरकंटक, जयराम जी, शिवम जी, जयराम जी, बिल्कुल इसका राइट आंसर है अमरकंटक। ठीक है, अमरकंटक इसका राइट आंसर है। बिल्कुल अखिल फातिमा जी, नंदराम जी, अमरकंटक इसका राइट आंसर है, खजुराहो नहीं है। अमरकंटक को तीर्थराज नाम दिया गया है। ठीक है जी, बिल्कुल अमरकंटक अनूपपुर में, बिल्कुल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
बहुत ही बार पूछा जाने वाला क्वेश्चन, 1984 में भोपाल गैस ट्रेजेडी ने में रिसने वाली गैस थी, ठीक है। भोपाल गैस ट्रेजेडी में कौन सी गैस लीक हुई थी? ऑप्शन है carbon monoxide, carbon dioxide, methyl chloride, methyl isocyanide. Prabhu Das ji ने कहा एम आई सी फोर जी, बिल्कुल राइट आंसर है इसका मिथाइल आइसोसाइनाइड। आप सभी को इसका नाम याद होगा, ये बहुत बार क्वेश्चन पूछा जाता है, ईयर भी पूछा जाता है कब हुआ, तो 1984 में, ठीक है, भोपाल गैस ट्रेजेडी हुई थी। और कौन सी गैस निकली थी? मिथाइल आइसोसाइनाइड। जिसको नहीं याद है वो याद कर लीजिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। देवधर ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? थ्री फोर दिसंबर, जी बिल्कुल थ्री दिसंबर, थ्री दिसंबर को हुई थी। देवधर ट्रॉफी किस खेल से संबंधित है? ठीक है, जल्दी से इसका आंसर बताइए। क्रिकेट, जी बिल्कुल क्रिकेट इसका राइट आंसर है। शरीफ उद्दीन काजी जी, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। जी बिल्कुल क्रिकेट इसका राइट आंसर है। देवधर ट्रॉफी क्रिकेट से संबंधित है। जी प्रभुदास जी क्रिकेट इसका राइट आंसर है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए अब हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे चौबीसवां संशोधन इससे संबंधित है, ठीक है। 24 अमेंडमेंट हुआ था, वो किससे संबंधित है? ऑप्शन है राष्ट्रपति के चुनाव की प्रक्रिया, अनुसूचित जातियां और जनजातियां, मूलभूत अधिकार, राज्य के नीति निर्देशक तत्व। ठीक है, हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन आ गया है, चौबीसवां संशोधन इससे संबंधित है। जल्दी से इसका आंसर बता दीजिए फ्रेंड्स, जल्दी से आंसर बताइए। शिवम तिवारी जी ने बोला है मूलभूत अधिकार। बफरिंग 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 बहुत परेशान कर दिया इस बफरिंग ने। जी शिवम तिवारी जी मूलभूत अधिकार, और कोई आंसर बताइए। जयराम शुक्ला जी ने भी बोला जी बिल्कुल इसका राइट आंसर है फंडामेंटल राइट्स, ठीक है, मूलभूत अधिकार, मूलभूत अधिकार इसका राइट आंसर है। चौबीसवां संशोधन किससे संबंधित था? फंडामेंटल राइट्स से, ठीक है। और ये कब हुआ था, कोई मुझे इसका ईयर बता सकता है? जी बिल्कुल अखिल फातिमा जी, कमलेश जी, श्रेया जी, बिल्कुल फंडामेंटल राइट इसका राइट आंसर है। अब मुझे ये बताइए कब ये अमेंडमेंट कब हुआ था, कोई मुझे उसका ईयर बता सकता है अगर किसी को याद हो तो। विकास यादव जी स्वागत है आपका हमारे चैनल पे।
जो भी नए आ रहे हैं फ्रेंड्स हमारे चैनल पे पहली बार आ रहे हैं, प्लीज़ चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। हमारे चैनल पे mpsi और कांस्टेबल की previous_year_paper की लाइव सीरीज चल रही है। शिवम तिवारी जी ने कहा है 1971, जो कि बिल्कुल सही है शिवम तिवारी जी। 1971 में ये अमेंडमेंट हुआ था, ठीक है, 1971 में। जिसको नहीं याद है वो याद कर लीजिए, 1971 में ये अमेंडमेंट हुआ था। जी बिल्कुल दिलीप जी, कमलेश जी, 1971। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं हम। गोपाल कृष्ण गोखले ने इसकी स्थापना की, ठीक है, गोपाल कृष्ण जी बिल्कुल, आप पहली बार आए हैं इसलिए आपका स्वागत है हमारे चैनल पे, और प्लीज़ आप चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। और हमारे चैनल पे लाइव क्लासेस चलती है डेली, दिन में 1 बजे और रात में नौ साढ़े नौ बजे करीब, तो प्लीज़ आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल। अभी हमारा नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोपाल कृष्ण गोखले ने इसकी स्थापना की, जल्दी बता दीजिए किसकी की। दिलीप नायक जी ने बोला सेकंड, भारतीय समाज के सेवक। चलिए ठीक है, बताती हूँ मैं आपको इसका आंसर, बिल्कुल सही है सब लोग, इसका राइट आंसर है भारतीय समाज के सेवक, ठीक है, गोपाल कृष्ण गोखले ने भारतीय समाज के सेवक की स्थापना की थी, ठीक है, ठीक है। आप ये भी बता दीजिए कब की थी अगर किसी को पता हो। गोपाल कृष्ण गोखले ने भारतीय समाज के सेवक की स्थापना की थी, कब की थी? ईयर पता है किसी को? नहीं पता है आप नो लिख के भेज दीजिए। कमलेश नायक जी ने बोला 1905, जी बिल्कुल 1905 सही है, 1905 में, जी बिल्कुल 1905, नहीं अखिल फातिमा जी 1905 है, आप याद कर लीजिए, 1905 में गोपाल कृष्ण गोखले ने भारतीय समाज के सेवक की स्थापना की थी। जी बिल्कुल शिवम तिवारी जी। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। कोई बात नहीं मखान जी, कुछ थोड़े ही क्वेश्चन लिख ले हैं। मूलभूत अधिकारों को भारत के संविधान के किस भाग में शामिल किया गया है? ठीक है, जल्दी बता दीजिए कौन से पार्ट में है फंडामेंटल राइट्स। ऑप्शन है 3 4 2 8। फंडामेंटल राइट्स कौन से पार्ट में आते हैं? विकास यादव जी ने बोला है पार्ट 4। चलिए और बताइए। आशु जी ने कहा है 3। आ, प्लीज़ इसमें आप ऑप-, आ, ऑप्शन बता रहे हैं कि नंबर बता रहे हैं वो मुझे बता दीजिए, क्योंकि ऑप्शन और मैं नंबर्स में कंफ्यूज हो जाऊंगी। चलिए ठीक है, मैं बताती हूँ इसका राइट आंसर। इसका राइट आंसर है 3। जी बिल्कुल अखिल फातिमा जी, बिल्कुल सही, इसका पार्ट कौन सा लगता है? थ्री, आर्टिकल ट्वेल्व से थर्टी फाइव, ठीक है, ट्वेल्व टू थर्टी फाइव है ना, आर्टिकल भी याद रखिएगा और पार्ट थ्री में है ये। जी बिल्कुल, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जिसे भी याद नहीं है वो याद कर लीजिएगा। जी बिल्कुल, भाग तीन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारत राज्य वन रिपोर्ट 2015 के अनुसार देश के किस राज्य में सबसे अधिक वन आच्छादन है? ये क्वेश्चन रिपीट हुआ है, पहले भी आया था ये। अब हम हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे है, जल्दी से इसका आंसर बता दीजिए। किस राज्य में सबसे अधिक वन आच्छादन है? अखिल फातिमा जी ने बोला है एमपी। चलिए और बताइए। अच्छा, सभी ने कहा है एमपी। जी बिल्कुल, इसका राइट आंसर है जी आशु जी अरुणाचल प्रदेश नहीं, इसका राइट आंसर है मध्य प्रदेश। ठीक है, अजय प्रताप सिंह जी ने भी कहा है। जी बिल्कुल, स्वागत है आपका अजय प्रताप जी हमारे चैनल पे। इसका राइट आंसर है मध्य प्रदेश। जी अपना एमपी, बिल्कुल मध्य प्रदेश में सबसे अधिक वन आच्छादन है। ठीक है, highest forest cover in the country. जी बिल्कुल, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए यहीं पे हमारी फर्स्ट शिफ्ट खत्म हो गई है फ्रेंड्स। मैंने बहुत जल्दी जल्दी खत्म करने की कोशिश करी है ताकि आप लोगों का टाइम सेव हो। ठीक है, तो चलिए अब हम बढ़ते हैं सेकंड शिफ्ट की तरफ। ठीक है, मैं थोड़ा जल्दी जल्दी भाग रही हूँ क्योंकि ताकि आप लोगों का टाइम सेव हो, है ना। चलिए सेकंड शिफ्ट देखते हैं। इसका पहला क्वेश्चन, गंगटोक निम्न की राजधानी है? जल्दी से बता दीजिए मुझे। सेकंड शिफ्ट का पहला क्वेश्चन, अब हमने सेकंड शिफ्ट स्टार्ट की है। गंगटोक निम्न की राजधानी है। आशु जी ने कहा है एक सिक्किम, शिवम तिवारी जी ने भी कहा है सिक्किम, विराट जायसवाल जी ने भी कहा है सिक्किम। जी बिल्कुल, इसका राइट आंसर है सिक्किम। गंगटोक सिक्किम की राजधानी। अब जो बाकी के ऑप्शन है मुझे एक एक करके उनकी राजधानी बताती जाइए। सबसे पहले नागालैंड की, इसका राइट आंसर है सिक्किम, सबको पता है, बहुत अच्छी बात है, गंगटोक सिक्किम की राजधानी। अब एक एक करके नागालैंड की राजधानी जल्दी बताइए मुझे, नागालैंड की राजधानी। जी बिल्कुल, इसका राइट आंसर है। अब मुझे नागालैंड की राजधानी बताइए आप लोग। ठीक है, नागालैंड की कैपिटल क्या है? अखिल फातिमा जी, विकास जी, शिवम जी ने बोला कोहिमा। जी बिल्कुल सही, नागालैंड की राजधानी है कोहिमा। ठीक है, जिसको नहीं पता वो याद कर जी, नागालैंड की कोहिमा। चलिए अब मेघालय, जी मेघालय की, जी प्रभुदास जी थोड़ा सा करेक्ट कर लीजिए, दिसपुर मेघालय की नहीं है। मेघालय की जल्दी से बता दीजिए। दिलीप नायक जी ने बोला शिलोंग, बिल्कुल सही, मेघालय की, मेघालय की है शिलोंग।
ठीक है, मेघालय की है शिलोंग। और अरुणाचल प्रदेश की जल्दी से मुझे अरुणाचल प्रदेश की बता दीजिए। जी हाँ प्रभुदास जी, मेघालय की शिलोंग है, ठीक है, दिसपुर नहीं है। अरुणाचल प्रदेश की बताइए फ्रेंड्स, अब हम अरुणाचल प्रदेश में हैं, जल्दी से मुझे अरुणाचल प्रदेश की बता दीजिए। अच्छा, ये ईटानगर सब अरुणाचल प्रदेश की बोल रहे हैं क्या? अरुणाचल प्रदेश की जी, अरुणाचल प्रदेश की गुवाहाटी है, ठीक है। ईटानगर क्यों बोल रहे हैं सब लोग? गुवाहाटी इसका है। अरुणाचल प्रदेश की राजधानी क्या है? गुवाहाटी, ठीक है। फिर भी अगर किसी को भी शक है तो आप प्लीज गूगल कीजिएगा, अरुणाचल प्रदेश की राजधानी है गुवाहाटी। नहीं है? अच्छा, मुझे गलत पता है, ठीक है, मैं गूगल करके देख लूंगी, फिर जो भी होगा। चलिए ठीक है, मैं चेक कर लूंगी बिल्कुल, अगर मैं गलत हूँ मैं चेक कर लूंगी अरुणाचल प्रदेश की, ठीक है जी, बिल्कुल बिल्कुल, हो सकता है मैं भी इंसान हूँ, मैं गलत हो सकती हूँ, हो सकता है मुझे गलत याद रह गया हो, भूल गई हूँ मैं। अच्छा हाँ, गुवाहाटी उसकी जुडिशरी वाली है ना शायद, कुछ तो भी कोई सी तो राजधानी है वो वहाँ की। जी हाँ, अरे गलत पढ़ाते हो ऐसा मत बोलो, बिल्कुल गलती हो गई है, ठीक है। अच्छा एक बार चेक कीजिएगा, गुवाहाटी असम की, अच्छा मेरे ख्याल से गुवाहाटी शायद उसकी जुडिशरी होगी, जैसे मध्य प्रदेश की जबलपुर जुडिशरी वाली है, ठीक है, वैसे अरुणाचल प्रदेश की जुडिशरी वाली होगी डेफिनेटली, कोई सी तो कुछ तो रिलेटेड है गुवाहाटी। प्लीज आप लोग चेक कीजिएगा, बताइएगा, ठीक है। बाय मिस्टेक मैंने बता दिया है, भूल गई हूँ मैं शायद, मुझे भी थोड़ा रिवाइज करने की ज़रूरत है। असम की जहाँ तक मुझे मुझे गुवाहाटी का याद है, ये आप लोग चेक कीजिएगा, अरुणाचल प्रदेश की शायद से जुडिशरी कैपिटल है, ठीक है, बोला जाता है, जैसे जबलपुर को अपने एमपी की बोला जाता है ना, वैसे। चलिए मैं बिल्कुल सर्च करूंगी कि गुवाहाटी अरुणाचल प्रदेश से कैसे रिलेट कर रही है, ठीक है। गुवाहाटी मैं, ठीक है, मैं I am sorry, मेरी गलती हो गई शायद, फिर भी मैं एक बार गूगल करके आप लोग को बताऊंगी, ठीक है। ईटानगर इसकी कैपिटल है, ठीक है, लेकिन गुवाहाटी शायद इसकी जुडिशरी कैपिटल है।
चलिए आगे बढ़ते हैं, बिल्कुल ठीक है। एक बार चेक कर लीजिएगा जुडिशरी वाली इसकी, शायद जुडिशरी इसकी गुवाहाटी जुडिशरी वाली कैपिटल है। नहीं नहीं बिल्कुल जाने देने वाली बात नहीं है, हो गया, कोई वो वाली बात नहीं है, कोई बात नहीं, हो जाती है गलतियां। वर्तमान में परिचालित भारतीय उपग्रहों में कोई भी डैश, क्या वर्तमान में परिचालित भारतीय उपग्रहों में कोई भी ऑप्शन है बृहस्पति कक्षा उपग्रह नहीं है, अच्छा संचालन उपग्रह नहीं है, पृथ्वी प्रक्षण प्रेक्षण उपग्रह नहीं है, संचार उपग्रह नहीं है। कौन सा उपग्रह नहीं है? चलिए, बृहस्पति कक्षा उपग्रह नहीं है, संचालन उपग्रह नहीं है, पृथ्वी प्रेक्षण उपग्रह नहीं है, संचार उपग्रह नहीं है। अखिल फातिमा जी ने बोला ए, बृहस्पति कक्षा उपग्रह नहीं है। प्रभुदास जी ने भी ये बोला है। शिवम तिवारी जी ने बहुत लंबा सा मैसेज लिखा है। जी बिल्कुल, आप एक बार आंध्र वो सॉरी अरुणाचल प्रदेश की जुडिशरी वाली चेक कीजिएगा कैपिटल, ठीक है। शिवम तिवारी जी ने कहा है फोर का ए, जी बिल्कुल इसका राइट आंसर है <coughs> सॉरी जुपिटर ऑर्बिटर सैटेलाइट, ठीक है, बृहस्पति कक्षा उपग्रह नहीं है, ठीक है फ्रेंड्स, बिल्कुल सही है आप लोग, इसका राइट आंसर है बृहस्पति कक्षा उपग्रह नहीं है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। और बिल्कुल मैं भी तुरंत आप लोगों के साथ पढ़ के ही आंसर्स देती हूँ, तो हो सकता है मुझसे भी गलतियां हो जाए, ठीक है। आ, मैंने भी याद करी हुई चीज़ें हैं और मैं भी भूल सकती हूँ, और मुझे आ, भरोसा है कि आप लोग इस चीज़ को एकदम लेके नहीं बैठ जाएंगे, इग्नोर करेंगे इस चीज़ को। चलिए क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किसे हाल ही में सेबी से व्यवसाय से बाहर निकलने की अनुमति प्राप्त हुई है? ठीक है, कल ही मैंने आपको सेबी का फुल फॉर्म बताया था। चलिए जल्दी से मुझे वापस से सेबी का फुल फॉर्म बता दीजिए कि आप लोगों को याद हुआ कि नहीं हुआ। हाँ, पहले इसका आंसर देख लेते हैं हम, पहले इसका आंसर बता दीजिए, फिर हम सेबी का फुल फॉर्म देखेंगे कि आप लोग को याद है कि नहीं है। जी बिल्कुल, इसका राइट आंसर है दिल्ली स्टॉक एक्सचेंज, ठीक है, दिल्ली स्टॉक एक्सचेंज इसका राइट आंसर है। चलिए अब मुझे जल्दी से सेबी का फुल फॉर्म बता दीजिए कि कल आप लोगों ने याद किया था कि नहीं।
Security exchange board of India. जी अकील फातिमा जी, स्टॉक नहीं है इसका फुल फॉर्म। जी बिल्कुल, security and exchange board of India. Stock नहीं है ऐसे, ऐसे है security and exchange board of India, ठीक है। और इसकी स्थापना कब हुई थी? इसकी स्थापना हुई थी 1992 में, ठीक है। 1992 में इसकी स्थापना हुई थी और इसका फुल फॉर्म क्या है? Security and exchange board of India. याद रहेगा अब, ठीक है। अब कभी भी दोबारा से भी आएगा मैं फिर से आपका इसको इस, आपसे इसका फुल फॉर्म पूछूंगी। अकील फातिमा जी बिल्कुल याद कर लीजिएगा, ठीक है। नेक्स्ट टाइम जब भी सेबी आएगा मैं आप ही से इसका फुल फॉर्म पूछूंगी जी, 1992 में। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। इनमें से कौन से भेदभावपूर्ण कर को सम्राट अकबर ने 1564 में समाप्त किया था? जल्दी से बताइए मुझे। जी बिल्कुल, security and exchange board of India उसका फुल फॉर्म था। अब हम हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे हैं। इनमें से कौन से भेदभावपूर्ण कर को सम्राट अकबर ने 1564 में समाप्त किया था? प्रभुदास जी ने कहा थी। जी बिल्कुल, इसका आ, आ, जी आ, इसका राइट आंसर मैं बताती हूँ आपको। इसका राइट आंसर है फ्रेंड्स जिजिया। जी बिल्कुल विकास यादव जी, जिजिया कर, बिल्कुल जिजिया कर को खत्म किया था, ठीक है, 1564 में। सन भी आप याद रख लीजिएगा। सम्राट अकबर ने 1564 में जिजिया टैक्स को, कर को खत्म कर दिया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय डाक की निम्नलिखित सेवाओं में से कौन सी एक सेवा को स्थायी रूप से बंद कर दिया था? जी बिल्कुल दिलीप नायक जी, गैर मुसलमान कर था वो, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ गए हम हमारे। भारतीय डाक की निम्नलिखित सेवाओं में से कौन सी एक सेवा को स्थायी रूप से बंद कर दिया गया है? ठीक है, आप सबको इसका आंसर पता होगा। जी बिल्कुल, तार। चलिए मैं बत अखिल फातिमा जी ने कहा है ए, और श्रेया जी ने कहा है सी, तार। जी बिल्कुल, चलिए मैं बताती हूँ आपको इसका आंसर। इसका राइट आंसर है तार। फ्रेंड्स तार बंद हो चुका है अब, एकदम स्थायी रूप से बंद हो गया है क्योंकि अब टेलीफोन फोन वगैरह आ गए हैं। ठीक है, तो तार पूरी तरीके से बंद हो गया है। बाकी अंतर्देशीय पत्र, डाक जीवन बीमा और स्पीड पोस्ट अभी भी चलते हैं। ठीक है, तार बंद हो चुका है, स्थायी रूप से बंद कर दिया है क्योंकि उसका ज़्यादा यूज हो नहीं रहा था। ठीक है, इसलिए उसको बंद कर दिया गया है। लोकेश चौधरी जी स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। टेलीग्राम, जी बिल्कुल टेलीग्राम इसका राइट आंसर है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। भारत के संविधान में निम्नलिखित में से भारत के संविधान में निम्नलिखित में से कौन से एक अनुच्छेद अनुसूची का स्वायत्त जिला परिषदों के साथ व्यवहार होता है? ठीक है, कौन सा अनुच्छेद या अनुसूची का स्वायत्त जिला परिषदों के साथ व्यवहार होता है? ऑप्शन है छठी अनुसूची, अनुच्छेद 370, अनुच्छेद 250, आठवीं अनुसूची। कौन सा शेड्यूल या आर्टिकल है? जल्दी बताइए। Autonomous district council, Nandram ji ने बोला है आर्टिकल 250। चलिए और बताइए। I am student of Exampur, Kamlesh ji ने भी 250, अखिल फातिमा जी ने कहा है छठी अनुसूची। जी बिल्कुल अखिल फातिमा जी इसका राइट आंसर है छठी अनुसूची। ठीक है, छठी अनुसूची इसका राइट आंसर है। ठीक है, इसमें असम, मेघालय, त्रिपुरा और मिजोरम राज्यों के जनजातीय क्षेत्रों के प्रशासन के बारे में प्रावधान है। ठीक है फ्रेंड, छठी अनुसूची इसका राइट आंसर है, आर्टिकल 250 नहीं है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। भारतीय रेलवे ने मध्य प्रदेश के किस रेलवे स्टेशन का प्रबंधन करने के लिए बंसल ग्रुप के साथ एक अनुबंध किया है? जल्दी से बता दीजिए फ्रेंड्स, इसका आंसर आप सभी को पता होगा। ठीक है, मध्य भारतीय रेलवे ने मध्य प्रदेश के किस रेलवे स्टेशन का प्रबंधन करने के लिए बंसल ग्रुप के साथ एक अनुबंध किया है? ऑप्शन है हबीबगंज, नेपानगर, रतलाम, सतना। अजय प्रताप जी ने बोला ए, मकान जी ने भी बोला ए, आशु जी ने भी बोला ए। जी बिल्कुल सही, हबीबगंज इसका राइट आंसर है। हबीबगंज स्टेशन को मैनेज करने के लिए, ठीक है, बंसल ग्रुप के साथ एक अनुबंध किया है। ठीक है जी बिल्कुल, हबीबगंज इसका राइट आंसर है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
जी श्रेया रघुवंशी जी हबीबगंज उसका आंसर था। अब हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे है, वर्ष 2011 की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश का सबसे ज्यादा आबादी वाला जिला कौन सा है? जल्दी से बताइए इसका आंसर। सबसे ज्यादा आबादी वाला जिला, ये क्वेश्चन पहले भी आ चुका है, ठीक है, जल्दी बता दीजिए। ऑप्शन है ग्वालियर, जबलपुर, भोपाल, इंदौर। जल्दी बताइए इसका आंसर। जी बिल्कुल इंदौर बोल रहे हैं सब, बिल्कुल सही आंसर है इंदौर। ठीक है सर, 2011 की जनगणना के अनुसार मध्य प्रदेश का सबसे ज्यादा आबादी वाला जिला कौन सा है? इंदौर। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जी दिलीप नायक जी इंदौर उसका सही आंसर है। चलिए अगला क्वेश्चन है हमारा, जनगणना 2011 के अनुसार देश का सबसे अधिक आबादी वाला राज्य कौन सा है? ठीक है, राज्य पूछा है अब, सबसे आबादी वाला राज्य, सबसे अधिक आबादी वाला राज्य जल्दी से बता दीजिए। ऑप्शन है उत्तर प्रदेश, आंध्र प्रदेश, राजस्थान, मध्य प्रदेश। आशु जी ने बोला है वन उत्तर प्रदेश। अखिल फातिमा जी ने भी बोला है उत्तर प्रदेश ना। जी बिल्कुल इसका राइट आंसर है उत्तर प्रदेश। आप सभी सही है, उत्तर प्रदेश इसका राइट आंसर है। देश का सबसे अधिक आबादी वाला राज्य कौन सा है? उत्तर प्रदेश। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जी नंदराम जी, श्रेया जी, उत्तर प्रदेश इसका राइट आंसर है। भारत में कितने राज्य हैं? बहुत ही इजी सा क्वेश्चन है, जल्दी से बता दीजिए मुझे। ऑप्शन है 28, 19, 25, नन ऑफ द अबव। जल्दी से बता दीजिए मुझे भारत में कितने राज्य हैं, क्या होगा इसका राइट आंसर? जी 4, नन ऑफ द 29। जी बिल्कुल 29 स्टेट्स हैं हमारे इंडिया में, और ये ऑप्शन दिया नहीं है तो इसका राइट आंसर हो जाएगा नन ऑफ द अबव. जी बिल्कुल। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। वर्ष डैश में एक संशोधन के द्वारा भारत की नागरिकता अधिनियम में भारत के प्रवासी नागरिक की श्रेणी को जोड़ा गया था। ठीक है, जल्दी से मुझे इसका आंसर बता दीजिए। कौन से वर्ष में एक संशोधन के दौरान भारत की नागरिकता अधिनियम में, ठीक है, भारत के प्रवासी नागरिक की श्रेणी को जोड़ा गया था? जल्दी से बता दीजिए इसका आंसर मुझे। आपको नहीं पता है आप नो लिख के भेज सकते हैं। मखान जी ने बोला है सी, आशु जी ने बोला है 4।
अजय प्रताप जी ने बोला सेकंड। जी बिल्कुल अजय प्रताप जी बिल्कुल राइट आंसर है इसका 2003। जी प्रभुदास जी 2003 इसका राइट आंसर है। ठीक है, जो आ, इसमें इस संशोधन के द्वारा क्या हुआ था, जो भारतीय विदेश में रहते थे उनकी विशेष सूची तैयार की गई थी। ठीक है, ये हुआ था इस संशोधन में। कब हुआ था वो? 2003 में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। मध्य प्रदेश की एकमात्र महिला राज्यपाल कौन है? ठीक है, जल्दी से बता दीजिए मुझे इसका आंसर। मध्य प्रदेश की एकमात्र महिला राज्यपाल आप सभी को पता होगा। ऑप्शन है पद्मजा नायडू, शीला कौल, शारदा मुखर्जी, सरला ग्रेवाल। जल्दी से इसका आंसर बता दीजिए फ्रेंड्स मुझे। आशु जी ने कहा है फोर, सरला ग्रेवाल। जल्दी से और बताइए। नंदराम जी, कमलेश जी, दिलीप जी, सभी ने कहा है सरला ग्रेवाल जी, बिल्कुल सही आंसर है इसका सरला ग्रेवाल। ठीक है, मध्य प्रदेश की एकमात्र महिला राज्यपाल कौन है? सरला ग्रेवाल। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। सुरक्षा संबंधी मंत्रिमंडल समिति, सुरक्षा संबंधी मंत्रिमंडल समिति का अध्यक्ष कौन है? ठीक है, cabinet committee on security CCS, इसका अध्यक्ष कौन है? ऑप्शन है finance minister, defence minister, prime minister, home minister. जल्दी से बताइए कौन होता है CCS, cabinet committee on security. Ashu ji ने बोला है होम मिनिस्टर। ठीक है, और बताइए। अखिल फातिमा जी ने बोला है डिफेंस मिनिस्टर, प्रभु जी ने भी बोला है डिफेंस मिनिस्टर। आ, किसी ने भी अभी तक राइट आंसर नहीं बोला है। चलिए मैं बता देती हूँ आपको, इसका राइट आंसर है प्रधानमंत्री। जी नहीं, सुरक्षा संबंधी मंत्रिमंडल समिति, इसका राइट आंसर प्रधानमंत्री दिया है। ठीक है फ्रेंड्स, प्रधानमंत्री इसका राइट आंसर है। जी बिल्कुल नंदराम जी, अखिल फातिमा जी, सी इसका राइट आंसर है प्राइम मिनिस्टर। ठीक है, सुरक्षा संबंधी मंत्रिमंडल समिति सीसीएस, कौन है उनके अध्यक्ष? Prime minister. चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। एच ए एल द्वारा रूपांकित और विकसित हल्के लड़ाकू विमान का नाम क्या है? ठीक है, एच ए एल द्वारा रूपांकित और विकसित हल्के लड़ाकू विमान, उसका नाम क्या है? ऑप्शन है सूर्य किरण, आर्यभट्ट, तेजस, प्रकाश। जल्दी से मुझे इसका आंसर बता दीजिए फ्रेंड्स।
अखिल फातिमा जी ने कहा है तेजस, अजय प्रताप जी, प्रभुदास जी ने कहा तेजस। जी बिल्कुल इसका राइट आंसर है तेजस। जी बिल्कुल सही, तेजस इसका राइट आंसर है। ठीक है, एच ई एल द्वारा रूपांकित और विकसित हल्के लड़ाकू विमान का नाम है तेजस। जी बिल्कुल सबको पता है, बहुत अच्छी बात है। चलिए बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। भूदान आंदोलन डैश द्वारा शुरू किया गया था। ठीक है, किसके द्वारा शुरू किया गया था भूदान आंदोलन? ऑप्शन है विनोबा भावे, जयप्रकाश नारायण, दादा भाई नौरोजी, महात्मा गांधी। जल्दी से बता दीजिए फ्रेंड, किसके द्वारा शुरू किया गया था भूदान आंदोलन? जी बिल्कुल, जय श्री राम रोहित जी, दिलीप जी और आशु जी ने कहा है विनोबा भावे। जी बिल्कुल इसका राइट आंसर है विनोबा भावे। भूदान आंदोलन विनोबा भावे के द्वारा शुरू किया गया था। आप मुझे जल्दी से किसी को इसका वर्ष पता है कब किया गया था तो बता दीजिए, किस वर्ष में किया गया था इसे आरंभ? 1952। थोड़ा सा आगे पीछे, बिल्कुल बहुत करीब। चलिए मैंने सर्च किया था, मुझे इसका सन दिखा था 1951। ठीक है, तो इसे भी आप लोग चेक कर लीजिएगा अगर आपको ये 1952 लग रहा है। मैंने देखा था वो 1951 शो किया था। ठीक है, भूदान आंदोलन का। जी बिल्कुल आप एक बार चेक कर लीजिएगा, जिसे भी 1951 और 52 में डाउट हो वो एक बार गूगल कर लीजिएगा भूदान आंदोलन के लिए। ठीक है, विनोबा भावे ने शुरू किया था 1951। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जी बिल्कुल नहीं, जिसको 1952 लग रहा है और हो सकता है कुछ गड़बड़ हो तो आप एक बार गूगल जरूर कर लीजिएगा। ठीक है, निम्नलिखित में से किसे नोबेल पुरस्कार प्राप्त नहीं हुआ है? ठीक है, जल्दी से बता दीजिए इनमें से किसको नोबेल पुरस्कार नहीं मिला है। ऑप्शन है अमर्त्य सेन, मदर टेरेसा, महात्मा गांधी, सीवी रमन। आप सभी को इसका आंसर पता होगा, जल्दी से बता दीजिए फ्रेंड्स, इनमें से किसे नोबेल पुरस्कार नहीं मिला है। रोहित जी ने कहा है एक, अजय प्रताप जी ने कहा है सी, अखिल फातिमा जी। जी बिल्कुल सही, इसका राइट आंसर है महात्मा गांधी। महात्मा गांधी जी को अभी तो नोबेल प्राइज नहीं मिला है। ठीक है, बाकी अमर्त्य सेन, मदर टेरेसा और सीवी रमन, इन तीनों को नोबेल प्राइज मिला है, महात्मा गांधी जी को नहीं मिला है। ठीक है, याद रखिएगा महात्मा गांधी जी को नोबेल पुरस्कार नहीं मिला है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
अमर्त्य सेन को मिला है फ्रेंड्स, ठीक है, याद रखिए अमर्त्य सेन को मिला है, महात्मा गांधी जी को नहीं मिला है, ठीक है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जी बिल्कुल, इकोनॉमिक के सेक्टर में मिला था अमर्त्य सेन को, इकोनॉमिक के लिए मिला था, ठीक है, इकोनॉमी के लिए मिला था उन्हें, महात्मा गांधी जी को नोबेल पुरस्कार नहीं मिला है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा द पैलेस ऑफ इल्यूशन, ठीक है, इसके लेखक कौन है? द पैलेस ऑफ इल्यूशन के लेखक कौन है? ऑप्शन है चेतन भगत, देवदत्त पटनायक, चित्रा बनर्जी, दिवाकरुणी और अरुंधति रॉय। जल्दी से मुझे इसका आंसर बता दीजिए, द पैलेस ऑफ इल्यूशन के लेखक कौन है? आपको नहीं पता आप नो लिख के भेज सकते हैं। मैथ्स की क्लास अब मैं एक एक करके टॉपिक ख़त्म कर रही हूँ फ्रेंड्स, ठीक है। अभी मैंने SCIENCE किया है और इस वीक में संडे तक SCIENCE ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। फिर हमारा जीएस ख़त्म हो गया है, SCIENCE ख़त्म हो जाएगा। उसके बाद हिंदी, क्योंकि वो बहुत स्कोरिंग बहुत ज़्यादा मार्क्स की आती है तो हम हिंदी की क्लास लेंगे। देन फिर मैं मैथ्स, क्योंकि मैथ्स मैं पीडीएफ में नहीं पढ़ा सकती हूँ, ठीक है, उसके लिए पूरा सेटअप जमाना पड़ेगा घर में, तो हम हिंदी के बाद मैथ्स की क्लास लेने का देखेंगे, ठीक है। जैसा आप लोग बोलेंगे हिंदी की क्लास के बाद वो क्लास लेंगे। चलिए अभी मैं इसका आपको राइट आंसर बताती हूँ। इसका राइट आंसर है चित्रा बनर्जी दिवाकरुणी, ठीक है, चित्रा बनर्जी दिवाकरुणी इसका राइट आंसर है। अच्छा अखिल फातिमा एमपी की, आप ये कहना चाह रही हैं एमपी की है। द पैलेस ऑफ इल्यूशन के लेखक कौन है? चित्रा बनर्जी दिवाकरुणी, ठीक है, याद रखिएगा फ्रेंड्स। एमपी की कब होगी क्लास? mp gk इसकी फ्रेंड्स अभी तो मैं previous_year_paper ख़त्म कर रही हूँ, ठीक है, और जीएस मैं ख़त्म कर चुकी हूँ जिसमें mp gk और पूरा जीएस सेक्शन मैंने एसआई का, अच्छा कांस्टेबल, ओ शिट, अब दो दो क्लास बना बना के ना इतना कंफ्यूज हो गई हूँ ना मैं। जी बिल्कुल जीएस इसकी ख़त्म हो जाए हो रही है। आप लोग किसकी बात कर रहे हैं, mpsi या एमपी कांस्टेबल की? ठीक है फ्रेंड्स प्लीज़ बताइए किस बारे में बोल रहे हैं आपको, मैथ्स की कौन सी क्लास चाहिए आपको previous_year_paper में? कांस्टेबल की कह रहे हैं क्या आप लोग? चलिए आप बता दीजिएगा जैसा भी हो। अभी तो कांस्टेबल के बहुत सारे पेपर बचे हैं, हमें जीएस खत्म करने में ही बहुत टाइम लग जाएगा। प्रभुदास जी एसआई की, बिल्कुल अभी एसआई में हमने SCIENCE स्टार्ट कर दिया, इस वीक में SCIENCE खत्म हो जाएगा, उसके बाद मैं हिंदी स्टार्ट करने वाली हूँ। mpsi Hindi main topic class, आपको मेन टॉपिक की क्लास भी चाहिए क्योंकि किसी ने कभी, मैंने बहुत सारे वीडियोस में आपको कमेंट करके पूछा है कि आपके पास नोट्स नहीं है तो आपको नोट्स चाहिए क्या, तो किस मुझे कोई कमेंट आया नहीं इसलिए मैंने बनाया नहीं है उन टॉपिक्स में। मैंने बहुत बार अपने, अगर आपने हमारे पिछले वीडियोस नहीं देखे, मैंने बहुत बार इस बात का जिक्र किया है कि अगर आपके पास नोट्स नहीं है तो आप मुझे बता सकते हैं, मैं आपको टॉपिक वाइज क्लासेस पढ़ा दूंगी, ठीक है। जिसको भी टॉपिक वाइज क्लासेस चाहिए किसी भी टॉपिक की, वो मुझे कमेंट करके बता दीजिए, मैं बिल्कुल वो वाला वीडियो आपके लिए लेकर आऊँगी एक्स्ट्रा, इससे अलग ये हमारे और ठीक है एक्स्ट्रा।
अच्छा, हम क्वेश्चन पढ़ लेते हैं, ठीक है फ्रेंड्स। संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? जी बिल्कुल, टॉपिक वाइज क्लास चाहिए। किसकी? MPGK की टॉपिक वाइज क्लास चाहिए आप लोगों को। जी बिल्कुल, इसका राइट आंसर है राजेंद्र प्रसाद। ठीक है फ्रेंड, ठीक है, हम ये सारी बातें हम एंड में करेंगे, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे लोग होते हैं जो सिर्फ क्वेश्चन आंसर देते हैं तो उनको फिर लंबी क्लास लगती है। जी बिल्कुल, प्रीवियस ईयर का नहीं आएगा, पर हम एक बार previous year paper ख़त्म करके जाने चाहिए, बहुत हेल्पफुल रहते हैं फ्रेंड्स। मैंने भी एग्ज़ाम दिया है, अब मैं ये वाली बात नहीं बाद में बताऊंगी आपको, लेकिन ठीक है, आपको previous year paper भी पढ़ने हैं, बिल्कुल इग्नोर नहीं कीजिएगा previous year paper को, ठीक है। बिल्कुल previous year paper तो आपको ख़त्म करने हैं, और सिर्फ जिस पेपर, जैसा आप एसआई का पेपर देने जा रहे हैं तो सिर्फ एसआई का नहीं, 2018 में जितने भी एग्जाम्स हुए फ्रेंड, छोटे से आपकी फील्ड से रिलेटेड भी नहीं थे, ठीक है, सिर्फ बायो वालों के लिए थे, ऐसे जो भी एग्जाम हुए ना, आपको सारे previous year paper पढ़ के जाने हैं, ठीक है। मैंने आपको कहा था और मैं, मैंने, मैं भी पढ़ के बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहते हैं, इसलिए आप पूरे पेपर पढ़ के जाइएगा। चलिए, इसका राजेंद्र प्रसाद इसका राइट आंसर है। ये सारी बातें हम लास्ट में करेंगे, मैं आप सबकी बातें सुनूंगी और आंसर भी करूंगी। अभी हम क्वेश्चन आंसर पे आते हैं, ठीक है। लक्षद्वीप देश में है। जी बिल्कुल, मैं क्लास लेती हूँ, जिसको भी ये सारी बातें करनी है हम एंड में करेंगे, क्योंकि बहुत लोग होते हैं सिर्फ क्वेश्चन और आंसर देना चाहते हैं तो उनको डिस्टर्ब नहीं होना चाहिए, ठीक है। लक्षद्वीप देश में है, जल्दी से बता दीजिए कहाँ पर है लक्षद्वीप? बंगाल की खाड़ी, प्रशांत महासागर, हिंद महासागर, अरब सागर। जल्दी से बताएं मुझे इसका राइट आंसर। अखिल फातिमा जी ने कहा बे ऑफ बंगाल, अजय प्रताप जी ने अरब सागर। चलिए और बताइए। दिलीप नायक जी ने फूल मकान, जी नहीं, अरब सागर इसका राइट आंसर है, ठीक है। बंगाल की खाड़ी नहीं है, अरब सागर इसका राइट आंसर है। लक्षद्वीप अरब सागर में है, ठीक है फ्रेंड्स, याद कर लीजिए, आपको याद नहीं है, लक्षद्वीप अरब सागर में है। और इससे रिलेटेड एक और बात कि लक्षद्वीप सबसे छोटा यूनियन टेरिटरी है, ठीक है जी बिल्कुल प्रभुदास जी, अरब सागर इसका राइट आंसर है। और मैं आपको बता रही हूँ लक्षद्वीप क्या है, सबसे छोटी यूनियन टेरिटरी, आपको पता है, अच्छी बात है, जिसको नहीं पता है वो याद कर लीजिए। भारत की सबसे छोटी यूनियन टेरिटरी केंद्र केंद्र शासित प्रदेश कौन सा है? लक्षद्वीप। इसकी राजधानी किसी को पता है क्या? चलिए मैं श्योर नहीं हूँ, फिर भी मैं बता देती हूँ, नहीं आप लोग चेक ही कर लीजिएगा एक बार, ठीक है, फिर मैं कुछ गलत बता, हाँ, जी बिल्कुल यही मुझे भी पता थी, हाँ, जी बिल्कुल यही है कवरत्ती, ठीक है, पर मैं श्योर नहीं थी इसलिए मैं बोलना नहीं चाहती थी, पर आपने बोल दिया तो अब मैं श्योर हो गई हूँ, ठीक है। क्या है इसकी कवरत्ती इसकी राजधानी है, ठीक है, याद कर लीजिएगा फ्रेंड्स, कहाँ पर है ये? अरब सागर में, सबसे छोटा यूनियन टेरिटरी है ये और इसकी कैपिटल कवरत्ती, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
दिल्ली के लाल किले में मोती मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? जल्दी से बता दीजिए फ्रेंड्स मुझे इसका आंसर। दिल्ली के लाल किले में मोती मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? ऑप्शन है औरंगजेब, अकबर, हुमायूं, शाहजहां। दिल्ली के लाल किले में मोती मस्जिद का निर्माण किसने करवाया था? जल्दी से मुझे इसका आंसर बता दीजिए फ्रेंड्स। फणींद्र शर्मा जी ने बोला है थ्री हुमायूं, दिलीप नायक जी बोल रहे वन, अखिल फातिमा जी बोल रही है शाहजहां। सब अलग अलग ऑप्शन इस बार, ठीक है। बद्री विशाल पाल जी स्वागत है आपका हमारे चैनल पे, ठीक है फ्रेंड्स। मैं इसका राइट आंसर आपको बताती हूँ, इसका राइट आंसर है औरंगजेब, ठीक है। औरंगजेब ने करवाया था दिल्ली के लाल किले में मोती मस्जिद का निर्माण औरंगजेब ने करवाया था। जिसको भी नहीं याद है फ्रेंड्स प्लीज याद कर लीजिए, ठीक है, औरंगजेब ने करवाया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। नमस्ते दिलीप जी नमस्ते। चलिए पहला क्वेश्चन है हमारा, भारतीय सैन्य अकेडमी किस शहर में स्थित है? ठीक है, जल्दी से आंसर बता दीजिए। भारतीय सैन्य अकेडमी किस शहर में स्थित है? ऑप्शन है मुंबई, पुणे, दिल्ली, देहरादून। कुणाल जी ने कहा है डी। कुणाल जी स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। दिलीप जी ने भी कहा है फोर। जी बिल्कुल, इसका राइट आंसर है देहरादून, ठीक है, देहरादून इसका राइट आंसर है। भारतीय सैन्य अकेडमी कहाँ, किस शहर में है? देहरादून में है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। भारत की पहली मैपिंग सैटेलाइट का नाम बताइए। जल्दी बता दीजिए फ्रेंड्स मुझे इसका आंसर। भारत की पहली मैपिंग सैटेलाइट। और फ्रेंड्स जो भी हमारे चैनल पे नए आ रहे हैं वो हमारा चैनल प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए। को मैं बता दूं हमारे चैनल पे mpsi और एमपी कांस्टेबल की previous_year_paper की लाइव सीरीज चल रही है। दिलीप नायक जी ने बोला है फोर। चलिए और बताइए कोई मुझे। कुणाल जी ने बोला है फोर, आशु जी ने बोला है सेकंड। चलिए फ्रेंड मैं इसका राइट आंसर बताती हूँ। इसका राइट आंसर है कार्टोसैट फर्स्ट, ठीक है। भारत की पहली मैपिंग सैटेलाइट का नाम क्या है? कार्टोसैट फर्स्ट, ठीक है। जिसको भी नहीं याद है वो याद कर लीजिए, भारत की पहली मैपिंग सैटेलाइट कार्टोसैट फर्स्ट। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
निम्नलिखित भारतीय संगीतकारों में से किसे भारत रत्न प्राप्त नहीं हुआ है? ठीक है, भारतीय संगीतकारों में से इनमें से किसे भारत रत्न प्राप्त नहीं हुआ है? जल्दी से मुझे इसका आंसर बता दीजिए फ्रेंड्स। ऑप्शन है रविशंकर, लता मंगेशकर, भीमसेन जोशी, मोहम्मद रफ़ी। आपको नहीं पता आप नो लिख के भेज सकते हैं ताकि जल्दी से मैं आपको आंसर बता दूं। दिलीप नायक जी ने बोला है फोर, मोहम्मद रफ़ी। चलिए और बताइए मुझे। कुणाल जी ने बोला है वन, रविशंकर। चलिए फ्रेंड्स मैं इसका राइट आंसर बताती हूँ। इसका राइट आंसर है मोहम्मद रफ़ी। ठीक है, मोहम्मद रफ़ी को रत्न, भारत रत्न नहीं प्राप्त हुआ है। रविशंकर, लता मंगेशकर और भीमसेन जोशी, इन तीनों को भारत रत्न मिला है। चलिए मैं आपको इनका यह बता देती हूँ किस ईयर में मिला है। तो रविशंकर को मिला है 1999 में, ठीक है, लता मंगेशकर को मिला है 2001 में और भीमसेन जोशी को मिला है 2008 में। ठीक है, तो आप इनके ईयर भी थोड़ा सा ध्यान रख लीजिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पचमढ़ी किस जिले में स्थित है? आप सभी को इसका आंसर पता होगा, जल्दी से बता दीजिए फ्रेंड्स। पचमढ़ी किस जिले में स्थित है? शाहपुरा, होशंगाबाद, भोजपुर, अनूपपुर। जल्दी से बता दीजिए पचमढ़ी किस जिले में स्थित है? आशु जी, कुणाल जी और लोकेश जी ने कहा है होशंगाबाद। जी बिल्कुल, इसका राइट आंसर है होशंगाबाद। ठीक है, होशंगाबाद इसका राइट आंसर है। पचमढ़ी किस जिले में स्थित है? तो होशंगाबाद जिले में स्थित है। ठीक है, और ये एकमात्र हिल स्टेशन है। ठीक है, मध्य प्रदेश का एकमात्र हिल स्टेशन है कौन? पचमढ़ी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। पेंच हाइड्रोइलेक्ट्रिक परियोजना किन दो देशों के संयुक्त परियोजना है? किन दो राज्यों के होना चाहिए था वैसे तो, ठीक है, हाँ दो राज्यों का ही है, गलती से यहाँ पे देशों लिखा गया। दो राज्यों की संयुक्त परियोजना है। जल्दी बताइए फ्रेंड्स। पेंच हाइड्रोइलेक्ट्रिक परियोजना। कुणाल जी ने बोला है थ्री, मध्य प्रदेश एंड महाराष्ट्र। चलिए और बताइए मुझे।
अखिल फातिमा जी हेलो। आशु जी ने बोला थी मध्य प्रदेश एंड महाराष्ट्र। दिलीप नायक जी, जी बिल्कुल इसका राइट आंसर है। कोई बात नहीं, अभी स्टार्ट ही हुई है, पांच क्वेश्चन निकल गए, छठा क्वेश्चन है। मध्य प्रदेश एंड महाराष्ट्र इसका राइट आंसर है। ठीक है, मध्य प्रदेश एंड महा-, महाराष्ट्र इसका राइट आंसर है। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जी बिल्कुल अखिल फातिमा जी, सी इसका राइट आंसर है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। उमरिया में स्थित अभ्यारण्य है। ठीक है, उमरिया में कौन सा अभ्यारण्य है? जल्दी से बता दीजिए इनमें से कौन सा अभ्यारण्य है। अभिलाष जी स्वागत है आपका हमारे चैनल पे, thank you. Kunal ji, Kamlesh ji और दिलीप जी सबने कहा है बांधवगढ़। जी बिल्कुल इसका राइट आंसर है बांधवगढ़। ठीक है, बांधवगढ़ अभ्यारण्य है उमरिया में। ठीक है, जिसको नहीं याद वो याद कर लीजिएगा। बांधवगढ़, अ, अभ्यारण्य कहाँ है? उमरिया में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। आ, एक और क्वेश्चन उससे रिलेटेड, मैं ईयर तो पूछना भूल ही गई आपसे। ठीक है, मैं अधिकतर जो भी सेंचुरी आती है, नेशनल पार्क आते हैं, उसके ईयर आप लोगों से पूछती हूँ ताकि मैं बार-बार पूछूं और आपका रिवीजन हो जाए, जिसको नहीं याद है उसको याद हो जाए। चलिए बता दीजिए किस वर्ष में स्थापित हुआ था ये। ठीक है, इसकी स्थापना कब हुई थी बांधवगढ़ अभ्यारण्य की? किसी पता है तो जल्दी से बता दीजिए, नहीं तो मैं बताती हूँ। 1955, आ, नहीं, और कोई किसी को पता है? नाइनटीन, आ, जी मैं टाइगर रिजर्व, अभी मैं इसकी स्थापना पूछ रही हूँ, ठीक है, पहले उसकी स्थापना बताई, नहीं पता है आप नो लिख दीजिए। 1986, चलिए मैं बताती हूँ 1993, ठीक है, 1993 में। और अभ्यारण्य है ये, ठीक है, बांधवगढ़ अभ्यारण्य कब स्थापना हुई थी? 1993 में। जिसको नहीं याद है वो याद कर लीजिए, 1993, ठीक है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अभी जी आ, स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। जी नहीं पता आप याद कर लीजिए, बिल्कुल 1993 आंसर और बांधवगढ़ उमरिया जिले में है। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। अशोक स्तंभ जिसका शेर भारत सरकार द्वारा राष्ट्र प्रतीक के रूप में अपनाया गया, यहाँ स्थित है। ठीक है, कहाँ से कहाँ स्थित है अशोक स्तंभ? जल्दी बता दीजिए। ऑप्शन है सारनाथ, गया, पुरी, वाराणसी।
जल्दी से बता दीजिए फ्रेंड्स, आप सभी को पता होगा। फ्रेंड्स जो भी हमारे चैनल पे नए हैं प्लीज़ हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। सभी का कहना है सारनाथ, जो कि बिल्कुल सही है, इसका राइट आंसर है सारनाथ। जी बिल्कुल सारनाथ इसका राइट आंसर है, ठीक है। अशोक स्तंभ कहाँ पर है? सारनाथ में। चलिए सरिता वर्मा जी गुड इवनिंग। चलिए कल मैंने आपको आ, ये अशोक स्तंभ आया, कल मैंने अशोक का आपको पूरा नाम बताया था, ठीक है, बताया था, तो अब जल्दी से बता दीजिए मैंने क्या नाम बताया था वो, जल्दी से बता दीजिए मुझे कौन सा नाम बताया था मैंने कल आपको। अशोक का पूरा नाम बताया था मैंने, सम्राट अशोक का। इससे मुझे पता चले कि आप लोगों की स्टडी कितनी चल रही है, है ना। जल्दी से, कि आप वीडियो को ध्यान से देखते हैं कि नहीं देखते, जल्दी से मुझे अशोक का पूरा नाम बता दीजिए। मेरे ख्याल से सब भूल गए हैं, नहीं याद है आप नो लिख दीजिए, मैं आज फिर बता दूंगी, फिर से याद कर लीजिएगा। जी नहीं, प्रियदर्शनी अशोक नहीं, ये नाम नहीं था उनका, ठीक है। जो जितने भी सम्राट वगैरह ये सब उपाधि मिली हुई थी उनको। अच्छा आशु जी ने क्या लिखा है, देवदांत। चलिए देव से कोई रिलेटेड था आशु जी, बिल्कुल मैं फिर से बता देती हूँ और अगली बार मैं फिर पूछूंगी, और आप लोग प्लीज अभी याद कर लीजिएगा। दे, देवा नाम प्रिय अशोक मौर्य, ठीक है, क्या नाम है? देवा नाम प्रिय अशोक मौर्य, लिख देती हूँ मैं, देवा नाम प्रिय अशोक मौर्य, ठीक है, ये इनका पूरा नाम था। रियान जी हेलो जी, बिल्कुल देवानाम प्रिय अशोक मौर्य, ठीक है, याद रखिएगा फ्रेंड, जिसको भी नहीं याद है प्लीज याद रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। चलिए ये क्वेश्चन रिपीट आया है फिर से। भोपाल में पैदा हुए भारत के नौवें राष्ट्रपति का नाम है, हम पहले भी पढ़ चुके हैं जी। दिलीप नायक जी देव के प्रिय। अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे हैं। भोपाल में पैदा हुआ भारत के नौवें राष्ट्रपति का नाम, ये क्वेश्चन हम पहले भी पेपर में आया था। चलिए सब दिलीप जी, कमलेश जी और अखिल फातिमा जी ने बोला शंकर दयाल शर्मा, बिल्कुल सही, इसका राइट आंसर है शंकर दयाल शर्मा, ठीक है। शंकर शंकर दयाल शर्मा हमारे नाइन्थ प्रेसिडेंट थे, जिनका जन्म कहाँ हुआ था? भोपाल में। जी बिल्कुल रियान जी, थर्ड इसका राइट आंसर है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
हॉकी इंडिया का अध्यक्ष कौन है? ठीक है, जल्दी से बता दीजिए मुझे इसका आंसर। हॉकी इंडिया का अध्यक्ष कौन है? वैसे अभी जो है इस ऑप्शन में नहीं है, लेकिन उस समय का पेपर था, तो चलिए मैं बता देती हूँ आपको उस टाइम पे कौन था। ऑप्शन है, कमलेश जी ने बोला वन, अकील फातिमा जी ने बोला नरेंद्र बात्रा। चलिए ठीक है, मैं आपको बताती हूँ। इसका राइट आंसर है इस समय के हिसाब से मरियम्मा कोशी। ठीक है, मरियम्मा कोशी हॉकी इंडिया के अध्यक्ष कौन थे उस समय? मरियम्मा कोशी। ठीक है, क्लियर नहीं है आ, कैसे क्लियर नहीं है? मैं तो पूरे रिवॉल्यू हाई रिवॉल्यूशन पे ही बनाती हूँ वीडियो। सभी को क्लियर नहीं दिख रही है क्या वीडियो? आप प्लीज़ बता दीजिए मुझे सभी लोगों की क्या वीडियो क्लियर नहीं दिख रही है? चलिए ठीक है, मैं आपको इसका अभी करंट का बता देती हूँ, अगर किसी को पता है कि करंट में कौन है। अच्छा क्लियर है, ठीक है। हाँ हो सकता है कि आपके आप लोग अपना रिवॉल्यूशन आपका कम होगा उस वजह से भी होगा, एक बार चेक कर लीजिए। चलिए ठीक है, अभी अभी के अध्यक्ष बताती हूँ मैं इसके, मोहम्मद मुश्ताक अहमद। ठीक है, मोहम्मद मुश्ताक, मोनू चंदेरिया जी हेलो, अहमद। ठीक है फ्रेंड्स, याद कर लीजिए हॉकी इंडिया का अध्यक्ष कौन है अभी, उस समय थे मरियम्मा कोशी। ठीक है, अभी कौन है? मोहम्मद मुश्ताक अहमद। ठीक है, आप मुश्ताक अहमद से याद रख सकते हैं। हेल जी हेलो उदय जी हेलो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन भारत के राष्ट्रपति नहीं रहे हैं? ठीक है, जल्दी से बता दीजिए इनमें से कौन राष्ट्रपति नहीं रहे हैं। जी बिल्कुल रियान जी, मोहम्मद मुश्ताक अहमद हैं अभी के। अब हम हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ गए। निम्नलिखित में से कौन भारत के राष्ट्रपति नहीं रहे हैं? उदय जी, कुणाल जी और कमलेश जी ने बोला है फोर्थ वाला। चलिए जी बिल्कुल इसका राइट आंसर है सी राजा गोपालचारी। ठीक है, सी राजा गोपालचारी हमारे प्रेसिडेंट नहीं रहे हैं कभी। बाकी जाकिर हुसैन, एन संजीवा रेड्डी और वीपी गिरी ये तीनों वाइस सॉरी प्रेसिडेंट रहे हैं। ठीक है, आप लोगों को प्रेसिडेंट की लिस्ट याद होनी चाहिए बिल्कुल कि किसके बाद कौन प्रेसिडेंट बना है। ठीक है, president, vice president, prime minister, इन सब की लिस्ट आपको याद होनी चाहिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं।
राज्यसभा का उपाध्यक्ष कौन है? ठीक है, जल्दी से बता दीजिए मुझे आंसर। ऑप्शन है सुमित्रा महाजन, हामिद अंसारी, पीजे कुरियन, अरुण जेटली। और ये उस समय के समय के थे। अभी मुझे आप करेंटली भी बताइएगा कि कौन है राज्यसभा के उपाध्यक्ष। रियान जी ने बोला है सेकंड, अखिल फातिमा जी ने बोला है सी, पीजे कुरियन, कमलेश जी ने। चलिए मैं बताती हूँ, उस समय राज्यसभा के उपाध्यक्ष थे पीजे कुरियन। ठीक है, पीजे कुरियन थे, लेकिन अभी चेंज है। अभी बताइए मुझे कि कौन है, अगर किसी को पता हो उनका नाम तो। जी बिल्कुल, अमित यादव जी स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। हरिवंश सिंह जी बिल्कुल, हरिवंश नारायण सिंह, हरिवंश नारायण सिंह। ठीक है, अभी कौन है? हरिवंश नारायण सिंह है हमारे राज्यसभा के उपाध्यक्ष। ठीक है फ्रेंड्स, याद रखिएगा हरिवंश नारायण सिंह। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा किसके द्वारा की जाती है? ठीक है, नेशनल इमरजेंसी किसके द्वारा इसकी घोषणा की जाती है? जल्दी से बता दीजिए। ऑप्शन है parliament, law minister, the president, prime minister. जल्दी से बता दीजिए आंसर। फ्रेंड्स जो भी हमारे चैनल पे नए आए हैं प्लीज हमारा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिएगा। अमित यादव जी ने बोला है प्रेसिडेंट, दिलीप नायक जी और कमलेश नायक जी ने भी बोला है। जी बिल्कुल, इसका राइट आंसर है प्रेसिडेंट। ठीक है, दी प्रेसिडेंट, राष्ट्रपति राष्ट्रीय आपातकाल की घोषणा करते हैं। ठीक है, चलिए भीम चौहान जी स्वागत है आपका हमारे चैनल पे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। शिवपुरी में माधव राष्ट्रीय पार्क को इस वर्ष में स्थापित किया गया था। जी बिल्कुल अखिल फातिमा जी, आर्टिकल 352 में नेशनल नेशनल इमरजेंसी का दिया हुआ है। ठीक है, आर्टिकल टू थ्री फिफ्टी टू में। ठीक है, आ, इसका आंसर आपने बोला है बी 1958। ठीक है, और बताइए मुझे। अमित यादव जी ने भी बोला नाइन, जी बिल्कुल इसका राइट आंसर है 1958। ठीक है, 1958 इसका राइट आंसर है। जी कमलेश जी, आशु जी 1958 इसका राइट आंसर है। ठीक है, अब ये कहाँ पर है तो पहले से ही बता दिया, शिवपुरी में है। ठीक है, याद रखिएगा माधव राष्ट्रीय पार्क शिवपुरी, और कब स्थापित हुआ था? 1958 में। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। भारत में सबसे लंबी सड़क सुरंग है। जी भीम चौहान जी, उसका राइट आंसर था 1958। अब हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ गए हैं। भारत में सबसे लंबी सड़क सुरंग है, जल्दी से बता दीजिए फ्रेंड्स। और जो भी नए हैं जल्दी से चैनल सब्सक्राइब कर दीजिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक ज़रूर कीजिएगा। सबका कहना है वन जवाहर सुरंग। चलिए और कोई बताइए मुझे।
चलिए ठीक है, सब ए बोल रहे हैं लेकिन वो राइट आंसर नहीं है। जी बिल्कुल अखिल फातिमा जी, आपने बिल्कुल सही आंसर बताया, चेनानी नेशरी सुरंग। ठीक है, चेनानी नेशरी सुरंग सब भारत की सबसे लंबी सड़क सुरंग है। ठीक है फ्रेंड्स, याद कर लीजिए, भारत की सबसे लंबी सड़क सुरंग चेनानी नेशरी सुरंग। और कहाँ पर है ये जल्दी से बता दीजिए मुझे, कौन से स्टेट में है? जल्दी से अगर किसी को पता है कि कहाँ है ये तो बता दीजिए मुझे। आशु जी, जी बिल्कुल, चेनानी नेशरी सुरंग इसका राइट आंसर है, भारत की सबसे लंबी सड़क सुरंग है। अब मुझे ये बताइए कहाँ है? जी एंड जी बिल्कुल जम्मू एंड कश्मीर में है। ठीक है, कहाँ है चेनानी नेश-, नेशरी सुरंग? जम्मू एंड कश्मीर में। जी बिल्कुल जम्मू एंड कश्मीर में है। ठीक है, ये बनना कुछ 2011 में स्टार्ट हुई थी, 2017 में कंप्लीट हो गई थी, जिसका इनॉग्रेशन किसने किया था? अ, प्राइम मिनिस्टर जी ने। ठीक है, नरेंद्र मोदी जी ने किया था। ठीक है, याद रखिएगा कहाँ पे, जम्मू एंड कश्मीर में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। निम्नलिखित में से कौन प्रथम भुगतान बैंक है जो भारत में परिचालन आरंभ करेगा? जल्दी से बता दीजिए फ्रेंड्स इसका आंसर। ऑप्शन है Paytm, Ujjivan finance, State Bank of India, Airtel payments bank. Bhim ji ने बोला है ए, अखिल फातिमा जी ने बोला है ए, अमिल, अखिल फातिमा जी ने ठीक है पेटीएम, कुणाल जी, कमलेश जी ने वन, अमित यादव जी ने एयरटेल बोला है। ठीक है, शायद उनका कमेंट इधर मैं देखनी भाई, उनने एयरटेल बोला था। जी बिल्कुल अमित यादव जी, बिल्कुल सही बोला आपने, एयरटेल इसका राइट आंसर है। ठीक है, पेटीएम नहीं है, एयरटेल पेमेंट बैंक इसका राइट आंसर है, बिल्कुल सही। ठीक है फ्रेंड्स, याद कर लीजिए एयरटेल पेमेंट्स बैंक। निम्नलिखित में से कौन प्रथम भुगतान बैंक है जो भारत में परिचालन आरंभ करेगा? वो था एयरटेल पेमेंट्स बैंक। ठीक है, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। वर्ष 2016 के आईसीसी क्रिकेटर थे। ठीक है, जल्दी से बता दीजिए, वर्ष 2016 के आईसीसी क्रिकेटर थे, उस समय के करंट हिसाब, अ, अफेयर के हिसाब से ये क्वेश्चन है। आशु जी ने बोला है सुनील मित्तल। सुनील मित्तल कहाँ? सरिता वर्मा जी ने बोला है डी।
भीम चौहान जी ने थ्री। चलिए ठीक है, मैं बताती हूँ फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर है आर अश्विन। ठीक है, आर अश्विन इसका राइट आंसर है। वर्ष 2016 के आईसीसी क्रिकेटर कौन थे? आर अश्विन। ठीक है, चलिए आपको तो 2018 और थोड़ा बहुत 2017 तक है और जो 2019 में अभी रिसेंट चल ही रहा है, ये सारी चीज़ें आपको ज़्यादातर अच्छे से ध्यान रखनी है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारत में राष्ट्रीय विज्ञान दिवस डैश को मनाया जाता है। डेट वाला क्वेश्चन आ गया है, जल्दी से बता दीजिए। भारत में राष्ट्रीय विज्ञान दिवस जल्दी से बता दीजिए फ्रेंड्स मुझे इसका आंसर। अमित यादव जी ने ट्वेंटी एट फेब, अखिल फातिमा जी ने भी बोला है सेकंड। जी बिल्कुल इसका राइट आंसर है ट्वेंटी एट फरवरी। जी बिल्कुल उदय जी, कमलेश जी बिल्कुल ट्वेंटी एट फरवरी इसका राइट आंसर है। ठीक है, अब मुझे बताइए किसके बर्थ के ऊपर बनता है, मतलब क्यों मनाया जाता है, किसके जन्म दिवस में मनाया जाता है राष्ट्रीय विज्ञान दिवस? सीवी रमन। जी बिल्कुल दिलीप नायक जी, सीवी रमन जी के जन्म दिवस पे मनाया जाता है। ठीक है, राष्ट्रीय विज्ञान दिवस जी सीवी रमन। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। जी अमित यादव जी, रमन, सीवी रमन जी के जन्म दिवस के उसमें मनाया जाता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ गए अब हम कि प्रथम कुलदीप नायर, सेकंड, प्रथम कुलदीप नायर पत्रकारिता पुरस्कार डैश को प्रदत्त किया गया। और कमलेश जी, दिलीप जी ने बोला, प्रभाष जोशी, अखिल फातिमा जी ने बोला, रविश कुमार जी बिल्कुल अखिल फातिमा जी इसका राइट आंसर है रविश कुमार। ठीक है, प्रथम कुलदीप नायर पत्रकारिता पुरस्कार किसको दिया गया है? रविश कुमार जी को दिया गया है। ठीक है जी बिल्कुल सी रविश कुमार जी इसका राइट आंसर है, जिसको नहीं याद वो याद कर लीजिए। बिल्कुल अमित यादव जी, रविश कुमार इसका राइट आंसर है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति कौन थे? ये क्वेश्चन फिर से आ गया, पिछले पेपर में भी आया था, जल्दी से बता दीजिए मुझे इसका आंसर। भारत के प्रथम उपराष्ट्रपति कौन थे? ऑप्शन है एस राधाकृष्णन, जाकिर हुसैन, वीवी गिरी और बी डी जट्टी। कुणाल जी, अखिल फातिमा, दिलीप नायक जी ने एक। जी बिल्कुल इसका राइट आंसर है एस राधाकृष्णन।
जी सरिता वर्मा जी, ए इसका राइट आंसर है। भीम चौहान जी, आशु जी बिल्कुल सही। एस राधाकृष्णन पहले वाइस प्रेसिडेंट थे। तो फ्रेंड्स आपने देखा होगा जो पहली डेट के मतलब ये पेपर जब चल रहे होंगे तो ये रिपीट क्वेश्चन था जो पहले किसी शिफ्ट में आ चुका है। तो आप लोग जो भी रिव्यूज आते हैं पेपर के, जैसे मान लीजिए आपका पेपर दो तीन दिन पे, दो तीन पेपर होने के बाद हुआ है, तो उन रिव्यूज को आप लोग अच्छे से देखा करिए ताकि आपको क्वेश्चन का टाइप भी पता चल जाए और कुछ कुछ क्वेश्चन रिपीट भी हो जाते हैं, तो हो सकता है आपको रिपीट क्वेश्चन देखने को भी मिल जाए। जयराम शुक्ला जी हेलो। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। डैश को ज्ञानपीठ पुरस्कार 2016 से सम्मानित किया गया था। ठीक है, 2016 में किसको ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था, जल्दी से बता दीजिए, जल्दी से बता दीजिए फ्रेंड्स, आपको नहीं पता आप नो लिख के भेज सकते हैं। अमित यादव जी, कमलेश जी और दिलीप जी तीनों ने शंख घोष का है जी, बिल्कुल सही, शंख घोष इसका राइट आंसर है। चलिए आप सभी को पता है इसका आंसर, कुणाल जी ने भी कहा है जी, जी बिल्कुल शंख घोष इसका राइट आंसर है। ठीक है, शंख घोष को ज्ञानपीठ पुरस्कार मिला था 2016 में। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जी बिल्कुल, रोहित तिवारी जी, अखिल फातिमा जी। चलिए यहीं पे हमारी फर्स्ट शिफ्ट खत्म होती है फ्रेंड्स। जो भी हमारे चैनल पे नए हैं फ्रेंड्स प्लीज सब्सक्राइब कर लीजिए, ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ में बेल आइकन को भी दबा दीजिए। ठीक है, और हम आपको बता दूं हमारे चैनल पे एसआई और कांस्टेबल के previous_year_paper के लाइव सेशन चलता है। ठीक है, तो आप डेली वो ज्वाइन कर सकते हैं। एसआई का हम दिन में पढ़ते हैं, 1:15 के करीब स्टार्ट होती है, और कांस्टेबल का हम रात के वक्त पढ़ते हैं जो कि 9:15 के टाइम स्टार्ट होती है। और मैं mp gk का टॉपिक भी जल्दी स्टार्ट करने वाली हूँ। ठीक है फ्रेंड, चलिए देखते हैं पहला क्वेश्चन। मध्य प्रदेश के पूर्वी क्षेत्र में बहने वाली नदी जो उड़ीसा के पास बंगाल की खाड़ी में मिलती है। ठीक है, जल्दी से बता दीजिए, मध्य प्रदेश के पूर्वी क्षेत्र में बहने वाली नदी जो उड़ीसा के पास बंगाल की खाड़ी में मिलती है, कौन सी नदी है वो? आशु जी ने बोला है 4, यानी कि महानदी। चलिए और बताइए कोई मुझे। अखिल फातिमा जी ने बोला है डी महानदी। भीम जी, अखिल फातिमा जी और कमलेश जी ने बोला 4 महानदी। जी बिल्कुल इसका राइट आंसर है महानदी। ठीक है, मध्य प्रदेश के पूर्वी क्षेत्र में बहने वाली नदी जो उड़ीसा के पास बंगाल की खाड़ी में मिलती है वो होती है महानदी। ठीक है जी, सरिता जी, जयराम जी बिल्कुल सही, अंकित कुशवाहा जी बिल्कुल सही, महानदी इसका राइट आंसर है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
सबको रोजगार का प्रावधान इसके अधीन आता है। ठीक है, जल्दी बता दीजिए। ऑप्शन है directive principle of state policy, industrial policy, fundamental rights, labour law. किसके तहत आता है सबको रोजगार का प्रावधान? जल्दी से बता दीजिए फ्रेंड्स मुझे इसका आंसर। रोहित तिवारी जी ने बोला है थर्ड, अखिल फातिमा जी ने ए, उदय जी ने भी फंडामेंटल राइट बोला है। चलिए ठीक है फ्रेंड्स, मैं इसका राइट आंसर आपको बताती हूँ। फ्रेंड्स इसका राइट आंसर है जयराम शुक्ला जी, बिल्कुल सही, इसका राइट आंसर है directive principle of state policy, राज्य के नीति निर्देशक तत्व। जी अमित यादव जी फर्स्ट इसका राइट आंसर है। Directive principle of state policy के तहत क्या आता है? सबको रोजगार का प्रावधान आता है। ठीक है, इसके अधीन आता है राज्य के नीति निर्देशक तत्व। और ये किस पार्ट में है? ठीक है, कि कौन से भाग में है directive principle of state policy? जी बिल्कुल सरिता वर्मा जी, अब मुझे ये बता दीजिए किस भाग में आता है ये, जल्दी से बता दीजिए। रोहित तिवारी जी ने बोला भाग फोर, दिलीप नायक जी बिल्कुल भाग फोर में आता है ये। ठीक है, चलिए भाग फोर में आता है ये। जी बिल्कुल फोर पार्ट में, जयराम शुक्ला जी, अखिल फातिमा जी बिल्कुल सही फोर पार्ट में। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। जी बिल्कुल thirty five to fifty one article, articles भी आप लोग को याद है, बहुत अच्छी बात है। निम्न नदियों में से कौन सी नदी बंगाल की खाड़ी में बहती है? ठीक है, इनमें से कौन सी नदी जाके बंगाल की खाड़ी में बहती है, जल्दी बता दीजिए। आशु जी ने बोला है थर्ड ब्रह्मपुत्र। चलिए और बताइए मुझे। कमलेश जी, दिलीप जी और उदय जी, इन सबने बोला ब्रह्मपुत्र। जी बिल्कुल इसका राइट आंसर है ब्रह्मपुत्र। ठीक है, ब्रह्मपुत्र जाके बंगाल की खाड़ी में बहती है। ठीक है, बफरिंग से परेशान, सभी बफरिंग से परेशान हो रहे हैं क्या? अगर सब हो रहे हैं तो ठीक है, मेरे नेट का फॉल्ट जा रहा है। सभी बफरिंग से परेशान हो रहे हैं क्या, मुझे बता दीजिए एक बार यस और नो में, क्या फिर मैं आगे बढ़ूं? नहीं हो रहे फिर ठीक है, अगर किसी पर्टिकुलर को हो रहा है तो हो सकता है आपके थोड़ा सा नेट में दिक्कत हो रहा हो। चलिए ठीक है, फिर नहीं हो रहा है तो सरिता वर्मा जी थोड़ा सा नेट का देखिए, शायद आज आपने नेट ज़्यादा यूज़ कर लिया है।
चलिए, कौन सा हिमनद ब्रह्मपुत्र नदी का स्रोत है? जी बिल्कुल, गो अहेड, बढ़ गए हम आगे। कौन सा हिमनद ब्रह्मपुत्र नदी का स्रोत है? ठीक है, कौन सा ग्लेशियर है ब्रह्मपुत्र रिवर का सोर्स? जल्दी से बता दीजिए फ्रेंड्स मुझे इसका राइट आंसर। आशु जी ने बोला सियाचिन हिमनद। चलिए और बताइए मुझे। उदय जी ने बोला है सियाचिन और कुणाल जी ने भी सियाचिन, रोहित तिवारी जी ने। जी फ्रेंड्स मैं इसका राइट आंसर बताती हूँ। इसका राइट आंसर है अंगसी हिमनद। ठीक है, अंगसी हिमनद है इसका right answer. Brahmaputra river, Brahmaputra नदी का हिम सोर्स। अच्छा, लेक्चर अटेंड करती है? जी बिल्कुल लेक्चर अटेंड करते हैं। हो नेटवर्क प्रॉब्लम की वजह से भी थोड़ा दिक्कत हो जाता है, आ, थोड़ा सा आ, रुक जाइए, वो ठीक हो जाएगी बफरिंग। ठीक है, या तो आप थोड़ा सा रिवॉल्यूशन कम कर दीजिए, 240 पे या 360 पे चला लीजिए। ठीक है फ्रेंड्स, इसका राइट आंसर है अंगसी हिमनद। चलिए बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। निम्न में कौन सा आदिल शाही वंश के मोहम्मद आदिल शाह का मकबरा है? एयरटेल यूज करें, हाँ एयरटेल यूज करें, पर अभी कर दिया है ना उनने पैंतीस रुपए का रिचार्ज। बिल्कुल, दो सिम वालों के लिए तो बड़ी दिक्कत कर दी है उन्होंने। हाँ जियो है। चलिए, निम्न में से कौन सा आदिल शाही वंश के मोहम्मद आदिल शाह का मकबरा है? अंकित जी ने कहा है वन, दिलीप नायक जी ने टू, अमित यादव जी ने कहा है गोल गुम्बज। बिल्कुल इसका राइट आंसर है गोल गुम्बज। ठीक है, गोल गुम्बज इसका बिल्कुल राइट आंसर है फ्रेंड्स। ठीक है, कहा गोल गुम्बज बिल्कुल सही आंसर है इसका। और आपको इसके बारे में पता होगा कि ये भारत का सबसे बड़ा गुम्बज है। ठीक है, नहीं पता है तो मैंने आपको आपको बता दिया, और पता था तो बहुत अच्छी बात है। ठीक है, गोल गुम्बज इसका राइट आंसर है और ये भारत का सबसे बड़ा गुम्बज है। अब मुझे आप ये बता दीजिए कहाँ पर है। जी सरिता वर्मा जी, गोल गुम्बज इसका राइट आंसर है। ये भारत का सबसे बड़ा गुम्बज है, ये भी बात हमको पता चल गई है। आ, सरिता वर्मा जी ने बोला विजयपुर, जी बिल्कुल सही। और ये कहाँ पर है ये भी बताना पड़ेगा ना, स्टेट भी बताइए साथ में। जी अखिल फातिमा जी बिल्कुल विजयपुर स्टेट। मान लीजिए सिर्फ स्टेट के नाम लिखिए, गोल गुम्बज किस स्टेट में है फिर।
यूपी, आ, पक्का यूपी में? जी बिल्कुल अखिल फातिमा जी बिल्कुल राइट, कर्नाटका, बिल्कुल कर्नाटक में है, ठीक है, कर्नाटक में है, ठीक है जी, नहीं यूपी नहीं, कर्नाटक में, ठीक है। गोल गुंबज कहाँ है? कर्नाटक में है, कर्नाटक के विजयपुर में, ठीक है। और ये किसका मकबरा है? आदिल शाही वंश के मोहम्मद आदिल शाह का मकबरा है, ठीक है। जिसको भी नहीं याद है वो इसके बारे में कुछ फैक्ट्स याद कर लीजिए, क्योंकि ये सबसे बड़ा गुंबज है तो हो सकता है इसके बारे में इधर उधर के क्वेश्चन पूछ लिए जाए, ठीक है। चलिए बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। दक्षिण मालवा के व्यापक रूप से गाया बजाया जाने वाला लोक संगीत है जो मराठाओं से होकर आया था। कौन सा है मालवा में व्यापक रूप से गाया बजाया जाने वाला लोक संगीत? ठीक है, जो कहाँ से? मराठाओं से होकर आया था। जल्दी से बता दीजिए फ्रेंड्स मुझे इसका आंसर। रोहित जी, कमलेश जी, दिलीप जी, इन सबने कहा है थ्री। लावनी जी बिल्कुल इसका राइट आंसर है लावनी, ठीक है, लावनी इसका जी रोहित जी लावनी बिल्कुल, कुणाल जी, उदय जी लावनी इसका राइट आंसर है, ठीक है। मुख्य रूप से ये महाराष्ट्र का नृत्य है और ठीक है मालवा में भी ये प्रचलित है जी बिल्कुल। चलिए बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, मध्य प्रदेश में पन्ना निम्न से संबंधित है। जी बिल्कुल बहुत ही इजी क्वेश्चन और इसी बात से क्वेश्चन घुमा फिरा के पूछते रहते हैं, बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, जल्दी से बता दीजिए मुझे इसका आंसर। उदय जी, रोहित जी और कमलेश जी, हीरा बिल्कुल इसका राइट आंसर है डायमंड, ठीक है, हीरा इसका राइट आंसर है जी बिल्कुल। अंकित जी, आशु जी, भीम जी, हीरा इसका बिल्कुल राइट आंसर है। मध्य प्रदेश में पन्ना हीरा से संबंधित है। वीडियो क्लियर नहीं आ रहा है, आ, मेरा रिवॉल्यूशन पूरा हाई है, ठीक है, एकदम 720 पे बना रही हूँ मैं, आप लोग अपना एक बार रिवॉल्यूशन चेक कर लीजिए, ठीक है। वो हो जाता है, वो नेट की प्रॉब्लम से जैसे ही नेट थोड़ा सा स्लो होता है वो रिवॉल्यूशन एकदम गिरा देता है, ठीक है, तो उस वजह से भी हो सकता है जी बिल्कुल। आप पन्ना से फिर तो आपको बहुत सारे डायमंड हो गए आपके पास। चलिए ठीक है, मजाक था एक। चलिए देखते हैं क्वेश्चन। अंग्रेजी ईस्ट इंडिया कंपनी को वर्ष डैश में समाप्त कर दिया गया था, ठीक है, जल्दी से बता दीजिए कब अबॉलिश कर दिया गया था। दिलीप नायक जी, कमलेश जी, आशु जी ने बोला है 1858, जो कि बिल्कुल सही है, ठीक है, 1858 बिल्कुल सही है। ईस्ट इंडिया कंपनी को वर्ष 1858 में समाप्त कर दिया गया था। किस एक्ट के थ्रू? चार्टर एक्ट 1858 के थ्रू, ठीक है।
चार्टर एक्ट 1858 के द्वारा। ठीक है, 1850 में ईस्ट इंडिया कंपनी को समाप्त कर दीजिएगा आप। चार्टर एक्ट 1858 ये भी याद रखिएगा, पूछ लिया जा सकता है कि किस चार्टर एक्ट के थ्रू। जी बिल्कुल। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। चार्टर एक्ट 1815 1815 8, ये पूरा याद रखिएगा, ठीक है। 1818 नहीं, 1815 8, ठीक है सरिता वर्मा जी, 1815 8, चार्टर एक्ट 1815 8। चलिए देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। भारत के राष्ट्रपति का कार्यकाल है, जल्दी से बता दीजिए मुझे इसका आंसर, आप सभी को पता होगा राष्ट्रपति का कार्यकाल कितना होता है। सभी ने कहा है फर्स्ट वाला 5 वर्ष। जी बिल्कुल इसका, अच्छा ठीक है, गलती से, अच्छा कोई बात नहीं, चलिए 5 वर्ष इसका राइट आंसर है फ्रेंड्स, ठीक है जी बिल्कुल 5 वर्ष इसका राइट आंसर है। भारत के राष्ट्रपति का कार्यकाल होता है 5 वर्ष के लिए, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। जी बिल्कुल, आर्टिकल 56 में बताया गया है कि राष्ट्रपति का कार्यकाल कितना होगा, 5 वर्ष का। 52 में बताया गया कि हाँ भारत में एक राष्ट्रपति होगा, और 56 में ये बताया गया है कि कितने वर्ष के लिए होगा, 5 वर्ष के लिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। ओमकारेश्वर बहुउद्देशीय परियोजना यहाँ पर स्थित है। ऑप्शन है विदिशा, सीधी, धार, इंदौर। कुणाल जी ने बोला है 4 इंदौर। अमित यादव जी ने भी इंदौर। जी बिल्कुल इसका राइट आंसर है इंदौर, ठीक है, इंदौर इसका राइट आंसर। नहीं नहीं नहीं, रुकिए रुकिए <clears throat> इसमें अच्छा ठीक है इंदौर है, पर मैंने सर्च किया था जब मैंने देखा था कि वो खंडवा बता रहा था, ठीक है एक बार आप सर्च कीजिएगा, खंडवा बता रहा था, इसमें ऑप्शन गलत दिया गया, मैंने याद भी रखा था इस क्वेश्चन में, आपको बताऊंगी, ठीक है फ्रेंड्स, आप एक बार सर्च जरूर कर लीजिएगा, ठीक है। इंदौर नहीं है, हाँ ये ऑप्शन दे रखे है, इसका आंसर भी इंदौर दे रखा है, पर खंडवा है। जी बिल्कुल, मुझे पानी पीना है, एक मिनट दीजिएगा, मेरा मैं कोशिश कर रही थी इतनी देर से पानी पीने की, मैं पी नहीं पाई, एक मिनट बस मैं पानी पी लूँ थोड़ा सा।
जी बिल्कुल, चलिए मुझे अच्छे से जल्दी से याद आ गया, मेरा ध्यान थोड़ा पानी की तरफ था इसलिए मैं, जी बिल्कुल खंडवा है, ठीक है, इसमें आंसर नहीं दिया है, खंडवा इसका राइट आंसर है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। क्लियर है ना? जी नहीं, मैं एकदम जल्दी जल्दी में, क्योंकि टाइम हो रहा था ऑलरेडी, थोड़ा सा लेट हो गई थी मैं, तो मैं फटाफट, और वैसे भी खाना खा के मैं पानी नहीं पीती हूँ तुरंत बाद, नहीं पीना भी नहीं चाहिए, ठीक है, नॉट गुड फॉर हेल्थ। खाना खाने के तुरंत बाद पानी नहीं पीना चाहिए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, हाँ चलिए, भारत में रबर के कुल उत्पादक का 90% उत्पादन किस राज्य में होता है? ठीक है, रबर का कुल 90% उत्पादन। कमलेश जी और दिलीप जी ने कहा है फोर केरला, केरल। जी बिल्कुल, इसका राइट आंसर है केरल। ठीक है, केरल इसका राइट आंसर है। अखिल फातिमा जी कर्नाटक नहीं है, केरल इसका राइट आंसर है। 90% उत्पादन रबर का केरल में होता है। ठीक है, जिसको नहीं याद वो याद कर लीजिए। ठीक है, और केरल को मसालों का बगीचा भी कहा जाता है, आप सबको पता होगा, फिर मैं आपको बता देती हूँ, मसालों का बगीचा। ठीक है, केरल को मसालों का बगीचा भी कहा जाता है। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। सरोजनी नायडू ने किसे हिंदू मुस्लिम एकता का राजदूत कहा गया था? जल्दी से बताइए किसे कहा था हिंदू मुस्लिम एकता का राजदूत सरोजनी नायडू जी ने? ऑप्शन है मोहम्मद अली जिन्ना, शौकत अली, कमलेश जी, दिलीप जी ने बोला है फोर मौलाना आज़ाद। चलिए और कोई बताइए मुझे। अखिल फातिमा जी बोल रही है मौलाना आज़ाद। एक बार ऑप्शन अच्छे से पढ़ लीजिए, शायद आपको आंसर पता हो, क्योंकि मौलाना आज़ाद नहीं है। चलिए इसका आंसर मौलाना आज़ाद नहीं है। ठीक है, अच्छा सभी मौलाना आज़ाद, मौलाना आज़ाद। कुणाल कनौजिया जी ने बोला है फर्स्ट मोहम्मद अली जिन्ना। ठीक है, मैंने देखा उनका कमेंट, और जो कि बिल्कुल सही बोला है मोहम्मद अली जिन्ना। ठीक है, मोहम्मद अली जिन्ना जी नहीं, मोहम्मद अली जिन्ना को बोला था उन्होंने। ठीक है, उन्नीस सौ सोलह में शायद लखनऊ पैक्ट के बाद उन्होंने ये वाली लाइन कही थी। ठीक है, मोहम्मद अली जिन्ना के लिए कि वो हिंदू मुस्लिम एकता के राजदूत हैं। ठीक है फ्रेंड्स, कब कही थी? 1916 के लखनऊ पैक्ट के बाद। तो बिल्कुल सब याद कर लीजिए मोहम्मद अली जिन्ना। ठीक है, 1916 लखनऊ पैक्ट के बाद उन्होंने ये बात कही थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं।
भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली भारतीय महिला अध्यक्ष कौन थी? ध्यान दीजिएगा, पहली महिला अध्यक्ष नहीं, पहली भारतीय महिला अध्यक्ष। जल्दी से बता दीजिए कौन थी, जल्दी से बता दीजिए फ्रेंड्स। अभिषेक कुमार जी ने बोला एनी बेसेंट। फिर से क्वेश्चन पढ़िए, ध्यान से पढ़िए, क्या पूछा गया है? भारतीय महिला। जी बिल्कुल, आ, उदय जी और दिलीप नायक जी बिल्कुल सही। सेकंड सरोजनी नायडू इसका राइट आंसर है। ठीक है, एनी बेसेंट पहली महिला अध्यक्ष थी। ठीक है, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहली महिला अध्यक्ष थी, लेकिन पहली भारतीय महिला अध्यक्ष सरोजनी नायडू थी, याद रखिएगा फ्रेंड्स। ठीक है, एनी बेसेंट कौन थी? पहली महिला अध्यक्ष, और सरोजनी नायडू थी पहली भारतीय महिला अध्यक्ष। ठीक है, तो याद रखिएगा आप। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। अच्छा, यह बता रहे हैं आप लोग उसका कौन से ईयर में थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ जाते हैं फ्रेंड्स। अब हम 2017 में 64वें राष्ट्रीय फिल्म पुरस्कारों में डैश को सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार से सम्मानित किया गया था। जल्दी से बता दीजिए फ्रेंड्स मुझे इसका आंसर। उदय जी ने बोला है अक्षय कुमार, अखिल फातिमा जी कह रही है बफरिंग, तो थोड़ा सा टाइम दीजिए, एकदम से बफरिंग चली जाएगी। चलिए हम नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ गए हैं अब। अमित यादव जी, अभिषेक कुमार जी, इन सबने कहा है अक्षय कुमार, बिल्कुल सही है जो आंसर, अक्षय कुमार इसका राइट आंसर है। जी भीम जी, अखिल फातिमा जी, बिल्कुल अक्षय कुमार इसका राइट आंसर है। ठीक है, अक्षय कुमार को मिला था सर्वश्रेष्ठ अभिनेता पुरस्कार 2017 में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। खंडवा में जन्मे प्रसिद्ध पुरुष जो हिंदी पार्श्व गायक, ठीक है, पार्श्व गायक, गीतकार, संगीतकार, अभिनेता और वीणा वादक है। वॉइस क्लियर नहीं आ रही है। दिलीप नायक जी और कमलेश जी ने कहा है फोर किशोर कुमार। जी बिल्कुल इसका राइट आंसर है किशोर कुमार। जी हाँ, अभिषेक कुमार जी, कुणाल जी, अमित यादव जी, किशोर कुमार इसका राइट आंसर है। ठीक है, खंडवा में जन्मे प्रसिद्ध पुरुष, ठीक है, कौन थे वो? किशोर कुमार। इनका अब ये भी याद रख लीजिए कहाँ जन्म हुआ था, खंडवा में। ठीक है, याद रखिएगा। चलिए जी कुणाल जी बिल्कुल किशोर कुमार। चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ।
एनी बेसेंट डैश से संबंधित थी, जल्दी से बता दीजिए। ऑप्शन है Arya Samaj, Prarthana Samaj, Ghadar party, Theosophical Society. Annie Besant किससे संबंधित थी? जल्दी से बता दीजिए फ्रेंड्स। उदय जी ने बोला है डी, कमलेश जी और अखिल फातिमा जी ने भी बोला है डी। जी बिल्कुल इसका राइट आंसर है थियोसॉफिकल सोसाइटी। ठीक है, थियोसो-, थियोसॉफिकल सोसाइटी बिल्कुल राइट आंसर है। जी बिल्कुल, चलिए बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। एनी बेसेंट किससे संबंधित थी? तो थियोसॉफिकल सोसाइटी से संबंधित थी। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। जी अंकित जी बिल्कुल डी उसका राइट आंसर था। अब हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ गए हैं। जनगणना के अनुसार 2011 की जनगणना के अनुसार भारत में सर्वाधिक घनी आबादी वाला केंद्र शासित प्रदेश है। ठीक है, कौन सी यूनियन टेरिटरी है सर्वाधिक घनी आबादी वाली? आशु जी ने बोला है थ्री, राष्ट्रीय राजधानी क्षेत्र दिल्ली। चलिए और बताइए मुझे। कुणाल जी, दिलीप जी और कमलेश जी ने बोला है थ्री। जी बिल्कुल इसका राइट आंसर है दिल्ली। ठीक है, दिल्ली, दिल्ली यूनियन टेरिटरी में सर्वाधिक घनी आबादी वाली है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। हर्षवर्धन डैश द्वारा पराजित हुए थे। ठीक है, हर्षवर्धन को किसने पराजित किया था? जल्दी से बता दीजिए। ऑप्शन है टेला सेकंड, जय सिंह, पुले, पुलकेशिन फर्स्ट, पुलकेशिन सेकंड। कमलेश जी ने फोर बोला है, दिलीप नायक जी ने भी फोर बोला है, अमित यादव जी ने भी फोर बोला है, उदय जी, अखिल फातिमा जी सबने फोर बोला है। जी बिल्कुल इसका राइट आंसर है पुलकेशिन सेकंड। ठीक है, हर्षवर्धन पुलकेशिन सेकंड द्वारा पराजित हुए थे। ठीक है, कौन सी नदी के किनारे? नर्मदा नदी के किनारे। ठीक है, नर्मदा नदी के किनारे हर्षवर्धन जी पुलकेशिन सेकंड से पराजित हुए थे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। संयुक्त राष्ट्र महासभा के अध्यक्ष के रूप में चुने जाने वाले पहले भारतीय थे। ठीक है, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, जल्दी से बता दीजिए फ्रेंड्स मुझे इसका आंसर। यूएन जनरल असेंबली के प्रेसिडेंट के रूप में पहले इंडियन।
उदय जी, कमलेश जी, दिलीप जी सबने फोर बोला है। जी बिल्कुल, विजय लक्ष्मी पंडित इसका राइट आंसर है फ्रेंड्स। जी बिल्कुल, नेहरू बहन, ये नेहरू जी की बहन थी, ठीक है, विजय लक्ष्मी पंडित, और ये पहली इंडियन है जो यूएन जनरल असेंबली के प्रेसिडेंट बनी थी, ठीक है। पहली फीमेल नहीं, सिर्फ ये पहली इंडियन भी है, ठीक है। चलिए बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जी बिल्कुल, कुणाल जी, अंकित जी, अखिल फातिमा जी, इसका राइट आंसर है विजय लक्ष्मी पंडित। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। भारतीय संविधान का अनुच्छेद 368 में देश से संबंधित है, ठीक है, आर्टिकल 368। जी अभिषेक कुमार जी बिल्कुल, J L Nehru sister, Jawaharlal Nehru ji की सिस्टर थी। अब हमारे नेक्स्ट क्वेश्चन पे आ गए हैं कि आर्टिकल 368 क्या किससे डील करता है, ठीक है, किससे संबंधित है। दिलीप नायक जी, कमलेश जी ने बोला है सेकंड, संशोधन प्रक्रिया। चलिए और बताइए कोई मुझे। उदय जी, अमित जी और कुणाल जी ने बोला जी बिल्कुल, संशोधन प्रक्रिया इसका राइट आंसर है, ठीक है। 368 अमेंडिंग प्रोसीजर से संबंधित, संशोधन प्रक्रिया से, ठीक है। चलिए बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। जी बिल्कुल, चलिए राजेंद्र सिसोदिया जी बिल्कुल बी इसका राइट आंसर है। प्रभुदास जी बिल्कुल सेकंड। चलिए बढ़ते नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ। चलिए यहीं पे हमारी आ, पार्ट खत्म होता है। मैंने आज फिर जल्दी जल्दी बोल के ख़त्म करने की आ, जी बिल्कुल साउथ अफ्रीका से लिया गया है। कॉन्स्टिट्यूशन के बारे में तो आप लोगों को अच्छे से पढ़ ही लेना चाहिए, जो बेसिक बेसिक चीज़ें होती हैं, ठीक है। तो यहीं पे अब हमारा पार्ट ख़त्म हो गया है फ्रेंड्स, ठीक है। और किसी को अगर कोई बात कहनी है तो वो जल्दी से मुझे कह सकता है। अगर कोई नया आया है तो मैं एक और बार बता दूं, मुझे पता है आप लोगों ने बहुत बार सुन ली है, फिर भी एक और बार सुन लीजिए कि हमारे चैनल पे एमपी जी के, सॉरी एमपी एसआई और एमपी कांस्टेबल की सीरीज चल रही है फ्रेंड्स, ठीक है। तो उसकी लाइव वीडियो होती है, एसआई की दिन में होती है।